बता दीजिए, फिर हम स्टार्ट करेंगे आज, यानी पूरा एंटायरली mergers and acquisitions आज हम रिवाइज करेंगे फिर। और इसके नोट्स एक बार मुझे फटाफट से बता दीजिए, एंड वीडियो ऑडियो सब कुछ परफेक्ट है। एंड उसके बाद हम स्टार्ट करेंगे mergers and acquisitions. और इसके जो नोट्स हैं ये मैं टेलीग्राम में जस्ट अभी शेयर कर दे रहा हूँ, आप टेलीग्राम चैनल मेरा ज्वाइन कर लीजिए और डिस्क्रिप्शन में लिंक है, आप वहाँ से ज्वाइन कर सकते हैं। और मैं वहाँ पर नोट्स अभी शेयर कर देता हूँ, फिर उसके बाद स्टार्ट करेंगे। वही नोट्स को आपको रेफर करना है, सिंगल नोट से इसके अंदर सब कुछ रहेगा, कंसेप्ट बोल दो, क्वेश्चन बोल दो, सब कुछ रहेगा इसके अंदर। ये सिंगल नोट्स आप रेफर कर सकते हैं। मैंने नोट शेयर कर दिया, आपको टेलीग्राम में मिल जाएगा। चलिए, तो अभी नोट्स आपको मिल चुका है, वही नोट्स को रेफर करके हम आगे पढ़ाई करेंगे। यस, हम डिस्कस करेंगे सारे जो जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, मैक्सिमम क्वेश्चन हम कोशिश करेंगे हम डिस्कस कर लें, ठीक है। तो अभी मैं डिस्कस करने से पहले एक बात बस आपको कहना चाहता हूँ मैं आपको कि यहाँ पर जैसे कि एसएफएम के अंदर और भी चैप्टर्स हैं, बहुत सारे बच्चे कहते हैं सर फॉरेक्स करा दो, फॉरेक्स ऑलरेडी कराया हुआ लास्ट टाइम, तो उसका रिविजनरी वीडियो में पूरे कंसेप्ट विद क्वेश्चंस हमने फॉरेक्स रिवाइज कराया। एक और मैंने डेरिवेटिव्स और इंटरेस्ट रेट रिस्क मैनेजमेंट का वीडियो भी लास्ट टाइम डाला था, वो दोनों कंबाइन एक पाँच घंटे का एक लेक्चर है, उसके अंदर पूरा डेरिवेटिव्स आईआरएम हो जाएगा, पोर्टफोलियो हमारा सेवन आवर्स में पूरा का पूरा खत्म हो जाएगा। सिक्योरिटी वैल्यूएशन, कॉर्पोरेट वैल्यूएशन हम कह सकते हैं थोड़ा पुराना है, वो मैं कोशिश करूंगा एक दिन पॉसिबल हुआ तो वो पुराना वाला भी देख सकते हो, कोई अमेंडमेंट नहीं है, बट मैं कोशिश करूंगा एक दिन निकाल के हम सिक्योरिटी वैल्यूएशन, कॉर्पोरेट वैल्यूएशन एक साथ पूरा रिवाइज कर लेंगे, एक फुल डे एक दिन मैराथन लेके हम पाँच छः घंटे में ख़त्म कर लेंगे। इसके अलावा mutual fund already last time मैंने प्रोवाइड किया था और इवन मैंने लिंक्स भी दिए थे, लास्ट टाइम मैंने डिस्कशन किया था F R S F M strategy, वहाँ पर सभी चैप्टर के लिंक्स दिए थे। तो म्यूचुअल फंड के लिए भी कुछ बच्चे पूछ रहे थे कि म्यूचुअल फंड सर रिवाइज करा दीजिए, कितने अच्छे से रिवाइज कराया था लास्ट टाइम, तो उन सब का रिविजनरी वीडियो के लिंक्स मैंने टेलीग्राम में उसकी पीडीएफ शेयर की हुई है, वहाँ से आपको आराम से मिल जाएगा। और मैं क्या करूँगा, एक जैसे एफ आर का मैंने एक प्लेलिस्ट बनाया था, वैसे एस एफ एम का भी एक प्लेलिस्ट बना दूंगा, एस एफ एम बोल दो, ए एफ एम बोल दो, एक ही बात है, उसका मैं एक प्लेलिस्ट बना दूंगा। वो प्लेलिस्ट के अंदर हम क्या करेंगे, हम सारा डाल देंगे।
तो आराम से ये सारे प्रैक्टिकल चैप्टर्स तो आपके आराम से खत्म हो जाएंगे। मर्जर्स अभी हम पूरा खत्म कर ही देंगे। फाइनेंशियल रिपोर्टिंग में भी मैंने जैसे फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट्स मैंने लाइव करवाया था साढ़े छः घंटे का, आठ घंटा दिख रहा है पर साढ़े छः घंटे का, उसमें अराउंड सेवेंटी थाउजेंड के आसपास व्यूज़ हो चुके हैं अभी, वो भी जस्ट ट्वेंटी डेज भी नहीं हुआ अभी तक, है ना। तो ट्वेंटी डेज में तो वो सारे एफ आर के भी मैंने सारे लिंक्स दिए हुए वहाँ पर, चाहे फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट हो, वन वन फाइव हो, one zero three, one one zero, one one six भी मैंने रिसेंटली लाइव मैराथन लिया था, चार घंटे में हमने पूरा खत्म किया था कंसेप्ट प्लस क्वेश्चन के साथ साथ। और इसके अलावा मिड साइज इंडियाज का भी मैंने लिंक्स आपको दे दिया है, और मैंने बताया भी था कि आप एटलीस्ट जो फिफ्टीन से कितना चैप्टर्स है वो मैंने बताया था वो कवर कर लोगे तो आपके एट्टी मार्क्स पक्के एफ आर में भी। तो यहाँ पर वो आप आराम से फाइनेंशियल रिपोर्टिंग और एस एफ एम जो है या ए एफ एम बोल दो, ये दोनों जो है ये तो आप आराम से कंप्लीट कर लोगे, कोई टेंशन की बात ही नहीं है। आप बस मेरा रिविजनरी वीडियो फॉलो कीजिए, थोड़ा बहुत प्रैक्टिस कीजिए जहाँ पर जरूरत है, और उसके बाद आराम से आपका होगा, बेझिझक आराम से आपका स्कोर हो जाएगा सेवेंटी प्लस आराम से ले आओगे, चाहे एफ आर हो या फिर एस एफ एम चाहे एफ एम हो, आप दोनों में सेवेंटी प्लस आराम से ला सकते हो। तो चलिए आज हम क्या करेंगे, mergers and acquisition आराम से मैं आपको अच्छे से समझा दूंगा। एंड mergers and acquisitions बहुत ईजी लगेगा, बहुत ज़्यादा ही ईजी चैप्टर है मेरे ख्याल से, ये सबसे ज़्यादा इंटरेस्टिंग और ईजी चैप्टर है, इसमें ज़्यादा दिमाग लगाना ही नहीं पड़ता, इतना ईजी चैप्टर है। मतलब मैं तो सोच सोच के भी पढ़ा दूँ ये वाला चैप्टर, इतना ईजी है, मतलब क्या बोलूँ मैं आपको, इतना ईजी चैप्टर है। तो कोई बच्चा अगर टफ सोचता है ना तो वो गलत सोच रहा है, ये बहुत ईजी चैप्टर है। चलिए अभी हम mergers and acquisition start करते हैं और इसका पीडीएफ ऑलरेडी Telegram में दिया हुआ है मैंने। चलिए तो I think अभी आपका कोई डाउट नहीं है, वॉइस वगैरह सब कुछ परफेक्ट है। हाँ, हर हर महादेव आप सभी को, एंड आप सभी अच्छे से पढ़ाई कीजिए और एग्जाम्स बहुत पास है तो कोशिश कीजिए कि अच्छे से रिवाइज कर लो, ज़्यादा एफर्ट दे दो, दिन के बारह घंटा प्लस पढ़ो कम से कम, और मेहनत करो और निकाल दोगे आराम से। चलिए तो अभी हम बिना किसी लेट किए हम mergers and acquisition start करते हैं। कोई भी दिक्कत हो, कोई साउंड वगैरह में कहीं पर भी दिक्कत हो तो आप मुझे बता दीजिएगा। और बोल रहे सर एस एफ एम में थोड़ा डर लगता है, एफ आर और एस एफ एम तो डरने वाली चीज़ ही नहीं है, डरना है तो ऑडिट में डरो, थ्योरी है कुछ कुछ है, S F M F R में कोई डरता है क्या यार? अब रिवीजन वीडियो मेरा देखो ना, आराम से हो जाएगा, डरने की तो कोई जरूरत ही नहीं है, है ना। रिवीजन वीडियो देखिए, थ्योरी के बारे में भी हम देख लेंगे, एक दिन डिस्कस कर लेंगे थ्योरी का रिवीजन भी, एस एफ एम का टेंशन नहीं है, पहले प्रैक्टिकल को सिक्योर कर लो अच्छे से। तो बच्चा पूछ रहा है पढ़ाई स्टार्ट हुई नहीं कि कितने आवर्स में होगा, कम से कम घंटे में करेंगे, कोशिश करेंगे तीन साढ़े तीन घंटे में पूरा खत्म हो जाए। चलिए तो अभी हम mergers and acquisition start करते हैं। वो स्टार्ट करने से पहले मैं आपको एक बात बताना चाहता हूँ, मैं आपको समझाना चाहता हूँ फटाफट, एक दो कंसेप्ट पहले स्टार्टिंग में समझा दूंगा, फिर फटाफट होगा हमारा। देखिए अर्निंग कैपिटलाइजेशन रेट और पी रेशियो में कुछ रिलेशन होता है, वो मैं फटाफट से बता देता हूँ। जैसे आप एक बात बताओ, जिस कंपनी का परफॉर्मेंस अच्छा होता है ना वो कम रिटर्न्स देती है, आप देखना। जिस कंपनी का परफॉर्मेंस खराब रहता है वो ज़्यादा रिटर्न देती है। जैसे अगर इंडिया पाकिस्तान का मैच देख लो, या चलो इंडिया बांग्लादेश का मैच देखो, तो इंडिया बांग्लादेश में आप अगर इंडिया में जीत में पैसे लगाओगे आपको उतना रिटर्न नहीं मिलेगा।
लेकिन वो बांग्लादेश में पैसे लगाओ आपको अच्छा खासा रिटर्न मिलता है। क्यों? क्योंकि बांग्लादेश कमजोर टीम है, तो जिसकी परफॉर्मेंस खराब रहती है ना उसमें हमें ज़्यादा लालच दिया रहता है। क्यों? क्योंकि जहाँ रिस्क ज़्यादा है वहाँ हमें ज़्यादा लालच मिलता है। More the risk more the reward, और जहाँ पर रिस्क का कम होता है वहाँ पर कम रिवार्ड मिलता है। तो मैंने एक एग्जांपल लिया स्टेट बैंक, बैंक ऑफ इंडिया और पंजाब नेशनल बैंक। मान लो स्टेट बैंक ऑफ इंडिया की रेटिंग ट्रिपल ए है, वही पंजाब नेशनल बैंक की रेटिंग डबल ए है। तो यहाँ पर इसकी रेटिंग अच्छी है, स्टेट बैंक ऑफ इंडिया ज़्यादा अच्छा है, कम रिस्की है, इसकी परफॉर्मेंस अच्छी है, तो आप देखो ये रिटर्न्स भी कम देगा। यहाँ पर इन्वेस्टर एट परसेंट में भी खुश हो जाएंगे। बट यहाँ पर पंजाब नेशनल बैंक में इन्वेस्टर्स क्या बोलेंगे पता है? वो बोलेंगे नहीं यार तेरी बैंक घटिया है, मैं इससे अच्छा स्टेट बैंक में पैसा लगाऊंगा। तो पंजाब बोलेगा कि स्टेट बैंक में पैसा लगाएगा तो तुझे वहां पर शेयर्स भी महंगे मिलेंगे, वहां पर तेरा रिटर्न्स भी कम होगा, हमारे यहाँ पर देख तुझे ट्वेल्व परसेंट देंगे। यानी कहने का मतलब ये, जो अच्छी कंपनीज होती है उसके प्राइस महंगे होते हैं, जो खराब कंपनीज होगी डेफिनेट सी बात है उसके प्राइस सस्ते होंगे। तो आप यहाँ पर देखिए, मान लीजिए for example State Bank of India हमें लग रहा है कि ईपीएस इसका फाइव रुपीज़ है, मतलब ये हर साल जो है ना फाइव रुपीज़ फाइव रुपीज़ हर साल कमाएगी, और इन्वेस्टर्स का रिक्वायर्ड रेट यहाँ पर एट परसेंट में भी वो खुश है, अच्छी कंपनी वो एट परसेंट में खुश है। तो फाइव को एट परसेंट से कैपिटलाइज करके प्राइस निकाल लिया जाएगा सिक्सटी टू पॉइंट फाइव। तो सिक्सटी टू पॉइंट फाइव क्या हो गया, स्टेट बैंक ऑफ इंडिया का प्राइस है। वही अगर मैं पंजाब नेशनल बैंक की बात करूं, ये भी पांच रुपये कमाएगी, ये भी हर साल फाइव रुपीज कमाएगी, बट इसका अर्निंग कैपिटलाइजेशन रेट ट्वेल्व परसेंट है। तो ट्वेल्व परसेंट से फाइव को खींचा जाएगा तो इसकी प्राइस देखो फोर्टी वन पॉइंट सिक्स सिक्स आई है। तो वही यहाँ पर आपको दिखा स्टेट बैंक ऑफ इंडिया का प्राइस ज्यादा आ रहा है और पंजाब नेशनल बैंक का प्राइस कम आ रहा है, क्योंकि जो अच्छा शेयर्स होगा उसका प्राइस महंगा होगा, जो खराब शेयर्स होगा उसका प्राइस सस्ता होगा। और आप यहाँ पर अब इसको हम रिलेट करेंगे पी रेशियो से। तो देखिए पी रेशियो और अर्निंग कैपिटलाइजेशन रेट में ज्यादा कुछ फर्क नहीं, सेम ही चीज है। अर्निंग कैपिटलाइजेशन रेट ये कहता है कि हंड्रेड रुपीस लगा के आप कितना कमाओगे। जैसे ये एट परसेंट है, ये ये कहता है कि अगर मैं हंड्रेड रुपीस इन्वेस्ट करूंगा तो मैं एट रुपीस कमाऊंगा, तो फाइव रुपीस अगर मैं कमाऊंगा तो मैं कितना इन्वेस्ट करूं, तो उससे मुझे पता चला सिक्सटी टू पॉइंट फाइव इन्वेस्ट करूं। मतलब एट परसेंट बताता है हंड्रेड रुपीस इन्वेस्ट करोगे तो कितना कमाओगे। वही पी रेशियो ये बताता है कि वन रुपी कमाने के लिए कितना इन्वेस्ट, वन रुपी कमाने के लिए हम कितना इन्वेस्ट करेंगे, पी रेशियो बताता है। और पी रेशियो और कुछ नहीं है, जैसे यहां पर आप देखिए, यहां पर मैंने आपको समझाना है अर्निंग कैपिटलाइजेशन रेट एट परसेंट, इसका मतलब क्या है, अगर हम हंड्रेड रुपीज प्राइस लगाएंगे तो हम एट रुपीज कमाएंगे, एग्री। तो अगर आप बताओ, अगर आप हंड्रेड रुपीज प्राइस लगाओगे तो एट रुपीज कमाओगे, फिफ्टी लगाओगे तो कितना कमाओगे, फोर रुपीज, उसका आधा। ट्वेंटी फाइव लगाओगे तो कितना कमाओगे, उसका आधा, टू रुपीज। और वही अगर आप उसका आधा ट्वेल्व पॉइंट फाइव अगर आप 12.5 अगर आप लगाओगे तो एक रुपया कमाओगे। तो पता चल गया कि वन रुपये कमाना है, वन रुपये कमाएंगे 12.5 लगा के, मतलब हंड्रेड रुपीज लगा के एट रुपीज कमाएंगे, that means what है ट्वेल्व पॉइंट फाइव रुपीज लगा के वन रुपये कमाएंगे। और यही फिर ट्वेल्व पॉइंट फाइव पी रेशियो, क्योंकि पी रेशियो यही कहता है कि वन रुपये कमाने के लिए हम कितना लगाएंगे, है ना, वन रुपये कमाने के लिए कितना कमाएंगे, वही पी रेशियो होता है। तो इस प्रकार से तो एग्जाम में करना नहीं है, तो लेंथी प्रोसेस हो गया। एकदम शॉर्टकट प्रोसेस यही है कि जो आपका अर्निंग कैपिटलाइजेशन रेट है ना एट परसेंट, पी रेशियो क्या होगा उसका इनवर्स, उसका इनवर्स यानी पी रेशियो इनवर्सली रिलेटेड होता है अर्निंग कैपिटलाइजेशन रेट से। तो अब यहां पर आप देखिए पी रेशियो क्या होगा वन बाई एट परसेंट, मतलब अगर eight percent earning capitalisation rate है तो पी रेशियो होगा वन बाई एट परसेंट, इससे हमारा ट्वेल्व पॉइंट फाइव आ गया डायरेक्टली। तो कभी भी आपको पी रेशियो निकालना है, आप क्या करोगे one divided by earning capitalisation rate कर दोगे। अब पी रेशियो से भी हम प्राइस निकाल सकते हैं। तो प्राइस कैसे आता है पता, दो तरीके से, एक तो आप ईपीएस को अर्निंग कैपिटलाइजेशन रेट से कैपिटलाइज कर दो, या फिर आप ईपीएस को मल्टीप्लाई कर दो पी रेशियो से। ईपीएस को मल्टीप्लाई कर दोगे किससे, पी रेशियो से। तो हम ईपीएस जो हमारा फाइव रुपीज है, ये देखो ईपीएस फाइव रुपीज है, इसको अगर हम पी रेशियो से मल्टीप्लाई कर देंगे तो हमारा प्राइस आ जाएगा, वही आएगा जो सिक्सटी टू पॉइंट फाइव आया था। आप देखिए ना, five divide by earning capitalisation rate किया, डिवाइड किया अर्निंग कैपिटलाइजेशन रेट को हमने, पी रेशियो तो इनवर्स रिलेटेड है, तो हमने मल्टीप्लाई करना है फाइव इंटू ट्वेल्व पॉइंट फाइव। तो यहाँ पर ऐसे भी आप बोल सकते हो ट्वेल्व पॉइंट फाइव ये कहता है कि एक रुपया कमाने के लिए ट्वेल्व पॉइंट फाइव लगा सकते हैं, तो फाइव रुपीज कमाने के लिए कितना लगाएंगे, फाइव इंटू ट्वेल्व पॉइंट फाइव यानी सिक्सटी टू पॉइंट फाइव आएगा हमारा। और इधर भी फिर आपका अगर अर्निंग कैपिटलाइजेशन रेट ट्वेल्व परसेंट है तो पी रेशियो क्या होगा वन बाई ट्वेल्व परसेंट, यानी आपका पी रेशियो आ जाएगा एट पॉइंट थ्री थ्री। तो उससे हम प्राइस निकालेंगे, प्राइस यानी what EPS into P ratio. तो अब आपको दो बात समझनी है, हमने अब समझ लिया, अब मैं आपको फटाफट से बता देता हूँ प्राइस कैसे निकालोगे। EPS divided by earning capitalisation rate, और या फिर आप निकालोगे EPS into P ratio. EPS को मल्टीप्लाई कर दो पी रेशियो से तो आपका प्राइस आ जाएगा यहाँ पर। चलिए तो मैं एक एग्जाम्पल और बता देता हूँ। ईपीएस अगर सिक्स पॉइंट फाइव है, अर्निंग कैपिटलाइजेशन रेट नाइन परसेंट है, तो पी रेशियो क्या होगा वन डिवाइडेड बाय नाइन परसेंट यानी इलेवन पॉइंट इलेवन होगा। तो उससे हम प्राइस अब कैसे निकाल सकते हैं, या तो सिक्स पॉइंट फाइव को नाइन से डिवाइड कर दो नाइन परसेंट से, है ना, अर्निंग कैपिटलाइजेशन रेट से डिवाइड कर दो, या फिर सिक्स पॉइंट फाइव को मल्टीप्लाई कर दो पी रेशियो से। तो दोनों केस में प्राइस सेवेंटी टू पॉइंट टू टू आएगा। तो I think ये पूरा एकदम अच्छे से आपका क्लियर है। तो समझ में आएगा तो जरूर से जो भी बच्चे लाइव है वो जरूर से लाइक कीजिएगा। तो यहाँ पर आप देखिए अब आपको पूरा ये समझ में आ चुका है। मैंने एक और एग्जाम्पल लिया ये समझाने के लिए, क्योंकि आपको ये क्लैरिटी होनी पड़ेगी, मेरी बात ध्यान से सुन लीजिए कि जो पी रेशियो जितना ज़्यादा होता है उतना अच्छा होता है, मतलब अर्निंग कैपिटलाइजेशन रेट जितना कम होता है उतना अच्छा होता है। मतलब जिस कम, जो कंपनी अच्छा परफॉर्म करेगी उसका अर्निंग कैपिटलाइजेशन रेट कम होता है, और जो कंपनी अच्छा परफॉर्म करती है उसका पी रेशियो ज़्यादा होता है, क्योंकि जो कंपनी अच्छा परफॉर्म करेगी उसका प्राइस महंगा होगा, और पी रेशियो जितना ज़्यादा होगा उतना ज़्यादा प्राइस आएगा, क्योंकि ईपीएस को मल्टीप्लाई करते हैं पी रेशियो से। तो आप यहाँ पर देखिए वही मैंने बताया, जैसे ईपीएस फाइव है, फाइव है, फाइव है, अब देखिए पी रेशियो टेन है तो आपका प्राइस क्या आएगा, फाइव इंटू टेन फिफ्टी आएगा।
फाइव इंटू टेन फिफ्टी आएगा। लेकिन अगर पी रेशियो ट्वेंटी टू हुआ तो five into twenty two hundred ten होगा आपका। तो आप ये समझिए जब पी रेशियो ज़्यादा होता है तो वो अच्छी बात है कंपनी के पॉइंट ऑफ व्यू से, कंपनी के पॉइंट ऑफ व्यू से अच्छी बात है, यानी प्राइस आपका ज़्यादा होगा। हाँ, अगर हम इन्वेस्टर के हिसाब से सोचे तो हम कभी-कभी पी रेशियो जानबूझ के कंपनी ओवर ज़्यादा दिखा के रखती है, वो कहीं ना कहीं गलत है, है ना। पर अदरवाइज अगर खुद से पी रेशियो बढ़ रहा है उसका बिकॉज ऑफ इट्स परफॉर्मेंस, तो वो अच्छी बात है। इसलिए पी रेशियो ज़्यादा होना मतलब प्राइस ज़्यादा होगा, वो अच्छी बात होती है। चलिए, तो ये चीज़ हमने समझा। अब मैंने आपको पी रेशियो का मतलब समझा दिया, मैंने अर्निंग कैपिटलाइजेशन रेट का मतलब समझा दिया, मैंने बता दिया प्राइस कैसे निकालेंगे, ईपीएस इंटू पी रेशियो से प्राइस निकल जाएगा हमारा। अब मैं आपको मेन मर्जर्स पे लेके चलता हूँ। तो मर्जर्स बेसिकली होता कैसे, जैसे मान लो फॉर एग्जांपल मैं एक कंपनी हूँ जगाती लिमिटेड, आप एक कंपनी हो मान लो फॉर एग्जांपल राहुल लिमिटेड, आप एक कंपनी हो, मैं जगाती लिमिटेड हूँ, आप राहुल लिमिटेड। अब हम और आप दोनों सेम सेक्टर में काम कर रहे हैं, तो आप मुझे भयंकर कंपटीशन दे रहे हो, बहुत सारी जगह में आप मुझे कंपटीशन दे रहे हो, उस चक्कर में क्या हो रहा है प्राइसेस वगैरह जो है वो आप कम में बेच रहे हो, मुझे भी मजबूरन प्राइस को कम करना पड़ रहा है। तो मैंने देखा ये तो यार बहुत प्रॉब्लम क्रिएट कर रहा है, तो हमने सोचा एक काम करते हैं, हम दोनों कंपनी मर्ज हो जाते हैं, जिससे फिर आगे जाके मोनोपोली क्रिएट होगा, हम अपने हिसाब से प्राइस रख पाएंगे और बहुत सारे जगह में हम अपना ऑपरेशन जो भी हमारे पास रिसोर्सेस है उसको कंबाइन करके हम यूज़ कर पाएंगे, एक दूसरे का बेनिफिट ले पाएंगे और ग्रो करेंगे। तो ऐसे बहुत सारे सिनर्जी बेनिफिट्स होते हैं, बहुत सारा बेनिफिट मिलता है मर्जर्स करने पर। तो एक कंपनी क्या करती है, यूजुअली दूसरी कंपनी को एक्वायर कर लेती है जो उनके कंपिटिटर्स वगैरह होती है। तो मर्जर्स कैसे होगा उसके बारे में हम डिस्कशन करेंगे अभी, तो उसको मैं समझाऊंगा एग्जाम्पल के साथ। तो देखिए जैसे मान लीजिए ए लिमिटेड, पहले दो चार एग्जाम्पल कर लेंगे, क्लैरिटी आ जाएगी पूरे अच्छे से कि करना क्या मर्जर्स के अंदर, मास्टर सम टाइप का एग्जाम्पल कर लेंगे। उसके बाद फिर बाद में मैं आपको क्वेश्चंस करूंगा बिंदास, होले होले एकदम आराम से होगा आपका, टेंशन की कोई बात नहीं। बस पार्टिसिपेट कीजिएगा चैट बॉक्स के अंदर, जहां जहां मैं सवाल पूछूं वहां वहां जवाब दीजिएगा मुझे। तो आज ही हम खत्म कर देंगे मर्जर्स, आगे जाके टेंशन ही नहीं एग्जाम के लिए। चलिए ए लिमिटेड और बी लिमिटेड, और कुछ कुछ क्वेश्चन मैं आपको बता दूंगा मार्क करके कि ये क्वेश्चन आपको प्रैक्टिस करना है खुद से, तो वो मार्क करके कर लीजिएगा, आज ही प्रैक्टिस करके खत्म कर दीजिएगा पूरा। देखिए ए लिमिटेड और बी लिमिटेड दोनों का प्रॉफिट आफ्टर टैक्स बता दिया, दोनों का नंबर ऑफ शेयर्स भी कितना इशू किया हुआ बता दिया। तो देखो अगर ए लिमिटेड टेन लाख रुपए कमाता है आफ्टर टैक्स, है ना, शेयर होल्डर के लिए, और नंबर ऑफ शेयर्स है टू लाख, तो इससे क्या होगा, एलडीआर भी मार्क करवा दूंगा, टेंशन ना लो। ऐसे तो मैंने इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की लिस्ट दी हुई है एसएफएम में, वही एलडीआर है और क्या है ना, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की लिस्ट दी है। पर चलो यहाँ पर जो एकदम लास्ट ही रिवीजन वाला क्वेश्चन है वो मैं मार्क करवा दूंगा। तो टेन लाख डिवाइड बाय टू लाख करेंगे तो ईपीएस हमारा फाइव आएगा। इधर भी बी लिमिटेड का profit divide by number of share करेंगे तो ईपीएस आ जाएगा। तो आपको मैंने बताया था प्राइस कैसे निकालेंगे, ईपीएस में पी रेशियो लगा दो तो पी रेशियो गिवन होगा, या तो प्राइस गिवन होगा या पी रेशियो गिवन होगा। मान लीजिए ए लिमिटेड का पी रेशियो फिफ्टीन है, बी लिमिटेड का पी रेशियो टेन है। आप बताइए कौन सी कंपनी अच्छा परफॉर्म कर रही है? ए, क्योंकि ए का पी रेशियो ज्यादा है कंपेयर टू बी, तो कहीं ना कहीं इससे ये पता चलता है ए बड़ी कंपनी है, अच्छी कंपनी है ना, पॉपुलर कंपनी है, तभी तो इसका पी रेशियो ज्यादा है।
तो फाइव इंटू फिफ्टीन इसका प्राइस कितना आया, सेवेंटी फाइव आया, और बी लिमिटेड का कितना आया, six into ten, EPS into P ratio sixty rupees आ गया। अब क्या हुआ, ए लिमिटेड मान लो बी लिमिटेड को एक्वायर करना, और ए लिमिटेड ने क्या बोला बी लिमिटेड को कि देख मैं तुझे एक्वायर करना चाहता हूं और मैं तुझे कंसीडरेशन दे दूंगा। यानी अगर बी लिमिटेड के सारे शेयर्स एक्वायर करना चाहेगा तो आप मुझे बताइए बी लिमिटेड को पैसा कितना देना पड़ेगा। बी लिमिटेड को आप बोलोगे सर सिक्सटी रुपीज पर शेयर इसका प्राइस चल रहा है और इनके नंबर ऑफ शेयर्स है फिफ्टी थाउजेंड। तो एकदम सिंपल वे में आप बोलोगे, जैसे हम एमालगमेशन वगैरह पढ़ते थे, अभी इन डेज में हम बिजनेस कॉम्बिनेशन पढ़ते हैं, फिफ्टी थाउजेंड शेयर्स उनका टोटल है और उनका एक शेयर का दाम सिक्सटी रुपीज़ है, तो उनको थर्टी लाख रुपीस हमें कंसिडरेशन देना पड़ेगा। अब आप सोचो थर्टी लाख रुपीस मुझे आप लोगों को कंसिडरेशन देना, क्योंकि आपके टोटल शेयर्स की वैल्यू थर्टी लाख रुपीस है। मैं कंसिडरेशन में कैश नहीं दूंगा यहाँ पर, मैं अपने शेयर्स दूंगा। तो मैं अपने शेयर्स दूंगा, मेरे एक शेयर्स का दाम कितना है, सेवेंटी फाइव है, तो मैं क्या करूंगा thirty lakh divide by seventy five करके मैं बता दूंगा फोर्टी थाउजेंड शेयर्स में आपको। तो इस प्रकार मैंने निकाले कि मेरा तो टू लाख शेयर्स रह गई, आपके फिफ्टी थाउजेंड शेयर्स के बदले मैं आपको कितना दे दूंगा, फोर्टी थाउजेंड शेयर्स दूंगा। आपके फिफ्टी थाउजेंड शेयर्स के बदले आपको फोर्टी थाउजेंड शेयर्स दूंगा, मतलब आपके वन शेयर के बदले मैं आपको पॉइंट एट शेयर्स दूंगा, मतलब ये एक्सचेंज रेशियो। पर ऐसे नहीं करना एग्जाम में, ये तो एक सिंपलेस्ट तरीका मैंने बता दिया। एग्जाम में कैसे करना, एग्जाम में पर शेयर बेसिस कंपेयर करो। आप सोचो हम एक्सचेंज ऑफ शेयर्स करेंगे, है ना, हम उसके शेयर्स पूरे एक्वायर कर लेंगे और बदले में अपने शेयर्स देंगे। तो आप बताइए बी लिमिटेड का एक शेयर का दाम सिक्सटी रुपीज है और हमारे एक शेयर का दाम सेवेंटी फाइव है, मेरे एक शेयर का दाम सेवेंटी फाइव है, आपके एक शेयर का दाम सिक्सटी रुपीज है। आप बताइए क्या मैं आपको आपके एक शेयर के बदले एक शेयर दूंगा? नहीं, क्योंकि आपके एक शेयर का दाम सिक्सटी रुपीज से मेरा ज्यादा सेवेंटी फाइव है। तो मैं कभी भी आपको आपके एक शेयर के बदले मेरा एक शेयर नहीं दूंगा, तब तो आपको ज्यादा मिल गया ना। सिक्सटी रुपीज का शेयर के बदले सेवेंटी फाइव की सोच रख रहा नहीं दूंगा, तो मैं आपको फाड़ के दूंगा, उतना दूंगा मेरा शेयर कि आपका सिक्सटी रुपीज अचीव हो जाए। तो मेरा अगर सेवेंटी फाइव रुपीज का शेयर है, आपका सिक्सटी रुपीज का शेयर है, मैं आपको फाड़ के कितना दूंगा, पॉइंट एट। मेरा सेवेंटी फाइव का पॉइंट एट देख लीजिए सिक्सटी होता है, तो मैं आपको आपके एक शेयर के बदले पॉइंट एट शेयर दूंगा, बताइए, है ना। बहुत जनों ने बता भी दिया। यानी कहने का मतलब हम क्या करते हैं, एक्सचेंज रेशियो कैसे निकालते हैं, टारगेट कंपनी का, यानी आपका price per share divided by हमारा प्राइस पर शेयर, ऊपर आएगा टारगेट कंपनी आपका, तो 60 डिवाइडेड बाय 75। आपको फॉर्मूला वाइज जाना है तो आप ऐसे जा सकते हो। तो 60 डिवाइडेड बाय 75 यानी पॉइंट एट का एक्सचेंज रेशियो, यानी आपके एक शेयर के बदले मैं आपको पॉइंट एट शेयर दूंगा। आपके टोटल कितने फिफ्टी थाउजेंड शेयर्स, तो फिफ्टी थाउजेंड इंटू पॉइंट एट यानी फोर्टी थाउजेंड शेयर्स मैं आपको दूंगा। ये ग्रॉस बेसिस तो मैंने आपको सिखाई दिया। तो अब मुझे, मुझे बताइए फ्यूचर में क्या होगा, फ्यूचर में प्रॉफिट टोटल कितना होगा मर्ज कंपनी का, टेन लाख और थ्री लाख मिला के थर्टी लाख रुपीस फ्यूचर में प्रॉफिट होगा। और फ्यूचर में number of shares merge company के कितने आउटस्टैंडिंग रहेंगे, मेरे तो अपने टू लाख शेयर्स है ही, और मैंने इन लोगों को फोर्टी थाउजेंड शेयर्स दे दिया, तो फ्यूचर में रहेंगे टू लाख फोर्टी थाउजेंड शेयर्स और फ्यूचर में कमाएंगे थर्टीन लाख रुपीस। ज्यादा भी कमा सकते हैं अगर सिनर्जी बेनिफिट वगैरह हुआ, हालांकि वो क्वेश्चन में दिया हुआ रहेगा तब लेंगे, अदरवाइज नहीं लेंगे। हम मानेंगे मर्ज कंपनी थर्टीन लाख रुपीस कमाएगी और इनको फिफ्टी थाउजेंड के बदले हमने कितना दे दिया, फोर्टी थाउजेंड शेयर्स दे दिया और मर्ज कंपनी का नंबर ऑफ शेयर्स रहेगा टू लाख फोर्टी थाउजेंड। तो आपका इससे क्या आ जाएगा, ईपीएस आ जाएगा। देखो प्रॉफिट आएगा thirteen lakh, number of shares two lakh forty thousand, इससे ईपीएस आफ्टर मर्जर आ गया फाइव पॉइंट। तो five point four two merge company का ईपीएस है, आफ्टर मर्जर five point four two EPS रहेगा आपका। अब मेरी बात ध्यान से सुनो, हम मर्ज कंपनी का प्राइस निकालना चाहते हैं, बताओ कैसे निकालें, ईपीएस इंटू पी रेशियो। तो मर्ज कंपनी का ईपीएस तो हमारे पास है फाइव पॉइंट फोर टू, इसमें हम पी रेशियो लगा देंगे। बताइए पी रेशियो किसका ले, ए का ले कि बी का ले? मेरे भाई बी तो बंद हो रहा है, बी तो बंद हो रहा है, ए एक्वायर कर रहा है, तो आगे जाके ए ही चलाएगा, ए की कंपनी के अंडर में बी भी चलेगी, तो ए का पी रेशियो लेंगे हम फिफ्टीन। बट कितने बार क्या होता है जब मर्जर होता है ना, तो उसे कितने बार ये पी रेशियो आपका फेवरेबली भी अफेक्ट करता है या एडवर्सली भी अफेक्ट करता है। क्वेश्चन कभी बोले कि फेवरेबली टेन परसेंट से बढ़ गया है तो हम मानेंगे कि पी रेशियो सिक्सटीन पॉइंट फाइव हो जाएगा। क्वेश्चन बोलेगा कि एडवर्सली अफेक्ट हुआ टेन परसेंट से, तो हम फिफ्टीन में से टेन परसेंट कम कर देंगे, वो डिपेंड करेगा। बट यहां पर अगर क्वेश्चन कुछ भी ना बोले तो हम एक्वायरर का पी रेशियो ले लेंगे, दैट इज फिफ्टीन ले लेंगे हम यहाँ पर। तो आपका जो ईपीएस आफ्टर मर्जर है फाइव पॉइंट फोर टू, उसमें पी रेशियो लगा देंगे किसका, एक्वायरर का, है ना, एक्वायरर का लगा देंगे। इससे प्राइस पर शेयर आफ्टर मर्जर आ जाएगा दैट इज व्हाट एटी वन थ्री। तो मैंने यहां तक आपको ये समझा दिया, तो कोई टेंशन वाली बात ही नहीं यहाँ पर। एक्सचेंज रेशियो निकाला, उससे पता किया टोटल कितना शेयर इशू करेंगे फ्यूचर में, फिर क्या ईपीएस रहेगा, दोनों का मिला के प्रॉफिट कितना होगा, दोनों का मिला के नंबर ऑफ शेयर्स कितना आउटस्टैंडिंग रहेगा, उसे ईपीएस आफ्टर मर्जर लग निकाला और उसमें एक्वायर का पी रेशियो लगा के हमने price per share after merger निकाली। आगे तो और भी कुछ कुछ मुझे बताना है। अब मैं आपको नेक्स्ट एक और एग्जाम्पल पे ले चलता हूँ, ध्यान से सुनो, एकदम मजा आ जाएगा। मैं पहले आपका पूरा कंसेप्ट एकदम अच्छे से मास्टर क्लियर कर दूंगा, उसके बाद फिर हम आगे बढ़ेंगे। चलिए एग्जाम्पल हम देखते हैं। यहाँ पर जगाती लिमिटेड मैं हूं, मान लीजिए आप राहुल लिमिटेड हो, आपको मैंने एक्वायर किया, मैं एक्वायरर हूं, आप टारगेट कंपनी हो। यहाँ पर profit before interest and tax दिया हुआ है थर्टी लाख और ट्वेल्व लाख। तो profit before interest and tax में सबसे पहले इंटरेस्ट माइनस करेंगे। ये हमने एग्जाम्पल ले लिया कि सी इंटरेस्ट इतना इतना अमाउंट है मान लो, है ना, तो इंटरेस्ट माइनस कर देंगे, ये एजम्पशन है, है ना। उसमें प्रॉफिट बिफोर टैक्स आएगा, फिर उसमें फिर टैक्स माइनस करेंगे हम, तब जाके हमारा पैट आएगा। तो ये देखिए ये हमारा पैट आ गया, ये हमारा पैट आ गया। अब कंपनी का अगर नंबर ऑफ शेयर्स गिवन रहेगा, कंपनी का नंबर ऑफ शेयर्स इधर टू लाख है, इधर वन लाख है, तो क्या होगा, प्रॉफिट टोटल प्रॉफिट में नंबर ऑफ शेयर्स से डिवाइड कर दूंगा तो मेरा ईपीएस आ जाएगा। और अगर पी रेशियो गिवन रहेगा कंपनी का पी रेशियो, तो ईपीएस को मैं क्या करूंगा, पी रेशियो से मल्टीप्लाई करूंगा तो मेरा प्राइस पर शेयर आ जाएगा। अब मेरी बात ध्यान से सुनो, प्राइस पर शेयर हमारा वन फोर्टी सेवन आ गया, इधर नाइन्टी सिक्स पॉइंट सिक्स आ गया हमारा। अब कंपनी के टोटल शेयर्स कितने हैं, टू लाख है, तो पूरा का पूरा मार्केट कैपिटलाइजेशन कितना होगा जगाती लिमिटेड का। इनके देखो ईपीएस है इनका गलत, इनका प्राइस है 147, एक शेयर का दाम 147 है, तो टोटल 2 लाख शेयर्स का कितना दाम होगा, उसी को मार्केट कैपिटलाइजेशन कहते हैं। तो पूरा का पूरा मार्केट कैपिटलाइजेशन कितना होगा, 2 लाख इंटू 147 यानी 29400000। और इधर भी क्या आएगा, 96.6 इंटू 1 लाख यानी 96,60,000। ये मैंने मार्केट कैपिटलाइजेशन निकाला, अभी तक आपको समझाया। अब मान लीजिए फॉर एग्जांपल अगर शेयर्स का एक्सचेंज होगा, शेयर्स का एक्सचेंज देखो बहुत अलग-अलग तरीके से हो सकता है। हम आपको जो एक्सचेंज करेंगे आपके साथ, जो हम आपको कंसीडरेशन देंगे, वो हम दोनों के शेयर प्राइस के बेसिस में भी दे सकते हैं, ईपीएस के बेसिस में भी दे सकते हैं, बुक वैल्यू के बेसिस में भी दे सकते हैं, नेट एसेट के बेसिस में, अलग-अलग बेसिस में हम आपको शेयर्स एक्सचेंज कर सकते हैं। तो मान लीजिए फॉर एग्जांपल मैंने आपको ये कहा है कि मैं आपका जो पर शेयर प्राइस होगा उसके बेसिस में आपको शेयर्स दूंगा हमारा, यानी यहाँ पर जगाती राहुल को एक्वायर करेगा और उसके जो शेयर के दाम है और हमारे जो दाम है उसके बेसिस में हम उनको शेयर्स देंगे। तो exchange ratio on the basis of shares में क्या होगा, 96.6 डिवाइड बाय 147, क्योंकि उनका शेयर का दाम कम है, उनको तो एक के बदले एक देंगे नहीं। 96.6 डिवाइड बाय 147 हमारा एक्सचेंज रेशियो होगा। तो यानी हमें पता चला उनके एक शेयर के बदले हम उनको six point six five seven shares देंगे, पॉइंट सिक्स फाइव सेवन शेयर्स देंगे। तो टोटल उनके शेयर्स कितने, 1 लाख शेयर्स हैं। तो 1 लाख इंटू पॉइंट सिक्स फाइव सेवन यानी sixty five thousand seven hundred shares हम उनको देंगे, जो कि मैंने यहाँ पर लिख रखा है। अब देखो फ्यूचर में प्रॉफिट कितना होगा दोनों का मिला के, दोनों का मिला के देखो nineteen lakh sixty thousand plus eight lakh five thousand यानी twenty seven lakh sixty five thousand दोनों का मिला के मुझे दिख रहा है प्रॉफिट होगा फ्यूचर में। और फ्यूचर में नंबर ऑफ शेयर्स कितने रहेंगे, 2 लाख प्लस 1 लाख मत ले लेना, 2 लाख प्लस 65,700, क्योंकि ये 1 लाख आगे नहीं रहेगा, हमने उनको इतना शेयर्स दे दिया है, 2,65,700 होगा। तो देखिए twenty seven lakh sixty five thousand profit divide by number of shares करेंगे तो ईपीएस आफ्टर मर्जर आ जाएगा। इसी ईपीएस आफ्टर मर्जर में मैं क्या करूंगा, पी रेशियो लगा दूंगा किसका, मेरा एक्वायरर का 15। तो price per share after merger आ गया, ये देखिए ईपीएस आफ्टर मर्जर में पी रेशियो लगा दिया एक्वायरर का, price per share after merger आ गया। तो अगर एक शेयर का दाम आफ्टर मर्जर इतना रहेगा तो आफ्टर मर्जर मार्केट कैपिटलाइजेशन कितना होगा मर्ज कंपनी का। तो आप सोचो मर्ज कंपनी के नंबर ऑफ शेयर्स कितने होंगे, 2 लाख और 65,700 ये होंगे मर्ज कंपनी के। तो आप क्या करो, प्राइस पर शेयर इंटू इससे मल्टीप्लाई कर दो, तो प्राइस पर शेयर हमारा आया 156.10 इंटू हम कर देंगे 2,65,700, ये हमारा नंबर ऑफ शेयर्स आउटस्टैंडिंग रहेगा आफ्टर मर्जर इतना। तो इससे हमने मार्केट कैपिटलाइजेशन निकाल लिया। अब मुझे आपको दो चीज सिखाना है, मुझे आपको एक तो ईपीएस एक्रीशन डिक्रीशन समझाना है और एक मुझे गेन और लॉस टू शेयर होल्डर सिखाना है, इन दोनों में यहाँ पर मतलब हम ये जानना चाहेंगे कि मर्ज होने के बाद ईपीएस में क्या चेंज हुआ, दोनों के, दोनों कंपनीज के ईपीएस में क्या चेंज हुआ, हम ये जानना चाहते हैं। तो आप मुझे बताइए, बिफोर मर्जर, मर्जर से पहले जगाती लिमिटेड के शेयर होल्डर एक शेयर पे 9.8 कमाते थे और राहुल लिमिटेड के शेयर होल्डर 1 शेयर पे 8.05 कमाते थे। ये है ईपीएस बिफोर मर्जर।
ये क्या है, ईपीएस बिफोर मर्जर 9.8 और 8.0। आफ्टर मर्जर क्या हुआ, एक बात बताओ, आफ्टर मर्जर होने के बाद क्या जगाती लिमिटेड के शेयर होल्डिंग में कुछ चेंज हुआ? नहीं हुआ। यानी जगाती लिमिटेड के जो शेयर होल्डर पहले वन शेयर रखते थे अभी भी वो वन शेयर ही रखते हैं, लेकिन आफ्टर मर्जर राहुल लिमिटेड के शेयर होल्डर के साथ कुछ हुआ है, वो जो पहले एक सौ एक शेयर होल्डर एक शेयर जो रखते थे अब वो वन नहीं रख रहे, क्योंकि उनको वन लाख के बदले sixty five thousand seven hundred मिला है। यानी जो पहले वन शेयर होल्ड करते थे अब वो सिर्फ point six five seven hold, hold करते हैं। तो अब आप देखिए आगे क्या हुआ, आगे आफ्टर मर्जर हमारा ईपीएस कितना आया था, ten point four zero six five आया था हमारा ईपीएस आफ्टर मर्जर। तो ten point four zero six five मैं बोल सकता हूँ जगाती लिमिटेड का तो यही रहेगा। क्यों? क्योंकि पहले भी उनके पास वन शेयर था, आज भी उनके पास वन शेयर है, मैंने देखो वन लिखा हुआ है यहाँ पर। बट राहुल लिमिटेड का मैं ten point four zero six five नहीं ले सकता, क्योंकि राहुल लिमिटेड जो पहले वन शेयर होल्ड करता था अब वो सिर्फ point six five seven share ही होल्ड करता है, क्योंकि उनका एक्सचेंज रेशियो के हिसाब से उनको point six five seven share ही मिला है। तो आप बताइए क्या हम ten point four zero six five पूरा ले सकते हैं? नहीं, ten point four zero six five का हम पॉइंट सिक्स फाइव सेवन ही लेंगे। तो अब यहाँ पर इनका जो एक शेयर होल्डर जो पहले एक शेयर होल्ड करके 8.05 कमाता था, अब वो वन शेयर होल्ड करके कितना कमाएगा, 6.8371 कमाएगा। इससे हमें ये पता चल गया कि अब देखिए जगाती लिमिटेड जो है उसका ईपीएस में बढ़त हो रहा है। यस, पहले 9.8 कमाता था, अब 10.4065 कमा रहा है, उसका ईपीएस में बढ़त हुआ है। वही राहुल लिमिटेड पहले 8.05 कमाता था, अब वो 6.8371 कमाएगा, उसका लॉस हुआ है। तो यहाँ पर आप देखिए इनका 2 लाख शेयर से मल्टीप्लाई कर दो, इनका टोटल प्रॉफिट इतना हुआ है। और वही अगर ईपीएस में इसकी बात करें तो देखो इनका तो 1 लाख टोटल तो 1 लाख शेयर होल्डर थे जिनके पास पहले 1 शेयर था, पॉइंट सिक्स फाइव सेवन शेयर है। तो यहाँ पर इससे मल्टीप्लाई करोगे दोनों तरफ सेम आएगा। आप ध्यान रखना यहाँ 65,700 नहीं कर सकता, क्यों? क्योंकि मैं बात कर रहा हूँ राहुल लिमिटेड के पहले जो एक शेयर होल्ड करते थे, ऐसे कितने लोग हैं, 1 लाख लोग हैं जो पहले एक शेयर होल्ड करते थे, अब पॉइंट सिक्स फाइव सेवन मिल रहा हो, तो ऐसे 1 लाख लोग हैं। तो देखो इधर जितना प्रॉफिट है उतना ही इधर लॉस है। तो ईपीएस एक्रीशन डाइल्यूशन कैसे निकालोगे? अब यहाँ पर ईपीएस बिफोर मर्जर ले लो, ईपीएस आफ्टर मर्जर में तो एक्वायरर का तो पूरा का पूरा आ जाएगा, लेकिन यहाँ पर आपको बस ध्यान देना है, यहाँ पर आप एक्सचेंज रेशियो से मल्टीप्लाई करोगे तो आपका आ जाएगा इधर। लेकिन गेन और लॉस टू शेयर होल्डर में मैं आपको बता दूं, यहाँ पर हम प्राइस बेसिस में करते हैं, यहाँ पर यूजुअली हम प्राइस बेसिस में करते हैं, एक दो जगह में icai ने किया हुआ ईपीएस बेसिस, बट अदरवाइज आप हमेशा गेन और लॉस बोले अगर क्वेश्चन में तो आप प्राइस बेसिस में ही करोगे यहाँ। तो आप देखिए प्राइस बेसिस में हम कैसे बता सकते हैं, यानी गेन और लॉस कितना हुआ शेयर होल्डर का, प्राइस बेसिस में हम कैसे बताएंगे। यहाँ पर मैं आपको एक ट्विस्ट भी बताऊंगा, ध्यान से सुनना मेरी बात। अब देखो पहले क्या हुआ, 147 और 96.6 प्राइस पर शेयर था बिफोर मर्जर, मर्जर से पहले इनका प्राइस पर शेयर था 147 और 96, लेकिन मर्ज होने के बाद, मर्जर के बाद प्राइस हो गया 156.10।
तो अब यहाँ पर आप देखो जगाती लिमिटेड का तो 156.10 रहेगा, लेकिन क्या राहुल लिमिटेड का रहेगा? नहीं, राहुल लिमिटेड को तो एक शेयर के बदले मैंने कहा था ना 0.657 मिला है, तो इसका रहेगा 156 इंटू पॉइंट सिक्स फाइव सेवन यानी 102.56 इसको प्राइस में। तो इससे हमें क्या पता चला, इसका गेन आ रहा है, दोनों तरफ गेन ही आया हमारा। आप लोग के सर यहाँ पर ऐसे कैसे हुआ, यही मैं बताऊंगा। आप लोग के सर इधर तो एक तरफ गेन तो एक तरफ लॉस है, इधर ऐसे कैसे हुआ कि दोनों तरफ गेन आया, मैं बताऊंगा आपको। तो देखिए इधर भी 9.10 का गेन आया, इधर भी 5.96 का गेन आया। इनके जो ओरिजिनल शेयर्स थे 2 लाख थे, अभी भी 2 लाख है, तो टोटल इनका गेन है 18,20,000 और इनके ओरिजिनल शेयर्स 1 लाख थे, क्योंकि हम यहाँ पर one share holder, 1 lakh share holder की बात करें जो पहले एक शेयर होल्ड करते थे, अभी 0.657 होल्ड कर रहे हैं, तो इनका आपका देखो गेन है, दोनों का मिला के गेन कितना आ रहा है 18,20,000 और 5 यानी 24,16,000 आ रहा है मेरे ख्याल से दोनों का मिला के। मैं बता रहा हूँ कि गेन कैसे आ रहा है। देखो पहले क्या हुआ था, पहले प्रॉफिट को, जो प्रॉफिट था इसका, इसने 15 का पी रेशियो लगाया और जो प्रॉफिट इसका था इसने 12 का पी रेशियो लगाया। तो देखा जाए तो मर्ज होने के बाद दोनों प्रॉफिट में पी रेशियो किसका लगा, जगाती लिमिटेड का लगा। यानी कहने का मतलब ये प्रॉफिट में जो पहले 12 का पी रेशियो लगता था अब 15 का लग रहा है, यानी 3 पी रेशियो ज्यादा लग रहा है। तो आप 8,05,000 पे 3 अलग से ज्यादा पी रेशियो लग रहा है, 24,15,000, यही हमारा एक्स्ट्रा प्रॉफिट आया था। आप देख लो 24,16,000, वो तो डेसिमल प्लेसेस की वजह से 24,15,000, उसी वजह से दोनों का मिला के आपका एक्स्ट्रा प्रॉफिट आ रहा है, क्योंकि पी रेशियो 15 लगा इंस्टेड ऑफ 12, पूरा का पूरा 15 लगा। तो अब ये वाला एग्जाम्पल भी एकदम अच्छे से समझ में आ गया, तो काफी सारे क्वेश्चन अब आपके आराम से हो जाएंगे यहाँ पर। ये वाला भी एकदम अच्छे से फटाफट एक और मास्टर सम का एग्जाम्पल एक और फटाफट कराता हूं मैं आपको, उसके बाद मैं आपको क्वेश्चन पे लेके चलूंगा। देखिए एग्जाम्पल जगाती लिमिटेड और प्रॉफिट लिमिटेड दोनों का डेटा दिया, दोनों का पैट दिया हुआ है, नंबर ऑफ शेयर्स दिया हुआ है, ईपीएस दिया हुआ है, पी रेशियो, पैट और नंबर ऑफ शेयर्स से ईपीएस निकाल लिया हमने, ठीक है, और पी रेशियो लगा दिया दोनों में, तो प्राइस आ गया हमारा, दोनों का प्राइस आ गया। अब एक्सचेंज रेशियो कैसे निकालेंगे, target company divide by acquirer 76.8 divide by ये रहा ईपीएस। आप अगर देखो दो तरीके से आप एक्सचेंज ऑफ शेयर्स निकाल सकते हो। मैंने इस बार क्या लिया है, मैंने इस बार लिया कि ईपीएस बेसिस में हम शेयर्स का एक्सचेंज करेंगे। अगर आप प्राइस बेसिस में शेयर्स का एक्सचेंज करते तो 76.8 डिवाइड बाय 180 करते हैं, लेकिन हम इस बार मान रहे हैं कि क्वेश्चन हमें बोला है कि आप शेयर्स का एक्सचेंज करोगे ईपीएस बेसिस में। अगर क्वेश्चन ऐसा बोले तो ऐसा सिचुएशन में ईपीएस के बेसिस में शेयर्स का एक्सचेंज होगा। तो ईपीएस 6.4 इसका है, हमारा 10 है, तो 6.4 डिवाइड बाय 10 करके हमने एक्सचेंज रेशियो निकाला। तो एक्सचेंज रेशियो 0.64 है, मतलब इनके जो 1,25,000 शेयर होल्डर है इनको वन शेयर के बदले 0.64 मिलेगा। तो 1,25,000 इंटू 0.64 कितना होगा, इनको 80,000 शेयर। तो फ्यूचर में क्या होगा, आफ्टर मर्जर, आफ्टर मर्जर दोनों का मिला के प्रॉफिट कितना होगा, 20 लाख और 8 लाख, 28 लाख होगा। और after merger number of shares कितना होगा, हमारा तो 2 लाख है, इनको हमने 1,25,000 के बदले कितना दे दिया, 80,000 शेयर्स दे दिया, यानी 2,80,000 शेयर्स रहेगा, जिससे हमारा ईपीएस आफ्टर मर्जर आ जाएगा, है ना।
और उसी ईपीएस आफ्टर मर्जर में हम क्या करेंगे, पी रेशियो लगा देंगे एक्वायरर का, तो हमारा प्राइस पर शेयर 180 आ गया। अब अगर मैं ईपीएस एक्रीशन की बात करूं तो क्या होगा, पहली बात मैं बता रहा हूं नील आएगा। क्यों पता है, हमने शेयर्स का एक्सचेंज ईपीएस के बेसिस में किया है, तो जिसके बेसिस में हम शेयर्स का एक्सचेंज करेंगे वो नील ही आता है। तो आप बोलोगे सर पिछले वाले क्वेश्चन में हमने प्राइस के बेसिस में किया था, पर प्राइस में तो नील नहीं आया। वो इसलिए नहीं आया क्योंकि आपका पी रेशियो जो है ना, वो पी रेशियो हम दोनों का अगर सेम होता है ना ट्वेल्व ट्वेल्व तब नहीं आता, एक का फिफ्टीन एक का ट्वेल्व है ना, तो उस थ्री रुपीज़ के गैप की वजह से आया। बट ईपीएस में तो ऐसा कुछ होता नहीं, पी रेशियो का कोई काम नहीं यहाँ पर। तो यहाँ पर आप देखिए, यहाँ पर क्या होगा, ईपीएस बिफोर मर्जर कितना है हमारा टेन, उनका सिक्स पॉइंट फोर, ये देखो टेन और सिक्स पॉइंट फोर। अब आफ्टर मर्जर कितना आया ईपीएस, आफ्टर मर्जर भी ईपीएस टेन ही है, तो हमारा टेन होगा और उनको कितना पॉइंट सिक्स फोर शेयर ही तो मिला एक के बदले, तो टेन इंटू पॉइंट सिक्स फोर आपका सिक्स पॉइंट फोर ही आएगा, दोनों का नील ही आएगा। लेकिन अगर हम गेन और लॉस टू शेयर होल्डर की बात करें तो हम यहाँ पर ये बोलेंगे कि देखिए पहले प्राइस था वन एट्टी और seventy six point eight, one eighty और सेवेंटी सिक्स पॉइंट एट, लेकिन बाद में क्या हुआ, मर्जर के बाद दोनों का मिला के आफ्टर मर्जर प्राइस हो गया वन एट्टी। तो हमारे में तो वन एट्टी डालेंगे, लेकिन उधर वन एट्टी नहीं डालेंगे। पता है क्यों? क्योंकि उधर पॉइंट सिक्स फोर शेयर ही तो मिला उनको एक के बदले, तो one eighty into point six four आएगा। ये कितना आएगा, one eighty into point six four आएगा। तो अब इससे हमने पता कर लिया कि हमारा तो कोई गेन और लॉस नहीं है, लेकिन जो आपके टारगेट कंपनी उसका गेन आया है थर्टी एट पॉइंट फोर। और ऐसे टारगेट कंपनी के कितने शेयर होल्डर है, one lakh twenty five thousand. Original जो शेयर्स है वो लोग यहाँ पर आप हमेशा ध्यान रखना। तो one lakh twenty five thousand जो है ना उनका ओरिजिनल शेयर्स आ गया, ये रहा। इससे मल्टीप्लाई किया तो पता चला कितना आ रहा है, फोर्टी एट लाख रुपीस का प्रॉफिट आ रहा है। ये भी मैं बता देता हूँ क्यों प्रॉफिट आ रहा है, क्योंकि देख लो आप यहाँ पर अगर आप देखोगे, चलो वो आप देख लेना प्राइस का पी रेशियो का फर्क की वजह से आ रहा है। तो आप देख लीजिए ये जो एट लाख का प्रॉफिट है उसमें सिक्स का पी रेशियो एक्स्ट्रा से और लग रहा है, इसलिए फोर्टी एट लाख का गेन आ गया आपका, एट सिक्स या फोर्टी एट, बस बात खत्म। तो आई थिंक यहाँ तक पूरा एकदम अच्छे से हो गया। अब हम क्वेश्चन फटाफट से कर पाएंगे, क्वेश्चन आपको पूरा अच्छे से समझ में आएगा, बहुत सारे क्वेश्चन अब आराम से होंगे हमारे। तो एक बार मुझे बता दो तब तक अभी तक जो पढ़ाया सब कुछ समझ में तो आया ना, सब कुछ दिमाग में कि अगर अभी तक जो भी कंसेप्ट समझाया, रिवाइज करा है, सब कुछ समझ में आया है, कहीं पर कोई गिला शिकवा नहीं तो मुझे बता दो, तब मैं आगे बढ़ता हूँ, आगे क्वेश्चन में प्रोसीड करता हूँ। मैं थोड़ा सा फास्ट कर रहा हूँ, मुझे पता है, एंड आई थिंक ये फास्ट इतना सही है। अगर आप लोग को लगे कि नहीं सर फास्ट ज़्यादा हो रहा है तो मुझे बता दीजिएगा। मेरे ख्याल से ये फास्ट एकदम परफेक्ट है रिवीजन करने के लिए। और मुझे पता है जितना मैं टाइम में कराऊंगा रिवाइज उससे तो दो तीन गुना ज़्यादा ही टाइम लोगे आप खुद सेल्फ करोगे, क्योंकि कृष्णा जी कह रहे थोड़ा ऊपर से गया है स्पीड की वजह से, क्योंकि कृष्णा जी शायद आप पहली बार पढ़ रहे हो इसलिए आपका ऐसा हुआ होगा, है ना, इसी वजह से। बाकियों का नहीं हुआ, जो पह-, अब पहली पहली बार पढ़ोगे तो थोड़े ना कैसे सब कुछ समझ में आएगा, बाकियों को तो समझ में आ रहा है ना, मुझे बता देना।
परफेक्ट है, थोड़ा स्पीड तो जाना पड़ेगा, एग्जाम है ना, अब थोड़े ना फर्स्ट टाइम पढ़ने वाला थोड़े ना टाइम है अभी कि हम फर्स्ट टाइम पढ़ेंगे। अरे प्रोमोटर्स होल्डिंग फ्री फ्लोट सब आएगा, टेंशन क्यों लेते हो, सब कुछ कराऊंगा मैं, थोड़े ना वो सब छोड़ूंगा, पूरा ही जाएंगे ना, सीरियली जाएंगे आराम से, क्या टेंशन है, सब कुछ करेंगे परफेक्ट एकदम अच्छे से। चलो टोटली क्लियर, सब कुछ परफेक्ट है। आ जाओ क्वेश्चन नंबर सिक्स पे। X Y Z limited is considering merger with ABC, यानी एक्स वाई जेड मर्ज करेगा ए बी के साथ, एबीसी के साथ। एक्स वाई जेड का शेयर्स दिया हुआ ट्वेंटी रुपीज करंटली ट्रेड करता है। अभी मेरे साथ साथ रिवाइज करो, एक्स वाई जेड का शेयर्स ट्वेंटी रुपीज में ट्रेड कर रहा है और इसके one lakh twenty sorry two lakh fifty thousand shares outstanding है और प्रॉफिट आफ्टर टैक्स भी बता दिया। तो आप देखिए एक्स वाई जेड का प्रॉफिट बता दिया फाइव लाख का, two lakh fifty thousand shares outstanding भी बता दिया, तो इससे ईपीएस आ गया टू रुपीज़ का, और इन्होंने प्राइस भी बता दिया। तो इस बार इन्होंने क्या क्या बताया, ईपीएस बताया और हमें प्राइस बताया, यानी ईपीएस निकाल लिया पैट और नंबर ऑफ शेयर्स से और इन्होंने प्राइस बता दिया। तो जैसे ईपीएस और पी रेशियो से प्राइस निकल के आता है, वैसे ईपीएस और प्राइस से पी रेशियो निकल के आ जाएगी, सिंपल। तो आप देखिए ईपीएस और प्राइस दिया हुआ है, पी रेशियो का मतलब ही क्या, प्राइस बाय अर्निंग। प्राइस यहाँ पर दिया हुआ कितना ट्वेंटी और अर्निंग दिया हुआ टू, तो इसे पी रेशियो टेन आ गया हमारा, ये रहा। यहाँ पर भी देखिए, यहाँ पर प्रॉफिट सेकंड आपका जो एबीसी है, एबीसी का one lakh twenty five thousand shares दिया हुआ है, मार्केट प्राइस बता दिया, प्रॉफिट बता दिया, तो प्रॉफिट और नंबर ऑफ शेयर से ईपीएस आ गया और प्राइस ही दिया, तो price by earning ten by one से हमने क्या किया, पी रेशियो निकाल लिया, बात खत्म यहाँ पर। तो पी रेशियो आप आराम से निकालोगे, प्राइस को डिवाइड कर दो ईपीएस से, पी रेशियो आ गया आपका, प्राइस बाय अर्निंग ही तो होता है पी रेशियो, है ना। तो इससे हमने पी रेशियो पूरा का पूरा, जो सुपर 200 क्वेश्चन बैंक की बात करूं उसके सारे क्वेश्चन हो जाएंगे यहाँ पर, टेंशन ना लो आप, है ना। अभी करने दो मुझे, कराने दो, सवाल ज्यादा पूछते हो, पढ़ाई कम करते हो आप लोग। तो देखिए पॉइंट नंबर वन में क्या पूछा, बोला प्री मर्जर ईपीएस बता दो और पी रेशियो बता दो, तो हमने तो बता ही दिया, ईपीएस भी बता दिया, पी रेशियो भी बता दिया हमने, बात खत्म यहाँ पर। फर्स्ट वाला पार्ट हो गया हमारा। फिर सेकंड वाले पार्ट में क्या पूछ रहे हैं, अगर बोल रहा है पी रेशियो एबीसी का 6.4 होता तो उसकी करंट मार्केट प्राइस क्या होती। बोला कि इसका पी रेशियो अगर 6.4 होता है एबीसी तो उसकी प्राइस क्या होती, ईपीएस इंटू पी रेशियो कितना होती प्राइस, 6.4 ही प्राइस होती। मतलब अगर एबीसी का पी रेशियो 6.4 होगा तो उसका प्राइस कितना होगा, वन इंटू सिक्स पॉइंट फोर, six point four होगा। फिर ऐसे सिचुएशन में एक्सचेंज रेशियो क्या होगा, तो हम बोलेंगे एक्सचेंज रेशियो क्या होगा, ये हमसे पूछना चाह रहा है। तो आप देखिए एक्सचेंज रेशियो अगर कुछ भी ना बोले तो प्राइस बेसिस में एक्सचेंज करोगे। तो आप देखिए प्राइस इनका कितना होगा, मतलब अगर पी रेशियो 6.4 होगा तो प्राइस भी इनका 6.4 होगा। तो वही मैंने निकाला यहाँ पर। अब एबीसी का पी रेशियो 6.4 होगा, ईपीएस 1 है तो प्राइस आ गया 6.4। अब इनका प्राइस है 6.4, हमारा 20 है, तो 6.4 डिवाइड बाय 20 से एक्सचेंज रेशियो आ गया 0.32।
Point three two exchange ratio का मतलब क्या है, उनके टोटल शेयर्स कितने, one lakh twenty five thousand shares है, तो one lakh twenty five thousand into point three two हम उनको कितना शेयर्स देंगे, फोर्टी थाउजेंड शेयर्स हम उनको इशू कर देंगे। तो अब इन्होंने ये भी पूछा कि पोस्ट मर्जर ईपीएस बताओ। सिंपल, टोटल प्रॉफिट कितना होगा दोनों का मिला के सिक्स लाख ट्वेंटी फाइव थाउजेंड, और नंबर ऑफ शेयर्स कितने हो गए हमारे टू लाख फिफ्टी थाउजेंड है, उनको हमने फोर्टी थाउजेंड शेयर्स दिया है, उनको हमने दिया है फोर्टी थाउजेंड शेयर्स, तो यानी two lakh ninety thousand shares होगा। तो आपका देखिए six lakh twenty five thousand divide by two lakh ninety thousand, EPS after merger आ गया टू पॉइंट वन सिक्स, बात खत्म। कितना सिंपल है, एकदम सिंपल है, मैं बता रहा हूँ। Point number three, what should be the exchange ratio if X Y Z limited pre merger and post merger EPS are to be the same. यानी बोला ईपीएस दोनों का सेम होना चाहिए। तो आप ईपीएस बेसिस में ये बोलना चाहता कि ईपीएस बेसिस में एक्सचेंज कर दो, क्योंकि ईपीएस तभी आपका सेम आएगा जब आप ईपीएस बेसिस में एक्सचेंज कर दोगे, तो ईपीएस में कोई फर्क नहीं आएगा। तो जब कभी भी आपको चाहिए कि प्राइस सेम हो तो प्राइस बेसिस में आप इशू कर दो, एक्सचेंज कर लो। जब आपको चाहिए कि ईपीएस सेम हो प्री और पोस्ट वाला, तो ईपीएस बेसिस में एक्सचेंज कर दो। तो यहाँ पर हम एक्सचेंज ऑफ शेयर्स करेंगे किसमें, ईपीएस के बेसिस में। तो ईपीएस हमारा कितना है, वन और टू, इनका वन है हमारा टू है, तो one by two exchange ratio होगा, यानी पॉइंट फाइव का एक्सचेंज रेशियो होगा। ये देखो पॉइंट फाइव का एक्सचेंज रेशियो होगा, और एक्सचेंज रेशियो पॉइंट फाइव हमने निकाल दिया। और इन्होंने क्या पूछा, इन्होंने एक्सचेंज रेशियो ही पूछा, तो एक्सचेंज रेशियो हम बता देंगे क्या पॉइंट फाइव है। पर मैंने फर्दर और बता दिया कि इनके पास one lakh twenty five thousand shares हैं, इंटू पॉइंट फाइव हम इनको इतना शेयर्स देंगे। पर आंसर तो हमारा यहीं खत्म होता है, point five shares for every one share held, हम उनको पॉइंट फाइव शेयर्स देंगे। बात खत्म, एकदम अच्छे से क्लियर हो गया है ना। तो ये तो हमारा ईपीएस आई गया टू पॉइंट वन सिक्स। कितने अच्छे बच्चे, कुछ कुछ बच्चे क्या करें कैलकुलेटर लेके बैठ रहे, साथ साथ कर रहे। आप भी थोड़ा समझदार ही दिखाओ है ना, सिर्फ सोचोगे आलसी की तरह लेटा लेटा देखो नहीं होगा, बैठो कहीं पर है ना, कुछ कॉपी कैलकुलेटर कुछ लो, मेरे साथ साथ पहले पहले करते जाओ, तब आपको आएगा मजा, तब फटाफट से होगा आपका। अभी एग्जाम टाइम में ऐसे ही करते हैं हम, फटाफट कैलकुलेटर लो और फटाफट सॉल्व करो। कितने सारे बच्चे कर भी रहे और मुझे आंसर भी बता रहे, वो होती है पढ़ाई अच्छे से। तो जो मन लगा के पढ़ेगा ना वो पास भी हो जाएगा, वो सीए भी बन जाएगा। जो आलसीपना करेगा वो सीए नहीं बनेगा। कि मेरा एक सिंपल सा मेरा मानना है कि हमारी दुनिया में कोई भी आलसी नहीं होता। जिस चीज़ में आपका इंटरेस्ट होता है वो आप भरपूर काम करते हो। मूवी दिखने में किसी किसी का इंटरेस्ट है वो पूरा दिन मूवी देख लेंगे, वहाँ तो आलसी नहीं होते। तो वही आपकी चॉइस होती है, जहाँ पर आपका इंटरेस्ट है वहाँ पर आप आलसी नहीं रहोगे। आप पढ़ाई में इंटरेस्ट हो आपका आलस चला जाएगा, तो आपको मजा भी आएगा पढ़ के। चलिए तो अब हम क्वेश्चन नंबर वन करते हैं। M K limited is considering acquiring, मुझे अपने आप से, मुझे अपने हिसाब से सारे क्वेश्चन कराने दो, सारे बड़े बड़े हैवी हैवी क्वेश्चन सारे करवा दूंगा एकदम अच्छे से, टेंशन बस मुझे कराने दो। M K limited is considering acquiring N N limited, following information is available.
देखो एम के और एन एन का अर्निंग दिया हुआ है, नंबर ऑफ शेयर्स दिया हुआ है, मार्केट वैल्यू दिया हुआ है। तो आप देखिए अर्निंग से अर्निंग और नंबर ऑफ शेयर्स को डिवाइड करूंगा तो मेरा ईपीएस आ जाएगा, है ना, ईपीएस आ जाएगा। मार्केट वैल्यू और नंबर ऑफ शेयर्स डिवाइड करूंगा मेरा प्राइस आ जाएगा, और उन दोनों से फिर मैं पी रेशियो भी निकाल सकता हूं। तो आप देखिए मैंने क्या किया, अर्निंग और नंबर ऑफ शेयर्स को डिवाइड किया, ईपीएस आ गया, प्राइस भी मैंने निकाल लिया, मार्केट वैल्यू, अच्छा प्राइस ही दिया हुआ है, सॉरी ये मार्केट वैल्यू प्राइस पर शेयर ही दिया हुआ है, गलती हो गई, प्राइस पर शेयर ही दिया हुआ है। तो आपका ईपीएस आपने निकाला, प्राइस पर शेयर आपको दिया हुआ है, उससे आप क्या निकालोगे, पी रेशियो निकालोगे। तो हमने दोनों का पी रेशियो निकाल लिया और मार्केट कैपिटलाइजेशन भी हमने बता दिया यहाँ पर। तो क्वेश्चन क्या पूछ रहे हैं, एक्सचेंज ऑफ इक्विटी शेयर्स होगा करंट मार्केट वैल्यू के हिसाब से, कोई सिनर्जी एडवांटेज अवेलेबल नहीं है। पूछा ईपीएस आफ्टर मर्जर बता दो, हम बता देंगे। तो हम क्या करेंगे, एक्सचेंज किसके बेसिस में होगा, प्राइस बेसिस में। उनका 160 हमारा 200, 160 डिवाइड बाय 200 यानी 0.8 का एक्सचेंज रेशियो होगा, यानी हम उनको शेयर्स कितना देंगे, 0.8, 3 लाख का 0.8, 2,40,000 हम उनको शेयर्स देंगे। तो टोटल शेयर्स कितना होगा, 12 लाख हमारा, उनको two lakh forty, fourteen lakh forty thousand shares होगा, और टोटल प्रॉफिट होगा 78 लाख, 78 लाख डिवाइड बाय 14,40,000 यानी ईपीएस आफ्टर मर्जर आ जाएगा 5.42, बस बात खत्म। 5.42 का ईपीएस आफ्टर मर्जर हमारा आ गया। इन्होंने ये पूछा पहला वाला पार्ट में। दूसरे वाले पार्ट में बोल रहे कि एक्सचेंज रेशियो बता दो कि एनएन लिमिटेड के शेयर होल्डर लॉस में ना रहे, मतलब ये कहना चाहते हैं, मतलब would not be at a loss, इनको बोलना चाहिए था in terms of EPS basis में बोल रही। तो आप ये लिख लो साइड में, ये इन्होंने लिखना चाहिए था इन टर्म्स ऑफ ईपीएस, यानी हम एक्सचेंज रेशियो इस प्रकार देंगे कि एनएन लिमिटेड का प्रॉफिट में कोई नुकसान ना हो, ईपीएस में कोई नुकसान ना हो, मतलब ईपीएस बेसिस में एक्सचेंज कर लो। तो आप क्या करोगे, ईपीएस बेसिस में एक्सचेंज करोगे, उनका 6 है हमारा 5 है, हम सिक्स बाई फाइव बोलेंगे, ऊपर तो टारगेट कंपनी का रखते हैं, नीचे एक्वायर का, तो सिक्स बाई फाइव कितना आएगा, 1.2 का एक्सचेंज रेशियो होगा। मैंने तो कुछ लंबा चौड़ा कर दिया पर जरूरत नहीं, आंसर आपका यहीं खत्म हो जाता, ठीक है। मैंने एक्चुअली क्लास में जब कराया था ना तो पूरे डिटेल में बात की थी इसके बारे में, अभी उतना समय नहीं, अभी डिटेल में हम बात करेंगे नहीं। तो हमारा आंसर देखो यहाँ खत्म होता है एक तो, और ये इसका कोई काम ही नहीं है, मैं ये डिस्कस ऐसे मैंने कराया था क्लास में, अभी इसका कोई काम नहीं, जो क्वेश्चन ने पूछा था वो मैंने बता दिया, फर्दर भी इसका कोई काम नहीं। पीडीएफ आपको दी हुई, आप चाहो तो इसको फर्दर एवालुएट कर सकते हो, पर अभी हम क्वेश्चन की जो जो डिमांड है वही बता रहे हैं। तो चलिए ये क्वेश्चन भी हमारा हो गया एकदम अच्छे से, एकदम सिंपल सा क्वेश्चन था हमारा, फटाफट से हो गया। अब चलिए ये वाला क्वेश्चन एकदम अच्छा क्वेश्चन है, ये मैं करवा देता हूँ, ठीक है। सिंपल क्वेश्चन है लेकिन अच्छा और सिंपल क्वेश्चन है, फटाफट हो जाएगा, 2 मिनट नहीं लगेगा। देखो ए लिमिटेड एक्वायर करना चाहता है टी लिमिटेड को, Swap ratio one is to two है, मतलब पॉइंट फाइव शेयर्स देगा। तो आप बताओ इनके one lakh eighty thousand shares हैं, टी को एक्वायर करेगा वन इज टू टू, यानी दो शेयर के बदले एक शेयर देगा, तो वन लाख एटी थाउजेंड के बदले कितना देगा, नाइन्टी थाउजेंड शेयर देगा, बात खत्म। तो इनको आधा शेयर दिया जाएगा, नाइन्टी थाउजेंड शेयर दिया जाएगा। अब हमसे पूछा गया कि नंबर ऑफ शेयर्स कितना दिया जाएगा बता दो, बता देंगे नाइन्टी थाउजेंड शेयर दिया जाएगा। ईपीएस आफ्टर एक्विजिशन यानी ईपीएस आफ्टर मर्जर पूछ रहा है, आफ्टर मर्जर प्रॉफिट कितना होगा, eighteen lakh plus three lakh sixty thousand, twenty one lakh sixty thousand profit होगा और नंबर ऑफ शेयर्स रहेगा सिक्स लाख नाइन्टी थाउजेंड, आ जाएगा ईपीएस आफ्टर मर्जर, बात खत्म। अब बोल रहे हैं कि देखो ईपीएस आफ्टर मर्जर आएगा कितना, थ्री पॉइंट वन थ्री आ गया हमारा, दोनों का प्रॉफिट और six lakh plus ninety thousand, three point one three आ गया। अब एक बात बोलूं, यहाँ पर ये क्या पूछना चाह रहा है, ये ध्यान देना एकदम। ये बोलना चाह रहा है कि टी लिमिटेड का इक्विवेलेंट अर्निंग कितना होगा। तो देखो ईपीएस आफ्टर मर्जर भले ही थ्री पॉइंट वन थ्री है, लेकिन टी लिमिटेड को तो एक शेयर के बदले कितना मिला है, पॉइंट फाइव ही तो मिला है, तो उनको इक्विवेलेंट अर्निंग कितना होगा, थ्री पॉइंट वन थ्री भले ही आपका एक शेयर का ईपीएस है, पर उनको थोड़े ना एक शेयर उनके पास है, टी लिमिटेड के पास तो पॉइंट फाइव शेयर है फॉर एवरी वन शेयर, तो इनका आएगा वन पॉइंट कितना सिक्स फाइव समथिंग आ रहा है कि वन पॉइंट फाइव सिक्स फाइव आएगा, ये इनका इक्विवेलेंट अर्निंग होगा, यानी आधा। समझ में आया। अब देखो what is the expected price अगर पी मल्टीपल अनचेंज होगा, तो ईपीएस हमारा थ्री पॉइंट वन थ्री है और पी रेशियो दिया हुआ टेन, तो थर्टी वन पॉइंट थ्री होगा प्राइस, बस बात खत्म। यही नहीं क्वेश्चन में यार, ऐसे क्वेश्चन एग्जाम में पूछते हैं। मार्केट वैल्यू पूछा हमारा, तो हमने जो प्राइस निकाला उसको नंबर ऑफ शेयर से डिवाइड मल्टीप्लाई कर देंगे, दोनों का मिला के सिक्स लाख नाइन्टी थाउजेंड है, तो आप देखिए थर्टी वन पॉइंट थ्री को सिक्स लाख नाइन्टी थाउजेंड से मल्टीप्लाई करेंगे, मार्केट वैल्यू आ गया। क्या है इस क्वेश्चन में, कुछ दम था बोलो, है ना। ईपीएस निकाला, उसको पी रेशियो से मल्टीप्लाई करके प्राइस निकाला, प्राइस को फिर बाद में number of shares after merger वाले सिक्स लाख और नाइन्टी थाउजेंड उसे हमने मल्टीप्लाई किया, हमारा मार्केट वैल्यू आ गया। कितना सिंपल, कितना आसान था। ये क्वेश्चन भी बहुत सिंपल लगेगा, लेकिन एक एक बार करवा देता हूं मैं आप लोग को। चलो कम क्वेश्चन नंबर सेवन ये हमारे क्वेश्चन बैंक में अभी तक सब कुछ परफेक्ट चल रहा है। चलिए, company X is contemplating the purchase of company Y. Company X का थ्री लाख शेयर्स है और मार्केट प्राइस कितना दिया हुआ है, थर्टी रुपीज दिया हुआ है। कंपनी वाई का टू लाख शेयर्स है, मार्केट प्राइस दिया हुआ है ट्वेंटी रुपीज। ईपीएस भी बता दिया इन्होंने, तो आप देखो ईपीएस बता दिया, प्राइस बता दिया इन्होंने, तो पी रेशियो आ जाएगा हमारा। तो आप देखिए ईपीएस इन्होंने बताया, प्राइस बताया, हमने पी रेशियो निकाल लिया, है ना, और टोटल प्रॉफिट मैंने निकाला, पर नहीं निकालने से भी चलेगा। तो आपने ये तो समझ लिया, प्राइस आपने निकाल लिया, पी रेशियो निकाल लिया, मतलब यानी प्राइस दिया हुआ है देखो थर्टी और ईपीएस दिया हुआ है four, price by earning P ratio हमने निकाल लिया दोनों। क्वेश्चन क्या पूछना चाहिए, क्वेश्चन बोलना चाह रहा है कि management of both the companies are discussing two alternative proposal for exchange of shares. Share exchange करने का दो प्रपोजल, हम दोनों प्रपोजल वन बाय वन करेंगे। बोला पहला प्रपोजल तो ये कि in proportion to the relative earning, earning के हिसाब से एक्सचेंज कर दो। तो अर्निंग उनकी टू पॉइंट टू फाइव है, हमारी फोर है, तो two point two five divide by four के हिसाब से पॉइंट फाइव सिक्स टू फाइव का एक्सचेंज रेशियो होगा। यानी हम एक शेयर के बदले पॉइंट फाइव सिक्स टू फाइव देंगे। उनके कितने शेयर है टोटल, उनके टोटल टू लाख शेयर्स हैं।
ये देखो तो point five six two five into two lakh कर देंगे तो इतना आ जाएगा, हम इतना शेयर्स उनको देंगे। अब फ्यूचर में दोनों का मिला के प्रॉफिट कितना होगा, ये देखो प्रॉफिट इसलिए निकाला था, number of shares into EPS, दोनों का मिला के प्रॉफिट कितना होगा, सिक्सटीन लाख फिफ्टी थाउजेंड होगा, और नंबर ऑफ शेयर्स कितना होगा, हमारा थ्री लाख है, उनको हमने टू लाख के बदले कितना दिया, one one two five double zero दिया था, तो कितना आएगा, four one two five double zero आएगा। तो इससे हमने ईपीएस आफ्टर मर्जर निकाल लिया, ईपीएस आफ्टर मर्जर फोर आया हमारा। अब इंपैक्ट ऑन ईपीएस भी अगर हम निकालें, क्वेश्चन ने बोला है टेंशन की कोई बात नहीं है। आप देखो क्वेश्चन ने क्या पूछा, सबसे पहले बोला ईपीएस आफ्टर मर्जर निकालो, हमने निकाल दिया, और बोला इंपैक्ट ऑफ ईपीएस भी बताओ दोनों ऑल्टरनेटिव में। तो आप देखिए इंपैक्ट ऑन ईपीएस में हम क्या बोलेंगे, पहले ईपीएस था फोर और two point two five, four और टू पॉइंट टू फाइव, बाद में ईपीएस फोर हो गया मर्जर के बाद, तो इसका तो फोर ही रहेगा, पर इसको तो point five six two five share मिला, तो four into point five six two five यानी टू पॉइंट टू फाइव भी हो रहा है, दोनों में नील आएगा, आएगा ये तो क्यों, क्योंकि हमने ईपीएस के बेसिस में अगर हम एक्सचेंज करेंगे तो इंपैक्ट तो ईपीएस में नील ही आएगा, क्या कुछ नहीं आएगा आपका। तो वही बोला जा रहा है नो इंपैक्ट ऑन ईपीएस अगर शेयर्स आप एक्सचेंज करोगे ईपीएस के रिलेटिव में, तो ये आपका ईपीएस में कोई इंपैक्ट नहीं पड़ेगा। अब प्रपोजल टू में क्या बोल रही है कि पॉइंट फाइव शेयर दे दूँ एक शेयर के बदले, तो उनके एक शेयर, उनके टोटल शेयर टू लाख है, तो टू लाख के बदले हम कितना देंगे, वन लाख शेयर देंगे। तो यानी फ्यूचर में टोटल प्रॉफिट तो होगा कितना, दोनों का मिला के सिक्सटीन लाख फिफ्टी थाउजेंड, और नंबर ऑफ शेयर्स रहेगा three lakh plus one lakh four lakh, तो sixteen lakh fifty thousand divide by four lakh करेंगे अगर हम प्रपोजल टू में, तो आप देखिए आपका ईपीएस आ गया फोर पॉइंट वन। पहला वाला ईपीएस आफ्टर मर्जर निकाल लिया। अब इंपैक्ट अगर हम बताएंगे, पहले फोर और टू पॉइंट टू फाइव था, अब आफ्टर मर्जर four point one two five रहेगा इसका, और इनको फोर पॉइंट वन टू फाइव का पॉइंट फाइव ही मिलेगा। इनके पास तो एक शेयर के बदले पॉइंट फाइव है, तो इनको इतना मिलेगा। तो यहाँ पर हमारा फ़ायदा हुआ और इनका नुकसान हुआ, और हमने हमारे नंबर ऑफ शेयर से किया तो हमारा फ़ायदा इतना आया, और इनके ओरिजिनल शेयर से मल्टीप्लाई किया तो इनका नुकसान इतना है। मैंने कहा था ना ईपीएस के मामले में जितना हमारा फ़ायदा होगा उनका उतना पास वाले का नुकसान होगा, क्योंकि कमाई तो उतनी हो रही है, कमाई तो बढ़ नहीं रही है, कमाई तो हमने टोटल वही ली है जो दोनों का मिला के कमाई सिक्सटीन लाख फिफ्टी थाउजेंड, कमाई में तो हमने चेंज किया नहीं है, इसी वजह से ईपीएस का फायदा घाटा में चेंज नहीं होगा। अब या तो दोनों का कोई फायदा नहीं होगा या फिर एक का फायदा होगा तो दूसरे का घाटा होगा, पर प्राइस में फायदा हो सकता है due to P ratio, P ratio की वजह से प्राइस में फायदा हो सकता है। तो अब देखिए यहाँ पर आप हमने लिख लिया पॉइंट वन टू फाइव इसका इंक्रीज हो रहा है ईपीएस और इसका डिक्रीज हो रहा है पॉइंट वन एट सेवन फाइव का। चलिए ये अब भी समझ में आया। तो अब हम करेंगे अच्छे अच्छे क्वेश्चन। क्वेश्चन नंबर 23 में आपको कराऊंगा, अच्छा क्वेश्चन है, उससे भी बढ़िया क्वेश्चन पता है कौन सा है, क्वेश्चन नंबर 26। तो 23 और 26 दोनों क्वेश्चन अभी मैं आपको कराऊंगा, और हमारी स्पीड मेरे ख्याल से बहुत सही है, अभी तक एक घंटा भी नहीं हुआ, 35 मिनट हमने, पैंतीस मिनट नहीं 45 मिनट के आसपास हमने पढ़ा है और हमने अच्छा खासा कवर करके अभी हम बड़े क्वेश्चन में भी आ गए। तो चलिए अभी क्वेश्चन नंबर 23 मैं आपको करवाता हूँ। क्वेश्चन नंबर 23 में क्या बोला, The following information is provided relating to the acquiring company Efficient Limited and the target company Healthy Limited. Efficient Limited और Healthy Limited दोनों का इंफॉर्मेशन दिया हुआ है, जिसमें नंबर ऑफ शेयर्स बता दिया दोनों का।
मार्केट कैपिटलाइजेशन बता दिया तो उससे प्राइस आ जाएगा। Market cap divide by number of shares करोगे तो क्या आएगा, प्राइस आ जाएगा। फिर पी रेशियो से प्राइस को डिवाइड कर देंगे तो ईपीएस आ जाएगा। तो ईपीएस और पी रेशियो से प्राइस आता है, वैसे प्राइस और पी रेशियो से ईपीएस आ जाएगा हमारा। हमने ईपीएस भी निकाल लिया। इसके अलावा इन्होंने हमें रिजर्व एंड सरप्लस दिया हुआ है, प्रोमोटर्स होल्डिंग आ गया हमारा। प्रोमोटर्स होल्डिंग का मतलब क्या पता है, जो आपके फ्री फ्लोट नहीं है, जो पब्लिक में फ्लोट नहीं कर रहे। तो मान लीजिए टोटल टेन लाख शेयर्स है, तो जो मैं जिसने कंपनी फॉर्म की है प्रोमोटर, उन्होंने क्या किया, लिस्टिंग करवाया कंपनी को, लेकिन कंपनी को लिस्टिंग करा के सिक्सटी परसेंट शेयर्स अपने पास रख लिया, फोर्टी परसेंट ही पब्लिक में फ्लोट कर रहे। तो जो पब्लिक में फ्लोट करते हैं वो फ्री है, पब्लिक में रोटेट हो रहे हैं, वो फ्री फ्लोट है, और बाकी इन्होंने दबा के रखे अपने पास, वो रिलीज ही नहीं कर रही है, है ना, उसे हम कहते हैं प्रोमोटर्स होल्डिंग। तो यहाँ पर अब देखिए प्रोमोटर्स होल्डिंग बता दिया, यानी टेन लाख शेयर्स में से four point seven five lakh shares तो प्रोमोटर्स के पास पड़ा हुआ है, यानी बाकी का five point two shares free float है। यहाँ पर भी सेवन पॉइंट फाइव लाख में से फाइव लाख शेयर्स तो प्रोमोटर्स के पास पड़ा हुआ है, यानी two point five lakh shares free float है आपके। बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स ने क्या सोचा है कि वो फेयर डील देना चाहते हैं शेयर होल्डर को, और इसलिए जो स्वैप रेशियो होगा, देखो स्वैप रेशियो किस बेसिस में होगा पता है, earning, book value, market price, इन तीनों के बेसिस में, तीनों में वेट लगा दो फिर, यानी आपको एक्सचेंज रेशियो तीन बार निकालना है। ईपीएस बेसिस में निकालोगे, प्राइस बेसिस में निकालोगे, बुक वैल्यू बेसिस में निकालोगे। मैंने कहा ही था ईपीएस तो निकल जाएगा आपका, प्राइस कैसे निकल जाएगा, market cap by number of share से प्राइस निकल जाएगा। प्राइस और पी रेशियो को डिवाइड कर दोगे, price divide by P ratio, तो आपका ईपीएस आ जाएगा, है ना, ईपीएस आ गया हमारा। तो ईपीएस बेसिस निकल जाएगा, मार्केट प्राइस बेसिस निकल जाएगा। मैंने निकाला भी देखिए, प्राइस पर शेयर निकाल लिया, पी रेशियो से डिवाइड किया, मेरा ईपीएस निकल गया, है ना। और मैंने टोटल प्रॉफिट भी बता दिया क्योंकि बाद में काम आएगा हमारे। आप भी क्या करना, EPS into number of share से टोटल प्रॉफिट निकाल लेना, क्योंकि बाद में ईपीएस आफ्टर मर्जर निकालने में काम आएगा। अब आगे देखो बुक वैल्यू भी बोल रहा है। बुक वैल्यू क्या होता है पता है, तो नेट एसेट वैल्यू होता है। जो हमारे बुक में बैलेंस शीट वैल्यू जो होता है उसे बुक वैल्यू कहा जाता है। यानी बैलेंस शीट में शेयर कैपिटल और रिजर्व एंड सरप्लस मिला के तो बुक वैल्यू होता है। All asset minus liability net asset, वही बुक वैल्यू है। नेट एसेट क्या होता है, share capital plus reserve and surplus. तो शेयर कैपिटल कितना होगा देखो, टेन लाख शेयर्स है ऑफ रुपीज टेन ईच, यानी हंड्रेड लाख का क्या हो गया, हंड्रेड लाख का शेयर कैपिटल है plus reserve and surplus three hundred lakh का है, यानी फोर हंड्रेड लाख का बुक वैल्यू हो गया। और उधर कितना है, इधर seven point five into ten seventy five lakh का शेयर कैपिटल है, रिजर्व है वन सिक्सटी फाइव लाख का, यानी इधर कितना हो गया, टू फोर्टी लाख हो गया। टू फोर हंड्रेड लाख और टू फोर्टी लाख का बुक वैल्यू है। इसी को नंबर ऑफ शेयर से डिवाइड कर दो आप, बुक वैल्यू पर शेयर आ गया। तो आप देखिए फोर हंड्रेड टू फोर्टी हमारा आया था, ये रहा, divide by number of shares मैंने कर दिया तो मेरा बुक वैल्यू पर शेयर आ गया। कितना सिंपल है। अब मैंने मुझे पता चल चुका, अब मैं क्या करूंगा, वन बाय वन करूंगा एक्सचेंज रेशियो। अगर आप प्राइस बेसिस में एक्सचेंज करोगे तो क्या करोगे, उनका हंड्रेड है हमारा फिफ्टी है, तो हंड्रेड डिवाइड बाय फिफ्टी से एक्सचेंज रेशियो आएगा टू।
ये देखो टू आया। फिर हम अगर बात करें ईपीएस बेसिस में, उनका ट्वेंटी है हमारा फाइव है, तो twenty by five, twenty five five से आ जाएगा कितना फोर एक्सचेंज रेशियो। और फिर अगर बुक वैल्यू बेसिस में करें, उनका थर्टी टू हमारा फोर्टी है, thirty two divide by forty कितना आएगा पॉइंट एट। तो ये देखो तीन अलग अलग एक्सचेंज रेशियो हमारा आ गया। अब इसमें क्या करेंगे, वेट्स लगा देंगे। देखो अर्निंग में बोला फोर्टी परसेंट लगाने, फिर बुक वैल्यू में ट्वेंटी फाइव परसेंट, मार्केट प्राइस में थर्टी फाइव। मार्केट प्राइस पहले लिया, मार्केट प्राइस में थर्टी फाइव परसेंट लगा दिया। फिर ईपीएस में कितना लगाओगे, ईपीएस में फोर्टी परसेंट और बुक वैल्यू में ट्वेंटी फाइव परसेंट। ईपीएस में फोर्टी, बुक वैल्यू में ट्वेंटी फाइव परसेंट। इस प्रकार से हमने क्या किया, एक्सचेंज रेशियो निकाला, टू पॉइंट फाइव देना चाहिए, यानी तीनों का एवरेज क्या क्या वेट देना बता दिया। अगर वेट लिखा हुआ नहीं रहता तो सिंपल एवरेज कर, तीनों को टोटल डिवाइड बाय थ्री कर देते हैं, six point eight divide by three कर देते हैं हम। तो ये देखिए टू पॉइंट फाइव का एक्सचेंज रेशियो आ गया हमारा, मतलब उनको उनके एक शेयर के बदले टू पॉइंट फाइव शेयर्स देंगे। उनके टोटल शेयर्स कितने हैं, सेवन पॉइंट फाइव, तो बताइए कितना देंगे इनको, ten fourteen twenty one twenty two point five lakh shares देंगे, नहीं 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 टू पॉइंट फाइव देंगे ना, seven point five into two point five, seven five fourteen और सेवनटीन पॉइंट सेवन फाइव लाख होगा क्या, seventeen point seven five, eighteen point seven five होता है क्या, यस, सेवन पॉइंट फाइव तो फिफ्टीन होगा ना, yes, eighteen point seven five lakh shares, यानी eighteen point seven five lakh shares हम टोटल उसको इशू करेंगे। तो अब ईपीएस आफ्टर मर्जर बताने में लेट मत करो, क्या करेंगे, टोटल प्रॉफिट दोनों का कितना है, फिफ्टी लाख और वन फिफ्टी लाख, कैसे है, EPS into number of shares, total profit two hundred lakh है, नंबर ऑफ शेयर्स कितना होगा टेन लाख, हमारा वही का वही रहेगा, इनको eighteen point seven five lakh shares दिया, यानी twenty eight point seven five lakh shares होगा, total profit two hundred lakh, two hundred divide by twenty eight point seven five यानी कितना आ जाएगा सिक्स पॉइंट नाइन फाइव सिक्स। और इसी में एक्वायर का पी रेशियो लगा दूं, कितना एक्वायर का पी रेशियो टेन, तो प्राइस आ जाएगा आफ्टर मर्जर। ये देखो प्राइस आफ्टर मर्जर आ गया, बात खत्म। और प्राइस आफ्टर मर्जर जो है इसी में हम नंबर ऑफ शेयर्स मल्टीप्लाई कर दे तो मार्केट कैप आ जाएगा। प्राइस एक शेयर का दाम sixty nine point five six है, पूरी मर्ज कंपनी के टोटल शेयर से ten plus eighteen point seven five, twenty eight point seven five, इससे मार्केट कैपिटलाइजेशन भी आ गया। तो क्वेश्चन अब हम देखते हैं क्या पूछ रहे हैं। क्वेश्चन है स्वैप रेशियो पूछा, हमने बता दिया, स्वैप रेशियो हमने बताई दी यहाँ पर, ये रहा टू पॉइंट फाइव। इसके अलावा क्वेश्चन है हमसे ये भी पूछा है प्रोमोटर्स होल्डिंग की परसेंटेज बता दो, ये भी आप आराम से बता पाओगे, कैसे पता है, फोर पॉइंट सेवन फाइव तो फोर पॉइंट सेवन फाइव ही रहेगा इनका। अब इनका फाइव नहीं रहेगा क्योंकि इनको एक शेयर के बदले टू पॉइंट फाइव दिया तो इनके पास ट्वेल्व पॉइंट फाइव लाख शेयर्स रहेगा, क्योंकि इनको हमने eighteen point seven five lakh shares दिया है ना, तो फाइव लाख टेन लाख के बदले सॉरी 7.5 लाख के बदले 18.75 लाख शेयर्स दिया गया। तो इनके पास 5 लाख के बदले कितना रहेगा, 12.5 लाख शेयर्स। तो दोनों का मिला के कितना हो रहा है, 16 17.25 लाख शेयर्स हो रहा है। यानी प्रोमोटर्स के पास 17.5 लाख शेयर्स रहेगा। तो आप परसेंटेज बताओगे कैसे, 17.25 लाख शेयर्स प्रोमोटर्स के पास रहेगा, टोटल शेयर्स है 28.75 लाख इंटू 100 करोगे प्रोमोटर्स होल्डिंग आ जाएगी हमारी। ईपीएस आफ्टर मर्जर हमने निकाला ही है, market price after merger, market capitalisation हमने निकाला ही है। अब फ्री फ्लोट पूछ रही है, तो फ्री फ्लोट कितना है देखो 17.25 लाख तो इन लोग ही खा के बैठे हैं 28.75 से, तो बचा कितना है फ्री फ्लोट वाले के पास, बचा कितना है, टोटल 28.75 लाख शेयर्स है, उसमें से तो 17.25 लाख तो इन लोग खा के बैठे प्रमोटर, इधर 4.75 इधर 5 इंटू 2.5, इनको एक शेयर के बदले 2.5 दिया था हमने, तो बचा कितना 11.5 है ना, 11.5 लाख शेयर्स इनके पास बचा हुआ है। तो ये 11.5 लाख शेयर जो इनके पास बचा हुआ है, एक शेयर का दाम कितना, उससे मल्टीप्लाई करो फ्री फ्लोट आ जाएगा। टोटल एक शेयर आपका दाम कितना निकाला था हमने, 69.56 आ गया हमारा। तो वही देखिए आपका यहाँ पर मैंने कैसे किया, देख लो आप यहाँ पर आप देखो मार्केट कैपिटलाइजेशन मैंने निकाला है और मैंने बोला फ्री फ्लोट कितने 11.5 है, कि 28.75 में से 17.25 तो उन लोग लेके बैठे हुए, इतना का नंबर ऑफ शेयर से मल्टीप्लाई किया फ्री। तो क्वेश्चन कुछ नहीं, सिंपल क्वेश्चन है, ये प्रैक्टिस करने की जरूरत नहीं है। नेक्स्ट वाला जो क्वेश्चन रहेगा ये वाला आप जरूर से प्रैक्टिस कीजिएगा, इसको आप एलडीआर में रखिए। ये पहला एलडीआर है हमारे आज की क्लास का, तो ये एलडीआर में रखोगे क्वेश्चन नंबर 26, और इसको हम आराम से समय देके, थोड़ा सा समय देके हम अच्छे से कर लेंगे क्वेश्चन। चलिए हम स्टार्ट कर लेते हैं, मैं थोड़ा सा पानी पी लेता हूँ। चलो क्वेश्चन नंबर 26 करते हैं। The following information relating to the acquiring company Abhiman limited and the target company Abhishek limited. और बोल भी दे उन्होंने कि ट्राइडेंट लिमिटेड जो है ना वो दोनों कंपनी को प्रमोट करता है, दोनों कंपनी का मालिक समझो ट्राइडेंट। प्रोमोटर की होल्डिंग कितनी है, अभिमान में 50% है और अभिषेक में 60% है। यानी यहाँ पर प्रोमोटर की 50% है तो फ्री, फ्री फ्लोट भी 50% होगा और इधर 40% फ्री फ्लोट होगा। शेयर कैपिटल और रिजर्व एंड सरप्लस से क्या आएगा, बुक वैल्यू आएगा। तो मुझे बता दो बुक वैल्यू कितनी आ जाएगी, 1000 लाख। इस बार शेयर कैपिटल दिया हुआ है, नंबर ऑफ शेयर्स नहीं दिया हुआ है, इधर आ जाएगा 600 बुक वैल्यू। और नंबर ऑफ शेयर्स कितना होगा, यहाँ पर इन्होंने फेस वैल्यू बताया नहीं कहीं पर, अच्छा बताया क्या, यस पेड अप वैल्यू बताया, इधर 100 बताया देखो, इधर 10 बताया, देखो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, फेस वैल्यू उन्होंने बता दिया दोनों जगह पे, ये ध्यान देना नहीं तो गड़बड़ हो जाएगा। तो आप मुझे बताइए शेयर कैपिटल कितना है, 100, 200 लाख का 100 फेस वैल्यू हो गया तो 2 लाख शेयर्स होगा, यानी 2 लाख शेयर्स है किसका, अभिमान का two lakh into hundred two hundred lakh, और इधर हंड्रेड लाख है, टेन का फेस वैल्यू है, उधर उनके पास टेन लाख शेयर। तो शेयर्स हमने निकाल दिया टू लाख और टेन लाख शेयर्स हमने निकाल लिया यहाँ पर। अब यहाँ पर आप देखिए, अब देखो यहाँ पर क्या दिया हुआ है, पी रेशियो दिया हुआ है हमें, है ना, पी रेशियो हमें दिया हुआ है, फ्री फ्लोट मार्केट कैपिटलाइजेशन दिया हुआ है। तो अब हमने हमें कुछ अलग डेटा दिया। अब बताओ free float market capitalisation four hundred lakh है, तो टोटल मार्केट कैप कितना होगा? फ्री फ्लोट कितने, फिफ्टी परसेंट है, तो four hundred lakh equal fifty percent हुआ, तो टोटल मार्केट कैपिटलाइजेशन कितना हुआ, एट हंड्रेड लाख हुआ, eight hundred lakh, eight hundred lakh market capitalisation हुआ। वही अगर इधर हम बात करें, इधर आप देखो, इधर one twenty eight lakh free float capitalisation और one twenty eight lakh forty percent है, one twenty eight divide by forty percent कर दो, मार्केट कैप थ्री ट्वेंटी लाख आ जाएगा। इधर थ्री ट्वेंटी लाख का मार्केट कैप आ गया। अब आप सोचो मार्केट कैपिटलाइजेशन को नंबर ऑफ शेयर शेयर से डिवाइड कर देंगे, प्राइस आ जाएगा, और प्राइस और पी रेशियो को डिवाइड करेंगे ईपीएस आएगा हमारा। तो वही चीज हमने यहाँ पर निकाला। देखो बुक वैल्यू से तो हमने नंबर ऑफ शेयर से डिवाइड करके बुक वैल्यू पर शेयर निकाल लिया। फ्री फ्लोट मार्केट कैप दिया हुआ था जिससे मैंने टोटल मार्केट कैप निकाला। टोटल मार्केट कैप को नंबर ऑफ शेयर से डिवाइड करते मार्केट प्राइस आ गया, फिर पी रेशियो से डिवाइड किया तो ईपीएस आ गया हमारा, और फिर EPS into number of share से टोटल प्रॉफिट अपने आप ही आएगा। ये क्रोनोलॉजी में टेंशन की कोई बात ही नहीं है, बस डेटा को तोड़ो अपने आप आएगा। अब एक्सचेंज रेशियो ये बोल रहे हैं, what is the swap ratio, और इन्होंने बोल दिया तीन तरीके से निकलेगा, book value, EPS, market price. तो बुक वैल्यू हमारा है ही, ये देखो सिक्सटी बाई फाइव हंड्रेड कर देंगे बुक वैल्यू में, मार्केट प्राइस में थर्टी टू बाई फोर हंड्रेड कर देंगे और ईपीएस में एट बाई फोर्टी कर देंगे। हंड्रेड पर शेयर में, सारा पर शेयर में। अब बुक वैल्यू को मत कर देना, बुक वैल्यू पर शेयर करेंगे, मार्केट प्राइस पर शेयर से एक्सचेंज रेशियो, इससे भी पर शेयर से करेंगे। तो इस प्रकार आपका सिक्सटी बाई फाइव हंड्रेड आएगा। ये देखो बुक वैल्यू वाला, मार्केट प्राइस वाला थर्टी टू बाई फोर हंड्रेड आएगा क्या? यस, मार्केट प्राइस वाला thirty two by four hundred, EPS वाला एट बाई फोर्टी आएगा। इससे हमारा स्वैप रेशियो तीनों के आगे, और ये तीनों के जो स्वैप रेशियो है इसमें वेट लगा दिया, एक्सचेंज रेशियो हमारा है point one five. Point one five का मतलब है कि उनके पास जितने शेयर्स, उनके पास कितने टेन लाख शेयर्स है, तो बताओ उनको कितना देंगे हम? अगर उनके पास टेन लाख शेयर्स है तो इनको वन पॉइंट फाइव लाख देंगे। कैसे? क्योंकि पॉइंट वन फाइव शेयर्स देंगे फॉर एवरी वन शेयर, तो टेन लाख के बदले वन पॉइंट फाइव लाख शेयर आएगा। मतलब फ्यूचर में टोटल शेयर्स रहेंगे two lakh plus one point five, three point five lakh shares रहेंगे फ्यूचर में, और फ्यूचर में टोटल प्रॉफिट कितना होगा, एट्टी लाख और एट्टी लाख। कैसे निकाला? EPS into number of shares, eighty lakh eighty lakh, यानी one sixty lakh after merger, number of shares after merger three point five lakh है, इससे ईपीएस आफ्टर मर्जर आ जाएगा। One sixty lakh divide by three point five lakh यानी फोर्टी फाइव पॉइंट सेवन वन का ईपीएस आ जाएगा। उसमें एक्वायरर का पी रेशियो लगा दो टेन, तो price per share after merger आ गया हमारा। देखिए price per share after merger हमारा आ गया, बात खत्म। अब क्वेश्चन हमसे क्या पूछ रहा है, price per share after merger निकाल दिया। क्वेश्चन हमसे पूछ रहा है स्वैप रेशियो बताओ, बता दिया हमने। क्वेश्चन ने पूछा बुक वैल्यू बताओ, ईपीएस और प्राइस बताओ। तो प्राइस और ईपीएस तो हमने आफ्टर एक्विजिशन बता दिया, बुक वैल्यू आफ्टर एक्विजिशन बताना बाकी है। तो मेरी बात ध्यान से सुनो, बुक वैल्यू आफ्टर एक्विजिशन यही रहती है। कैसे बता दूं कि देखिए पहले हमारे नेट एसेट्स थाउजेंड लाख के, उनके नेट एसेट सिक्स हंड्रेड लाख के, तो फ्यूचर में जब हम उनको एक्वायर कर लेंगे तो उनके नेट एसेट्स सारे हमारे पास आ जाएंगे। तो thousand plus six hundred sixteen hundred lakh हुआ। हाँ, अगर मार्केट वैल्यू में कुछ फेयर वैल्यू चेंज हुआ तो अलग बात है, अदरवाइज आपका बुक वैल्यू जो है, और बुक वैल्यू में तो मार्केट वैल्यू का काम भी नहीं है, बुक वैल्यू में तो जो बुक की वैल्यू है वही हम लेंगे। तो सीधा बुक वैल्यू पर शेयर के मामले में आप आफ्टर मर्जर में क्या करोगे, दोनों का नेट एसेट्स को प्लस कर दो, तो दोनों का नेट एसेट्स मिला के सिक्सटीन हंड्रेड लैक्स होगा। Sixteen hundred lakhs divide by three point five lakh कर दोगे, आपका बुक वैल्यू पर शेयर आ जाएगा। Sixteen hundred lakhs divide by three point five lakh करोगे, आपका बुक वैल्यू पर शेयर आ जाएगा। या फिर आप इस तरीके से भी समझ सकते हो कि देखिए हम क्या कर रहे हैं, हमारा तो अपना बुक वैल्यू में कोई चेंज होगा नहीं, टू हंड्रेड और एट हंड्रेड थाउजेंड रहेगा। उनका हमने सिक्स हंड्रेड लाख का नेट एसेट एक्वायर किया है और उनको हमने वन पॉइंट फाइव लाख शेयर्स दिए हंड्रेड ईच का, यानी हमने उनको वन फिफ्टी लाख का शेयर्स इशू किया। तो आप ये समझो वन पॉइंट फाइव लाख का शेयर्स हमने इशू किया है, यानी वन फिफ्टी लाख का शेयर्स दिया, बाकी का बचा हुआ फोर फिफ्टी लाख कैपिटल रिजर्व होगा हमारा। तो इस प्रकार भी आप समझ सकते हो। देखिए यहाँ पर आप मैंने करवाया है, देखो मैं क्या कहना चाहता हूँ, बैलेंस्ड अप्रोच से समझा रहा हूँ। मेरे नेट एसेट थाउजेंड लाख के थे, उनके सिक्स हंड्रेड लाख के थे, टोटल सिक्सटीन हंड्रेड लाख का नेट एसेट। तो मेरा अपना शेयर कैपिटल और रिजर्व तो मैं लिख ही लेता हूँ, जैसे एफ आर में भी मैं पढ़ाता हूँ। मेरा थाउजेंड लाख की आ गया, मैंने उनको सिक्स हंड्रेड लाख कैसे दिया, मैंने उनको पीसी दिया सिर्फ one point five lakh shares of rupees hundred each, one fifty lakh का मैंने शेयर्स इशू किया, बाकी का बचा हुआ capital reserve reserve and surplus में चला जाएगा। तो यानी आफ्टर मर्जर शेयर कैपिटल हमारा थ्री फिफ्टी लाख होगा, मेरा टू हंड्रेड उनको वन फिफ्टी लाख दिया, थ्री फिफ्टी होगा, और रिजर्व एंड सरप्लस ट्वेल्व फिफ्टी होगा। लेकिन दोनों मिला के देख लो, वही जो पहले सिक्सटीन हंड्रेड था वही हो रहा है। तो सिक्सटीन लाख का बुक वैल्यू होगा, divide by number of share करोगे, बुक वैल्यू पर शेयर आ गया आपका। तो अब आप बताइए आपने क्या प्रोमोटर से रिवाइज होल्डिंग, नहीं रुक जाओ, ये तो हमने निकाला ही नहीं है, स्वैप रेशियो निकाल लिया, EPS, P ratio, market price और बुक वैल्यू भी पर शेयर हमने निकाल लिया, बात खत्म यहाँ पर आफ्टर मर्जर का। अब पॉइंट नंबर सी में क्या बोल रहा है कि प्रोमोटर की रिवाइज होल्डिंग बताओ अभिमान लिमिटेड में, फ्री फ्लोट मार्केट कैपिटलाइजेशन के बताओ, बता देंगे क्या टेंशन है। तो देखो यहाँ पर प्रोमोटर का फिफ्टी परसेंट शेयर्स है, मतलब कितना शेयर्स है इनके पास, टू लाख का फिफ्टी परसेंट कितना हुआ, वन लाख शेयर्स प्रोमोटर के पास, इधर टू लाख है ना टोटल, टू लाख का फिफ्टी परसेंट, वन लाख शेयर्स है इसके पास, और इधर प्रोमोटर सिक्सटी परसेंट होल्ड करता है। इधर हमने इनको टोटल शेयर्स ही कितने इशू किए, one point five lakh shares total issue किए है ना, one point five lakh shares total issue किए, जिसमें सिक्सटी परसेंट इनका है। वन पॉइंट फाइव लाख का सिक्सटी परसेंट कितना हो गया, पॉइंट नाइन लाख, तो यानी one point nine zero lakh total प्रोमोटर्स का शेयर्स है। और इन्होंने पूछा क्या प्रोमोटर्स की रिवाइज होल्डिंग, हम बोलेंगे 1.90 लाख टोटल ये होल्ड कर रहे हैं आउट ऑफ 3.5 लाख इंटू 100, यानी 54.28% रिवाइज होल्डिंग। I think निकाल लिया होगा आप लोगों ने 54.28% रिवाइज होल्डिंग। और अगर हमसे पूछते प्रोमोटर की मार्केट कैपिटलाइजेशन तो भी हम बता देते 1.9 lakh into price per share after merger, after merger जो है 457.10 उससे करके भी हम बता देते, कोई टेंशन नहीं है। अब फ्री फ्लोट मार्केट कैपिटलाइजेशन बोल रहा है, मार्केट क्या पूछ रहा है फ्री फ्लोट का, तो फ्री फ्लोट के टोटल शेयर्स कितने हैं 3.5 में से तो 1.5, 3.5 में से 1.9 तो लेके बैठे प्रोमोटर, तो बचा हुआ कितना 1.6 लेके बैठे हुए कौन, फ्री फ्लोट वाले, और एक शेयर का दाम कितना है 457.10। इससे आ गया बात खत्म। तो 1.6 इंटू 457.10 आप देख लो यहाँ पर ये मैंने निकाला 54.285% और मैंने प्रमोटर्स का मार्केट कैप पूछा नहीं पर फिर भी बता दिया, आप चाहो तो ये मत बता। सही है ना स्पीड, कोई दिक्कत तो नहीं है ना? थोड़ा ज़्यादा स्पीड हो रहा हूँ पता है मुझे, पर मेरे ख्याल से मैनेजेबल है। 1.6 लाख इंटू देखो फ्री फ्लोट मार्केट कैपिटलाइजेशन आ गया। एक बार मुझे बता देना स्पीड तो सही है ना, कोई टेंशन तो नहीं है ना? जो बच्चा एकदम पहली पहली बार देख रहा है उसको दिक्कत आ सकती है, बाकी मुझे नहीं लगता किसी बच्चे को दिक्कत आ रही होगी। तो यहाँ पर ये भी हमारे एकदम अच्छे से हो गया। अब पॉइंट नंबर 3 में क्या पूछ रहे पता है? पॉइंट नंबर 3 में बोल रहे कि नंबर ऑफ शेयर्स बताओ, ईपीएस बताओ, बुक वैल्यू बताओ आफ्टर एक्विजिशन। अगर अभिमान लिमिटेड ने डिसाइड किया कि वो बोनस इशू करेंगे 2 शेयर के बदले 1 शेयर, तो बोनस कितना देंगे? टोटल 3.5 लाख शेयर्स थे आफ्टर मर्जर दोनों का मिला के, और वन इस टू टू का बोनस देंगे तो 3.5 डिवाइड बाय 2 यानी 1.75 का बोनस दे देंगे। तो 3.5 लाख शेयर्स था, उसमें आधा 1.75 लाख शेयर्स बोनस दे देंगे, कितना हो जाएगा 5.25 लाख शेयर्स हो जाएगा। तो यानी बोनस इशू की वजह से नंबर ऑफ शेयर्स हो जाएंगे 5.25, ये हमने देखा। और फिर बाद में क्या बोले पता है, 100 रुपीज़ का शेयर्स अभिमान का, इसे 5 रुपीज़ के टुकड़ों में स्प्लिट कर देंगे। आप बताओ अगर 100 रुपीज़ का एक नोट है, अगर 100 रुपीज़ का नोट को आप 5 रुपए के नोट में टुकड़े कर दोगे तो कितने 5 रुपए के नोट मिलेंगे? सिंपल 20 पीसेस मिलेंगे ना। तो 100 रुपीज़ का नोट को 5 रुपीज़ में स्प्लिट करोगे तो 20 पीसेस मिलेंगे आपको। तो वैसे 5.25 लाख आपका टोटल शेयर्स और रुपीज़ 100 ईच। अगर मैं इसे 5 रुपीज़ में स्प्लिट करूंगा तो 5.25 लाख इंटू 20 हो जाएगा हमारा, यानी टोटल शेयर्स हमारे कितने हो जाएंगे 5.25 इंटू 20, 105 लाख शेयर्स हमारे टोटल हो जाएंगे, ये हमारे टोटल हो जाएंगे। अब देखो अब हमसे क्या पूछ रहा है, नंबर ऑफ शेयर्स पूछेगा, हम बता देंगे 105 लाख। ईपीएस पूछेगा तो दोनों का प्रॉफिट को, दोनों का प्रॉफिट कितना है 160 लाख, 160 लाख को 105 लाख से डिवाइड करेंगे ईपीएस के लिए आफ्टर मर्जर। और बुक वैल्यू मैं बता रहा हूँ ना वही रहेगा, 16 रेट जो है बुक वैल्यू वही रहने वाला है, 16 रेट जो है, तो 16 रेट डिवाइड बाय 105 करूंगा, बुक वैल्यू आ जाएगा, बात खत्म। तो देखिए यहाँ पर आप टोटल नंबर ऑफ शेयर्स कितना होगा देखो 3.5 लाख शेयर्स है और रुपीज हंड्रेड ईच, बोनस दे देंगे आधा 1.75 यानी 5.25 लाख शेयर्स हो जाएगा। और फिर इसको स्प्लिट करेंगे फाइव रुपीज़ में तो 5.25 लाख इंटू ट्वेंटी, हंड्रेड फाइव लाख शेयर्स हो जाएगा। तो आगे जाके हम क्या बोलेंगे, नंबर ऑफ शेयर्स हो जाएगा hundred five lakh shares, EPS profit divide by number of shares कर देंगे, बुक वैल्यू पर शेयर वही सिक्सटीन हंड्रेड ही लेना है दोनों मिला के ऊपर, डिवाइड बाय हंड्रेड फाइव, सिक्सटीन हंड्रेड। और ये कैसे आएगा मैं बता देता हूँ। देखो पहले भी सिक्सटीन हंड्रेड ही था, लेकिन क्या हुआ अगर हम बोनस इशू करेंगे तो रिजर्व एंड सरप्लस से जितना हमने बोनस इशू किया है 1.75 लाख शेयर्स हमने बोनस इशू किया है, तो उतना क्या होगा रिजर्व एंड सरप्लस से निकल के चला जाएगा शेयर कैपिटल में। मतलब शेयर कैपिटल हमारा था कितना, 350 लाख का, है ना, और रिजर्व एंड सरप्लस हमारा कितने का था, 1250 लाख। अगर बोनस देंगे 1.75 लाख तो 175 लाख रिजर्व से कम हो जाएगा और 175 लाख शेयर कैपिटल में चला जाएगा, यानी ये 525 लाख का हो जाएगा और ये हो जाएगा 1075 लाख का। बट स्टिल ये रहेगा तो 1600 लाख की दोनों मिला के देख लीजिए आप, ये 1600 लाख ही रहेगा। तो वही मैं कहना चाहता हूँ, बुक वैल्यू पर शेयर सीधा 1600 लाख डिवाइड बाय 105 करोगे आपका आंसर आ जाएगा। तो ये क्वेश्चन आप प्रैक्टिस जरूर से करोगे। बाकी मैंने अपने एंड से पूरा रिवाइज करा दिया, बताओ समझ में आ गया। अगर ये वाला क्वेश्चन भी समझ में आ गया तो बड़ा क्वेश्चन मैंने किया। अब एक और बड़ा क्वेश्चन मैं आपको कराऊंगा, that is question number 28। ये भी सिंपल लगेगा, टेंशन की कोई बात नहीं, ये भी सिंपल लगेगा और ये भी मैं आपको एलडीआर में रखूंगा। तो ये हमारा दूसरा एलडीआर हो गया, ये हमारा दूसरा एलडीआर हो गया। बताओ समझ में आया कि नहीं आया? सर बुक वैल्यू कैलकुलेशन में डायरेक्ट 1600 ले सकते विदाउट शोइंग ब्रेकअप। हाँ ले सकते, रॉन्ग नहीं होगा, बट क्या पता बाई चांस मार्क काट दें, है ना, क्या पता बाई चांस मार्क मार्क्स काट दें। तो आपको मैं ये सजेस्ट करूंगा कि आप क्या करो, ये सजेस्ट करूंगा आपको मैं कि आप ब्रेक करके दिखाओ, है ना, ये सजेस्ट करूंगा। तो आप बताइए समझ में आया कि नहीं आया, एकदम अच्छे से बोलो, बोलो एकदम अच्छे से समझ में आया ना। जो बच्चा देखो फर्स्ट टाइम देख रहा है उसके लिए ये वीडियो मैं नहीं सजेस्ट करूंगा, शायद फर्स्ट टाइम के लिए थोड़ा दिक्कत हो सकता है, उसको एक दो दो बार देखना पड़ेगा, क्या पता एक बार से काम नहीं चलेगा, दो दो बार देखना पड़ेगा। बट अदरवाइज जो फास्ट करना चाहता थोड़ा, मैं फास्ट हिसाब से करा रहा हूँ एकदम, जिसने एक बार भी किया हुआ ना वो आराम से कॉप अप कर पा रहा होगा। एक बार बता दो कॉप अप तो हो रहा है ना जी? किस जिस बच्चे का कॉप अप नहीं हो रहा है एक बार मुझे बताओ, मैं डांटूंगा नहीं, मुझे बताओ जिस बच्चे का नहीं हो रहा बताओ, मैं देखना चाहता हूँ कितने का नहीं हो रहा है। आशीष जी एक, एक काम कीजिए, आप चले जाइए, ये सब सवाल पूछने से अच्छा आप चले जाइए, मत देखिए आप, आप एहसान मत कीजिए हम पे देखने का, मत देखिए, आप चले जाइए। ऐसे सवाल पूछते हो और सर कितने घंटे की क्लास होगी, शर्म आनी चाहिए यार, पढ़ा रहा हूँ मैंने, क्या स्क्रिप्ट बनाया हुआ है क्या, ये बताओ, ये स्क्रिप्टेड वीडियो चल रहा है कि, कि मुझे पता है कि कितने घंटे की क्लास चलेगी, मैंने कह तो दिया जितना कम समय होगा कम समय में कराऊंगा। अब हम पे एहसान मत कीजिए प्लीज़ आशीष जी, आप चले जाइए, अच्छा रहेगा। जो बच्चे का मन में ये सवाल रहेगा और कितने घंटे की क्लास है वो चले जाओ, तो हद है, मतलब आप ऐसे सवाल पूछ रहे हो।
यस शिवम जी आपका तब पहली बार होगा इसलिए शायद आपको समझ नहीं आ रहा, बाकी बच्चे कह रहे हैं यस समझ में आ रहा है। रोशन जी कह रहे हैं पहली बार देख रहा हूँ सब समझ आ रहा है, तो बहुत अच्छी बात है। यस अगर आप पहली बार देख रहे हो आपको थोड़ा एक्स्ट्रा दिमाग लगाना पड़ेगा। यस सर कंटिन्यू करो, अच्छा फ्लो चल रहा है। Data unable to read clearly, इसलिए शायद आपका वो, आप हायर पिक्चर क्वालिटी कर दीजिए तब आपका डेटा में प्रॉब्लम नहीं आएगा। Sir I am watching first time because अभी तक वाला टॉपिक में रिवाइज नहीं किया है, but then also I am able to understand all. चलो ज्योति जी बहुत अच्छी बात है, आप सबको समझ पा रहे हो। देखिए आशीष जी फिर कुछ और काम कर लीजिए, मुझे ये सवाल मत पूछिए प्लीज़। आप समझ रहे हो, आप मुझे प्रेशर दे रहे हो ये सब सवाल पूछ के। Sir it's good, just revise all concepts with, हाँ सर बस एक minute for question reading mind process बात आपके साथ। थोड़ा तो माइंड आपको प्रोसेस कराना पड़ेगा, समय की पाबंदी। देखो एक तरफ सवाल पूछा जा रहा है सर कितना टाइम और लगेगा, फटाफट हो जाएगा ना, एक तरफ ये सवाल आ रहा है कि सर थोड़ा टाइम दो, मैं क्या करूँ। ये रिवीजन वीडियो है, क्लास होता है तो क्लास में तो आप समझो एकदम अच्छे से खोल के पढ़ा देता हूँ मैं क्लास में, इसलिए तो वहाँ टाइम भी लगता है। क्लास में करीबन मर्जर्स में ट्वेल्व थर्टीन आवर्स लगे, टाइम भी लगता है वहाँ पर, थर्टीन फोर्टीन आवर्स लगे मेरे ख्याल से। आराम से लिख लिख के कराता हूँ, तो ये तो रिवीजन चल रहा है हमारा। चलो तो बात कर करके मैंने ब्रेक भी दे दिया आप लोगों को। अच्छा रिवाइज हो रहा है, we are doing same thing in all sums. चलो बहुत बढ़िया, तो चलिए अभी हम कर रहे हैं एकदम अच्छे से, ठीक है। नहीं ब्रेक वेक का बात ही मत करो अभी, एग्जाम बहुत पास है भाई, एग्जाम बहुत पास है। मैंने बात करते करते ब्रेक दे दिया और ब्रेक की बात मत करो। चलो आओ, अरे इंटरेस्ट लाओ, इंटरेस्ट लाओ, होगा। सीए बनना है कि नहीं बनना है बताओ? सीए बनना है ना जनवरी में, सीए का टैग चाहिए ना तो मेहनत करो मेरे साथ। सीए नहीं बनना है तो जाओ फिर, सीए नहीं बनना तो जाओ, सो जाओ, आराम करो, मजे लो जिंदगी के। अगर सीए बनना है तो थोड़ा सा मेहनत कर लो। मैक्सिमम मिनिमल वाला क्वेश्चन करवाऊंगा मैं, टेंशन ना लो। ऐसे तो वो यूट्यूब में सेपरेटली, पर आज की क्लास में भी करवाऊंगा। राहुल जी बनी रही हमारे साथ। चलो क्वेश्चन नंबर 28 अभी हम करते हैं। BA limited and DA limited बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एकदम ईजी बना देंगे। BA and DA limited both the companies operate in the same industry. Financial statements दिया हुआ है दोनों का, बीए का भी दिया हुआ है, डीए का भी दिया हुआ है। Current asset, fix asset, equity share capital बता दिया हमें, है ना, और करंट लाइबिलिटी वगैरह बैलेंस शीट दे दिया हमें। इधर इनकम स्टेटमेंट में प्रॉफिट भी बता दिया, देखो टू लाख टेन थाउजेंड और नाइन्टी नाइन थाउजेंड। एडिशनल इन्फॉर्मेशन में 1 लाख शेयर्स भी बता दिया, 80,000 शेयर्स बता दिया। तो देखो मेरी बात सुनो, profit after tax divide by number of shares करूंगा, ईपीएस आ जाएगा। ईपीएस मार्केट प्राइस को जब मैं ईपीएस से डिवाइड करूंगा मेरा पी रेशियो आ जाएगा। ये मुझे समझ में आया अभी तक, अभी तक तो मुझे ये समझ में आया। तो पूछा क्या गया देखो, assume that both the companies are in the process of negotiating a merger. हमें बोला गया कि डिकम्पोज करके बताओ share price of both the companies into EPS and P component. आराम से बता देंगे, मैंने तो बोला ही है। यहाँ पर ईपीएस कैसे निकलेगा, profit divide by number of shares, और पी रेशियो कैसे निकलेगा, price divided by earning per share जो आप निकालोगे उससे आपका पी रेशियो भी निकल जाएगा। और फिर हमसे बोला गया कि also segregate their EPS figure into return on equity. ये नई चीज पूछ रहे, तो रिटर्न ऑन इक्विटी क्या होता है? देखो रिटर्न ऑन इक्विटी एकदम सिंपल है कि कितना इक्विटी फंड में कितना रिटर्न कमाया। तो आप देखिए यहाँ पर हमने इक्विटी फंड लगाया कितना है, ये नेट एसेट से पता चल जाएगा। देखिए दोनों का मिला के इक्विटी में फंड लगा है ट्वेल्व लाख का, यही नेट एसेट्स है, और इधर एट लाख लगा है, मतलब टू लाख टेन थाउजेंड जो कमाया है वो कितना लगा के कमाया, ट्वेल्व लाख लगा के कमाया, इंटू हंड्रेड, यही आपका रिटर्न ऑन इक्विटी, यानी इक्विटी फंड लगा के कितना रिटर्न कमाया, profit divide by equity fund. और इधर आएगा नाइन्टी नाइन थाउजेंड कमाया, कितना लगा कि एट लाख लगा के, इंटू हंड्रेड, ये आपका रिटर्न ऑन इक्विटी। आप मुझे बता दीजिए, यहाँ पर आप देखिए मैंने रिटर्न ऑन इक्विटी निकाला, रिटर्न ऑन इक्विटी ये देखो सेवनटीन पॉइंट फाइव परसेंट आया, twelve point three seven five percent. अब साथ साथ में एक और चीज मैं सेकंड पार्ट पहले करा देना चाहता हूँ, ये ग्रोथ पूछ रहा है हमसे, ग्रोथ बताओ कितना होगा। तो देखो जो हम कमाएंगे अगर पूरा का पूरा में से कुछ भी नहीं बांटेंगे, हंड्रेड परसेंट रिटर्न करेंगे तो जितना रिटर्न ऑन इक्विटी उतना ही हमारा ग्रोथ। बट यहाँ पर क्वेश्चन में बोला कि हम फोर्टी परसेंट डिविडेंड पेमेंट करेंगे तो सिक्सटी परसेंट हम बचाएंगे, तो जितना हमने रिटर्न ऑन इक्विटी कमाया है seventeen point five percent, seventeen point five percent का सिक्सटी परसेंट हम रिटेन कर रहे हैं, उतना ग्रोथ होगा, तो टेन पॉइंट फाइव परसेंट हमारा ग्रोथ होगा। तो ग्रोथ कैसे निकालते हैं, रिटर्न ऑन इक्विटी में रिटेंशन रेशियो लगा तो ग्रोथ आ जाएगा। यहाँ पर भी देखिए twelve point three seven five percent return on equity है और यहाँ पर कितना बांट रहे, सिक्सटी परसेंट बांट रहे, मतलब फोर्टी परसेंट बचाएंगे, तो ट्वेल्व पॉइंट थ्री सेवन फाइव का फोर्टी परसेंट ले लो, फोर पॉइंट नाइन फाइव परसेंट हमारा क्या हो गया, ग्रोथ हो गया। तो देखिए ग्रोथ मैंने फटाफट से बता दिया, कुछ नहीं है ग्रोथ मतलब रिटर्न ऑन इक्विटी में रिटेंशन रेशियो लगा दो, जितना बचाओगे उतना ही तो ग्रोथ होगा, सिंपल सी बात है। तो रिटर्न ऑन इक्विटी भी समझ में आ गया, ग्रोथ भी समझ में आ गया। अब एक और चीज पूछ रहे हैं बुक वैल्यू। अरे भाई बुक वैल्यू भी तो कोई पूछने की चीज है। बुक वैल्यू के लिए आप देखो क्या है, ट्वेल्व लाख बुक वैल्यू, इधर eight lakh book value, divide by number of share कर दो, बुक वैल्यू पर शेयर आ गया। ये भी कोई पूछने की चीज थी, है ना। तो twelve lakh divide by number of shares कर दोगे, बुक वैल्यू पर शेयर आ जाएगा हमारा। तो अभी तक तो कोई टेंशन नहीं हुआ, कुछ भी प्रॉब्लम नहीं हुई। फर्स्ट पार्ट सेकंड पार्ट तो बहुत ईजीली हो गया। थर्ड पार्ट भी सिंपल है, फोर्थ और फिफ्थ भी सिंपल है, बस मेरे साथ बने रहो। देखो थर्ड पार्ट में क्या बोला, based on an expected operating synergy BA limited estimate कर रहा है कि इंट्रिंसिक वैल्यू जो डीए का है वो ट्वेंटी पर शेयर होगा। हमें बोला कि you are required to develop a range of justifiable equity shares exchange ratio that can be offered by BA limited. यानी बीए लिमिटेड यहाँ पर क्या करेगा पता है, डीए लिमिटेड को एक्वायर करेगा, ये हमें समझ में आ रहा है। और बीए लिमिटेड बोलना चाह रहा है कि डीए लिमिटेड का जो सिनर्जी बेनिफिट फ्यूचर में मिलेगा, बीए लिमिटेड सोच रहा है कि ट्वेंटी रुपीज़ इसका प्राइस हम मान सकते हैं। तो आपको पूछा गया कि रेंज बताओ कि नेगोशिएट जब हम करेंगे डीए लिमिटेड को, उनको हम एक्सचेंज रेशियो कितना दें। तो अगर आप बताइए हमारा मार्केट प्राइस फोर्टी है, उनका फिफ्टीन है, तो अगर मार्केट प्राइस के बेसिस में अगर हम एक्सचेंज रेशियो की बात करें तो फिफ्टीन बाय फोर्टी होगा, यानी पॉइंट थ्री सेवन फाइव दें हम उसको।
है ना। लेकिन अगर हम सिनर्जी वगैरह को देखें तो उनका मार्केट प्राइस हम ट्वेंटी पकड़ सकते हैं, तो ट्वेंटी बाई फोर्टी देंगे तो पॉइंट फाइव देंगे। तो आप बताओ, हम तो चाहेंगे कि पॉइंट थ्री सेवन फाइव में काम बन जाए, लेकिन अगर वो नहीं माने डीए लिमिटेड तो ज़्यादा से ज़्यादा हम कितना दे सकते हैं, पॉइंट फाइव दे सकते हैं। मतलब प्राइस के हिसाब से तो fifteen by forty point three seven five दे सकते हैं, लेकिन अगर हम इसको फिफ्टीन को ट्वेंटी पकड़े सिनर्जी को ध्यान में रखते हुए तो मैक्सिमम हम कितना दे सकते हैं, पॉइंट फाइव दे सकते हैं। तो ये हमसे ये पूछना चाह रहे हैं कि रेंज बता दो आप, आप कितना एक्सचेंज रेशियो का रेंज बता दो। तो रेंज आप क्या बोलोगे, between point three seven five to point five, इसी रेंज में हम देंगे, है ना। तो पॉइंट थ्री सेवन फाइव से लेके पॉइंट फाइव के बीच का रेंज होगा हमारा। आ गया पॉइंट थ्री सेवन फाइव से लेके पॉइंट फाइव का रेंज होगा हमारा। तो जो हमारा रेंज होगा वो पॉइंट थ्री सेवन फाइव से लेके पॉइंट फाइव के बीच का रेंज होगा, ये हमारा रेंज होगा, ये हमने समझा। अब ये क्या बोलना चाह रहे कि देखो ये बोलना चाह रहे आगे क्या, based on your analysis in part one and part two, यानी पार्ट वन और पार्ट टू में जो आपने निकाला, क्या क्या निकाला, ईपीएस निकाला, पी रेशियो निकाला, रिटर्न ऑन इक्विटी निकाला, ग्रोथ निकाला, उसके बेसिस में आप बताओ कि किसका पलड़ा भारी है, यानी आपका नेगोशिएशन टर्म्स कौन से किसके क्लोजर रहेगा, अपर लिमिट के कि लोअर लिमिटेड। तो अपर लिमिट लोअर लिमिट की बात मैं बोलूँ आपको, मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि बीए लिमिटेड का अगर पलड़ा भारी रहेगा वो कोशिश करेगा कि पॉइंट थ्री सेवन फाइव के आसपास में ही नेगोशिएट करके कहानी खत्म। अगर डीए लिमिटेड का पलड़ा भारी रहेगा तो डीए लिमिटेड तो पॉइंट फाइव मांगेगा, वो ज़्यादा मांगेगा। तो हम यहाँ पर बोलेंगे कैसे, देखो हम यहाँ पर ये कहेंगे, आप मुझे बताइए कौन ज़्यादा अच्छी कंपनी है। देखो पी रेशियो किसका अच्छा है, बीए लिमिटेड का पी रेशियो अच्छा है, तो पी रेशियो के मामले में बीए ज़्यादा अच्छी है। रिटर्न ऑन इक्विटी भी इसका ज़्यादा अच्छा है, ये ज़्यादा अच्छी है। ग्रोथ के मामले में भी बीए लिमिटेड ज़्यादा अच्छी है। तो ग्रोथ देख लो, रिटर्न ऑन इक्विटी देख लो, पी रेशियो देख लो, इन सब के मामले में बीए लिमिटेड स्ट्रॉन्गर है। तो बीए लिमिटेड का पलड़ा भारी है तो बीए लिमिटेड बोलेगा, बीए लिमिटेड डीए लिमिटेड को दबा देगा, बोलेगा यार तेरी कंपनी ऐसे ही बेकार है कि तुझे मैं पॉइंट थ्री सेवन फाइव दे रहा हूँ, ये बहुत बड़ी बात है तेरे लिए, चल जा तू पॉइंट थ्री सेवन फाइव के आसपास पॉइंट फोर ले ले, यानी वो क्लोजर टू रहेगा, लोअर लिमिटेड के क्लोजर में रहेगा। समझ में आया आपका क्यों? क्योंकि बीए लिमिटेड का हायर पी रेशियो है, रिटर्न ऑन इक्विटी है, ग्रोथ रेट है, और इसी वजह से ये जो आपका नेगोशिएबल टर्म्स रहेगा वो closer to the lower limit रहेगा, यानी उसे पॉइंट फाइव देने की आवश्यकता नहीं पड़नी चाहिए, पॉइंट थ्री सेवन फाइव के आसपास में ही सेटलमेंट। अब पॉइंट नंबर फोर में क्या बोल रहा है, पॉइंट नंबर थ्री खत्म हमारा, है ना, लोअर लिमिटेड के क्लोजर में रहेगा। पॉइंट नंबर फोर में बोल रहा है कि मान लो बीए लिमिटेड ने कहा है कि वो एक शेयर के बदले पॉइंट फोर दे देगा, तो वही हुआ, पॉइंट थ्री सेवन फाइव के पास पास में पॉइंट फोर देने का बात किया, एक शेयर के बदले पॉइंट फोर देगा, उनके टोटल शेयर्स कितने, एट्टी थाउजेंड है, एट्टी थाउजेंड का पॉइंट फोर कितना होता है, यानी उनको थर्टी टू थाउजेंड शेयर्स दिया जाए।
तो हमसे बोला गया है कि आप बताओ ईपीएस एक्रीशन और डाइल्यूशन बताओ ऐसा सिचुएशन। तो सबसे पहले तो उसके लिए हमें निकालना पड़ेगा ईपीएस आफ्टर मर्जर। हम बोलेंगे दोनों का प्रॉफिट मिला के कितना हो रहा है, थ्री लाख नाइन थाउजेंड हो रहा है, और नंबर ऑफ शेयर्स रहेगा one lakh thirty two thousand, इससे ईपीएस आफ्टर मर्जर आ जाएगा। तो ईपीएस आफ्टर मर्जर हम पहले निकालेंगे, 2.341 हमारा ईपीएस आफ्टर मर्जर आ जाएगा। अब हम ईपीएस एक्रीशन डाइल्यूशन बता देंगे। हम बोलेंगे ईपीएस बिफोर मर्जर क्या था, ईपीएस बिफोर मर्जर है 2.10, 1.2375, ये आपका ईपीएस बिफोर मर्जर है, है ना, ये ईपीएस बिफोर मर्जर हो गया। अब हम क्या करेंगे, आफ्टर मर्जर क्या ईपीएस है 2.341 है, तो बीए का तो 2.341 ही होगा, लेकिन डीए का 2.341 नहीं ले सकते क्योंकि उनको एक शेयर के बदले 0.32 शेयर मिला है, 0.32 नहीं 0.4, गलत बोला, 0.4 मिला था उनको, है ना, 0.4 दिया था ना हमने उनको एक शेयर के बदले, तो 2.31 का 0.4 ही लिया जाएगा। यानी इनका आप देखिए, इनका ईपीएस में एक्रीशन हो रहा है, इनका डाइल्यूशन हो रहा है, जो हम बता देंगे। तो ईपीएस एक्रीशन डाइल्यूशन हमने बता दिया। अब पॉइंट नंबर 5 में क्या पूछ रहे हैं, पॉइंट नंबर 4 में ईपीएस एक्रीशन डाइल्यूशन पूछा, हमने बता दिया। पॉइंट नंबर 5 में क्या बोल रहे हैं कि अगर point four is to one का एक्सचेंज रेशियो हुआ तो आप हमें क्या बताओ, प्री मर्जर पी रेशियो भी कंटिन्यू करेगा बीए का, तो आप हमें प्राइस बताओ और एक्रीशन डाइल्यूशन बताओ प्राइस के बेसिस। तो हमें दो चीज बताना है, एक तो प्राइस आफ्टर मर्जर बताना है और गेन और लॉस टू शेयर होल्डर बताना है प्राइस बेसिस में। तो आप देखिए ईपीएस आफ्टर मर्जर में हम क्या करेंगे, पी रेशियो किसका लगाएंगे, बीए का। देखो यहाँ पर हमने ईपीएस आफ्टर मर्जर में पी रेशियो लगा दिया बीए का, जिससे हमारा मार्केट प्राइस आ गया आफ्टर मर्जर। अब गेन और लॉस टू शेयर होल्डर आराम से बता देंगे। प्राइस बिफोर मर्जर क्या था, प्राइस बिफोर मर्जर क्या था याद करो, 40 और 50, हमारा 40 उनका 15 था, 40 और 15। आफ्टर मर्जर प्राइस है 44.6, तो यहाँ तो 44.6 लिखेंगे, पर यहाँ पर क्या लिखेंगे 44.6 इंटू पॉइंट फोर, कि उनको एक शेयर के बदले पॉइंट फोर दिया गया है, है ना। इससे हमारा प्राइस में एक्रीशन और डाइल्यूशन, बात खत्म। तो कितना सिंपल है क्वेश्चन, टफ नहीं है, एक बार प्रैक्टिस कर लेना अच्छे से, एक बार प्रैक्टिस कर लेना एकदम। ये वाला पार्ट तो मैं हटा ही देता हूँ आप लोगों के क्लास में, ये सब करवाया, ये भी हटा। जिन्होंने तो पहले मतलब समझ में सबको ही आ रहा होगा, जिन्होंने मेरी क्लास देखी उसको तो सब समझ में 100% आ रहा है, बाकियों को भी मुझे यकीन है समझ में आ रहा होगा, एक बार भी पढ़ा हुआ है ना तो समझ में आ रहा होगा मेरे ख्याल से। क्वेश्चन नंबर 16 आप सेल्फ ही कर लेना, मैं नहीं करवाता हूँ अभी मैं, ये अब आराम से होगा आपका। इतना अच्छे से क्वेश्चन कर लिया ना तो ये क्वेश्चन तो टेंशन की बात ही नहीं है, पिद्दी सा क्वेश्चन है, आराम से होगा। सोल्यूशन मेरे नोट से आप देख सकते हो। अब एक और भारी क्वेश्चन आ गया, बट ये मैं ईजी बोलूँगा। ये क्वेश्चन पता नहीं क्यों बच्चों को टफ लगता है, ए एफ सी लिमिटेड और बी सी डी लिमिटेड वाला, पर ये क्वेश्चन सिंपल है, मैं एकदम सिंपल बना दूंगा अभी तो। और इसको भी एल डी आर में तो रखेंगे हम, एलडीआर में। तो ये तीसरा एलडीआर हो गया हमारा, ध्यान रहे। तो जो बच्चे एलडीआर गेन और लॉस का एक बार और बता दो, गेन और लॉस में कुछ नहीं है, प्राइस बेसिस में, प्राइस बिफोर मर्जर ले लिया दोनों का, और आफ्टर मर्जर हमारा प्राइस तो पूरा, जो प्राइस आफ्टर मर्जर है हमारा पूरा लेंगे, उनका प्राइस आफ्टर मर्जर में पॉइंट फोर लगा देंगे, तो गेन और लॉस आ जाएगा प्राइस बेसिस में, गेन और लॉस, बस इतना ही है ये एस्पिरेंट जी, और कोई बात नहीं है। जुलाई ट्वेंटी वन वाला क्वेश्चन करवा देना, कौन सा क्वेश्चन है बता दो, मैं करवा दूंगा, लास्ट में बता देना कौन सा वाला क्वेश्चन की बात कर रहे हो, लास्ट में कर लेंगे। जब ब्रेक दूंगा ना बीच में एक बार, है ना, जब सारे क्वेश्चन करवाने के बाद फिर ब्रेक दूंगा, फिर एक दो क्वेश्चन कराऊंगा R T P M T P, तब मुझे बता देना। तो अब क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन में आ जाए, बोलो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन में आ जाए। एक ये अच्छा क्वेश्चन है सर, रियल लाइफ में भी ऐसे करते हैं। यस, इसमें रियल लाइफ में और भी बहुत सारे मांजरे होते हैं, बहुत सारे मैटर होते हैं, बहुत सारे फैक्टर्स देखे जाते हैं। चलो question number twenty nine, A F C limited wishes to acquire B C D limited, और दोनों के शेयर्स बता दिए कितने, ए एफ सी का टेन लाख शेयर्स है, ध्यान रखना, बी सी डी का five lakh shares. Calculate the increase in the total value of B C D limited. बोला बी सी डी लिमिटेड जो है ना, इसके जो वैल्यू में कितना इंक्रीज होगा एक्विजिशन करने से, ये बता दो। तो इन्होंने डेटा क्या दिया हुआ है देखो, करंट ग्रोथ रेट बीसीडी का कितना है, सेवन परसेंट है, और एएफसी के अंडर में जब बीसीडी चला जाएगा तब ग्रोथ एट परसेंट हो जाए। फिलहाल बीसीडी का ग्रोथ रेट सेवन परसेंट है, जब वो एएफसी के अंडर में चला जाएगा तब इसका ग्रोथ एट परसेंट का हो जाएगा। मार्केट प्राइस एएफसी का हंड्रेड है, बीसीडी का ट्वेंटी है, और एक्सपेक्टेड डिविडेंड बता दिया बीसीडी का, तो ये डी वन होगा, ध्यान रखना ये डी जीरो नहीं होगा, ये डी वन है। क्यों? पहले यहाँ पर एक्सपेक्टेड वर्ड लिखा हुआ नहीं तो, और आईसी ने गलत कर रखा हुआ था, डी वन माना था इसको। तो अब इन्होंने क्या किया, आंसर तो चेंज नहीं किया, क्वेश्चन को ठीक कर दिया। तो क्वेश्चन एक्सपेक्टेड डिविडेंड मतलब डी जीरो नहीं होगा, डी वन होगा। डिविडेंड पेड लिखा हुआ रहे तो वो डी जीरो, तो ये डी वन है। तो अब देखो यहाँ पर आप बीसीडी का क्या दिया हुआ है, डी वन दिया हुआ है बीसीडी का, बीसीडी का प्राइस भी दिया हुआ है, बीसीडी का ग्रोथ भी दिया हुआ है, तो उससे हम निकाल सकते हैं रिक्वायर्ड रेट। याद है सिक्योरिटी वैल्यूएशन में करते थे ना, price equal D one by R E minus G, तो उस प्रकार से हम प्राइस है यहाँ पर डी वन है हमारे पास, ग्रोथ है हमारे पास, उससे हम आर ई निकाल लेंगे। तो आप देखो सबसे पहले ये तीन डेटा की मदद से हमने निकाला P zero equal D one by R E minus G, उससे हमने निकाल लिया R E ten percent, ten percent हमने आर ई निकाल लिया। अब हम क्या करेंगे पता है, अब हम जो ए एफ सी के अंडर में जब चला जाएगा तो उसकी ग्रोथ कितनी होगी, एट परसेंट। तो अब हम निकाल लेंगे कि प्राइस आफ्टर एक्विजिशन बीसीडी का क्या होगा। फिलहाल का तो हमें पता है ये प्राइस ट्वेंटी होगा, और डेटा मिसिंग था क्या, आर ई, हमने आर ई निकाल लिया। अब आर ई तो हमारे पास है ही, अब हम प्राइस निकाल लेंगे आफ्टर एक्विजिशन क्या बीसीडी का प्राइस होगा। तो आफ्टर एक्विजिशन हम ये समझते हैं डी डी वन तो पॉइंट सिक्स जीरो लेते हैं, हालांकि मेरा मानना है पॉइंट सिक्स जीरो नहीं होना चाहिए, क्योंकि उसमें क्या होगा पहले उसको डी जीरो में ले जाके एट परसेंट का ग्रोथ लगाना चाहिए, मेरा मानना है। पर खैर एग्जाम में अब ऐसे मत करना, ये डी वन है तो डी वन ही पकड़ना है।
ये point six zero D one है, आर ई हमने टेन परसेंट निकाला और ग्रोथ इस बार हम पॉइंट जीरो एट लगाएंगे, यानी ए एफ सी के अंडर आने पर ये एट परसेंट हो जाएगा, यानी point six zero divide by point zero two, ये थर्टी रुपीज़ है। तो देखो पहले जो प्राइस ट्वेंटी रुपीज़ था एक शेयर का बीसीडी का, अब after merger after acquisition eight percent growth होने की वजह से इसका प्राइस थर्टी रुपीज़ हो। तो एक शेयर में वैल्यू कितना बढ़ रहा है, ट्वेंटी रुपीज़ जो हो रहा है वो थर्टी रुपीज़ हो रहा है, एक शेयर का वैल्यू जो है टेन रुपीज़ से बढ़ रहा है। टोटल शेयर कितने हैं बीसीडी के, फाइव लाख, तो टोटल वैल्यू कितना से बढ़ेगा, फाइव लाख इंटू टेन यानी फिफ्टी, टोटल वैल्यू फिफ्टी लाख हो जाएगा। तो इंक्रीज इन टोटल वैल्यू हम कैसे निकालेंगे, पहले तो बीसीडी के जो डेटा है उसकी मदद से आर ई निकाल लिया, फिर आफ्टर एक्विजिशन बीसीडी की क्या वैल्यू होगी उसमें नया ग्रोथ लगाया हमने एट परसेंट वाला, ये लगाया हमने निकाल लिया थर्टी रुपीज़। तो आपका प्राइस पहले ट्वेंटी था अब थर्टी हो गया, मतलब टेन रुपीज़ बढ़ रहा है, यानी five lakh into ten fifty lakh rupees आपका इंक्रीज हुआ टोटल वैल्यू में। तो पॉइंट नंबर वन तो मैंने निकाल दिया। अब पॉइंट नंबर टू में क्या बोल रहे हैं, on the basis of aforesaid condition calculate the gain or loss to shareholder of both the companies if AFC Limited were to offer one of its share for every four shares held. मतलब AFC क्या करेगा, चार शेयर के बदले एक शेयर देगा, उनके फोर शेयर्स के बदले वन शेयर देगा, तो फाइव लाख शेयर्स के बदले कितना देगा, one lakh twenty five thousand shares देगा। ये हमें पता चला। और फ्यूचर में टोटल शेयर्स कितने होंगे, टेन लाख शेयर्स हमारे, one lakh twenty five thousand shares उनको हम देंगे फाइव लाख के बदले, यानी फ्यूचर में टोटल शेयर्स रहेगा eleven lakh twenty five thousand shares जो है ये फ्यूचर में रहेगा। और हमें क्या बोला गया कि गेन और लॉस शेयर होल्डर का बताओ। तो आप यहाँ पर ये देखो, यहाँ पर हमें ये तो पता चल गया कि फ्यूचर में मार्केट कैपिटलाइजेशन, यहाँ पर देखो प्रॉफिट, टोटल प्रॉफिट वगैरह का डेटा नहीं तो हर जगह उससे हम कर भी नहीं सकते। यहाँ पर टोटल प्रॉफिट का डेटा देने की बजाय इन्होंने हमें बता दिया कि फ्यूचर में मार्केट कैपिटलाइजेशन होगा। कैसे बता दे, देखो हमारे टेन लाख शेयर्स जो है उसका तो हंड्रेड रुपीज मार्केट प्राइस हो गई, तो हमारे शेयर्स का वैल्यू कितना हो जाएगा, थाउजेंड लाख हो जाएगा। Ten lakh into hundred, thousand lakh market cap हमारा रहेगा। और उनका फाइव लाख शेयर्स का वैल्यू थर्टी रुपीज करके कितना होगा, उनके जो फाइव लाख शेयर्स है इन्होंने बोला ना थर्टी रुपीज हो जाएगा बाद में इसकी वैल्यू, इनका हो जाएगा वन फिफ्टी लाख। यानी देखा जाए तो total market capitalisation after merger eleven fifty lakh होगा। या फिर आप ऐसे भी निकाल सकते हो, आप ऐसे कर लो सिंपल वे में, ten lakh into hundred, thousand lakh इधर हुआ और उनका five lakh into twenty, hundred lakh उनका था, तो दोनों मिला के आप बोलोगे कितना हुआ, इलेवन हंड्रेड लाख हुआ। और साथ में जो इंक्रीज हुआ बीसीडी के वैल्यू में, कितने का इंक्रीज हुआ था, बीसीडी के वैल्यू में फिफ्टी लाख का इंक्रीज हुआ था, तो इससे eleven hundred lakh plus fifty lakh कितना हो गया, इलेवन फिफ्टी लाख। यानी टोटल मार्केट कैप फ्यूचर में रहेंगे इलेवन फिफ्टी लाख।
है ना, और आफ्टर मर्जर ये टोटल मार्केट कैप रहेगा आफ्टर मर्जर। और after merger number of shares कितने रहेंगे हमारे टेन लाख, और उनको हमने दिया कितने, उनको हमने कितना दिया one lakh twenty five thousand, यानी eleven lakh twenty five thousand से डिवाइड कर दूंगा तो मेरा सीधा प्राइस आफ्टर मर्जर आ जाएगा। ईपीएस नहीं निकालना मुझे इस बार, मैं EPS after merger P ratio नहीं करूंगा क्योंकि वो डेटा ही नहीं है मेरे पास, मैं कैसे करूंगा। हर जगह थोड़े ना एक प्रोसेस चलता है, दिमाग लगाना पड़ता है कहीं पर। यहाँ ना, यहाँ पर इन्होंने ईपीएस और पी रेशियो नहीं दिया, इन्होंने सीधा आफ्टर मर्जर का मार्केट प्राइस हमें बताया ना, इन्होंने बोला ना कि मर्जर होने के बाद में उनका ग्रोथ सेवन से एट परसेंट हो जाएगा, जिसकी वजह से उनका प्राइस ट्वेंटी से थर्टी हो जाएगा, मतलब उनकी हंड्रेड लाख की वैल्यू हंड्रेड फिफ्टी लाख हो जाएगी। उससे हमने पता कर लिया टोटल अभी इलेवन हंड्रेड लाख की वैल्यू है टोटल दोनों का मिला के, बाद में इलेवन हंड्रेड फिफ्टी लाख हो जाएगा। इलेवन हंड्रेड फिफ्टी लाख को डिवाइड बाय मैंने कर दिया। आफ्टर मर्जर तो हमारा नंबर ऑफ शेयर्स तो पता ही है, हमारा टेन लाख, उनको one lakh twenty five thousand देंगे। तो थोड़ा दिमाग लगाओगे तो क्वेश्चन एकदम ईजी है। तो eleven lakh twenty five thousand से हमने डिवाइड कर दिया, हमारा hundred two point two two आया। तो आप देखो अब हम कंपेयर कर लेंगे प्राइस, हमने इन्होंने पूछा क्या गेन और लॉस पूछा है, तो हम बता देंगे गेन और लॉस कैसे बताएंगे। गेन और लॉस तो पूछा इन्होंने, हम बताएंगे प्राइस बिफोर मर्जर क्या था, हंड्रेड और ट्वेंटी था। आफ्टर मर्जर प्राइस क्या हो गया, हंड्रेड टू पॉइंट टू टू तो हमारा हुआ, और उनको तो एक शेयर के बदले कितना मिला है, पॉइंट टू फाइव मिला है ना। एक्सचेंज रेशियो देखो, उनको हमने क्या किया है, उनको फोर शेयर के बदले वन शेयर दिया हमने, यानी पॉइंट टू फाइव शेयर मिला उनको, तो हंड्रेड टू पॉइंट टू टू का पॉइंट टू फाइव कर लो, यानी उनका है ट्वेंटी फाइव पॉइंट फाइव फाइव। तो इस प्रकार मैंने कितना सिंपल वे में ये बताया आपको। देखिए आप price per share after merger मैंने निकाला एकदम अच्छे से समझा के, कोई टेंशन वाली बात नहीं है। गेन और लॉस टू शेयर होल्डर हम बोलेंगे पहले प्राइस था ये, अब बाद में प्राइस हंड्रेड टू पॉइंट टू टू हो गया, तो हमारा तो हंड्रेड टू पॉइंट टू टू लेंगे, पर उनको तो पॉइंट टू फाइव शेयर ही मिला ना, फोर के बदले वन यानी वन के बदले पॉइंट टू फाइव, तो उनका आएगा ट्वेंटी फाइव पॉइंट फाइव फाइव। तो हमारा गेन कितना है, टू पॉइंट टू टू आया। और एक बात बताओ, वेरिफिकेशन करता हूँ मैं, चलो टू पॉइंट टू टू इंटू कितना हमारा टेन लाख शेयर्स है, यानी कितना आ गया twenty two point two two lakh हुआ। और उनका कितने शेयर्स है, फाइव पॉइंट फाइव फाइव, उनका फायदा हुआ, और उनके ऐसे फाइव लाख शेयर होल्डर थे, तो five point five five into five lakh twenty seven point seven five, हमारा ट्वेंटी टू पॉइंट टू लाख प्रॉफिट हुआ, उनका ट्वेंटी सेवन पॉइंट सेवन फाइव, ये देख लो फिफ्टी लाख आएगा। हल्का सा गैप फर्क आएगा राउंडिंग ऑफ की वजह से, क्योंकि ये फाइव पॉइंट फाइव फाइव चलते जाएगा, रुकेगा नहीं ये। तो आपका फिफ्टी लाख का जो गेन है वो इस प्रकार से बंटवारा हुआ है, दोनों का गेन आ गया। चलो हमने सीधा ये गेन इस प्रकार निकालेंगे। तो बोलो इस क्वेश्चन में आप कर पाओगे आराम से, तो सेकंड पार्ट में आप आराम से कर पाओगे। फिफ्टी लाख निकालने के बाद आप क्या करना, दोनों की जो मार्केट वैल्यू उसमें फिफ्टी लाख जोड़ देना, वही मार्केट कैप होगा, divided by number of shares कर दोगे, ten lakh plus one lakh twenty five thousand, ये प्राइस आफ्टर मर्जर आ जाएगा, फिर आपका ये निकल जाएगा, बात खत्म। तो पॉइंट नंबर टू हमारा एकदम अच्छे से हो गया। अब मत बोलना कि क्वेश्चन टफ है, पॉइंट नंबर टू टफ है, ये मत बोलना। फिर पॉइंट नंबर थ्री अब हम देखते हैं। पॉइंट नंबर थ्री में बोला कि गेन और लॉस टू द share holder बताओ, बोथ द कंपनीज का गेन बताओ। अगर एएफसी लिमिटेड इस बार शेयर्स नहीं देगा, ट्वेंटी टू रुपीज दे देगा उनको।
एक शेयर के बदले उनको ट्वेंटी टू रुपीज़ दे देगा, तो उनका तो गेन साफ दिख रहा है मुझे। ट्वेंटी रुपीज़ उनके एक शेयर का करंट मार्केट प्राइस है, उनको अगर हम सीधा कैश दे देंगे ट्वेंटी टू रुपीज़ तो उनका साफ दिख रहा है टू रुपीज़ उनका गेन होगा उनका। अब हमारा भी तो निकालना है, आगे देख लेते हैं। बोला कि शेयर ऑफ बीसीडी लिमिटेड को ट्वेंटी टू रुपीज़ दिया जाएगा और ईच शेयर ट्वेंटी टू रुपीज़ दिया जाएगा। एज्यूम करो कि पी रेशियो चेंज नहीं होगा, यानी एएफसी का जो पी रेशियो वही रहेगा, एज्यूम करो। तो आगे हम देखते हैं, कुछ डेटा तो देंगे लोग यहाँ पर। अब यहाँ पर आप देखिए ईपीएस दिया हुआ है एएफसी का और बीसीडी का, तो एएफसी का ईपीएस हमें एट दिया हुआ है इस बार थर्ड पार्ट में दिया हुआ है। तो ईपीएस अगर एएफसी का एट है और एएफसी का प्राइस हमें पता है हंड्रेड है, तो हंड्रेड डिवाइड बाई एट से हमारा पी रेशियो आ जाएगा ना, ट्वेल्व पॉइंट फाइव पी रेशियो हमने निकाला, ये सिर्फ थर्ड पार्ट के लिए, ये पहले नहीं था ईपीएस वगैरह, अभी बताया इन्होंने। तो प्राइस हंड्रेड है, ईपीएस एट है, जिससे मैंने ट्वेल्व पॉइंट फाइव पी रेशियो निकाल लिया। अब प्रॉफिट भी टोटल निकालूंगा, देखो एट रुपीज़ ईपीएस है और नंबर ऑफ शेयर्स है टेन लाख, तो टेन लाख इंटू एट कितना होगा, एट्टी लाख होगा प्रॉफिट हमारा। और बीसीडी का कितना, बीसीडी का फाइव लाख शेयर्स है और टू पॉइंट फाइव उनका है, तो उनका प्रॉफिट होगा twelve point five lakh, five lakh into two two point five, तो टोटल प्रॉफिट आफ्टर मर्जर कितना आएगा, नाइन्टी टू पॉइंट फाइव लाख होगा। Total profit after merger ninety two point five lakh होगा, ये हमें पता चला। और नंबर ऑफ शेयर्स कितने होंगे after merger, number of shares तो मेरे भाई टेन लाख ही रहेंगे, क्योंकि उनको शेयर्स नहीं दे रहे, पैसे दे रहे हैं। तो बोलोगे सर नंबर ऑफ शेयर्स बाद में टेन लाख ही रहेंगे, जी हाँ टेन लाख रहेंगे, पर यहाँ पर एक बात है, हम उनको कैश पैसे देंगे, कितने कैश पैसे देंगे, तो जो कैश पैसे हम उनको देंगे ना, उसमें लिखा हुआ है कि हमारा इंटरेस्ट लगेगा, हम बोरो करके पैसे देंगे उनको, और टेन परसेंट हमारा इसमें इंटरेस्ट लगेगा। मुद्दे की बात यह कि यहाँ पर टैक्स इग्नोर्ड है, अगर टैक्स होता तो कुछ और कहानी होती, वो भी मैं बता दूंगा, बाई चांस क्या पता है इस क्वेश्चन में एग्जाम में टैक्स डाल दे। तो मेरी बात ध्यान से सुनो, हम उनके फाइव लाख शेयर होल्डर को ट्वेंटी टू रुपीज़ देंगे, यानी हम हंड्रेड टेन लाख रुपीज़ उनको पैसे देंगे बोरो करके। तो अगर हम इतना पैसा बोरो करेंगे तो हमारा इसमें टेन परसेंट इंटरेस्ट भी तो लगेगा सालाना, सालाना हमारा इलेवन लाख रुपीज़ इंटरेस्ट का खर्चा लगेगा। बट अगर टैक्स होता है इसमें तो हम नेट ऑफ टैक्स लेते हैं, हम बोलते हैं इलेवन लाख तो फिर खर्चा लगेगा नहीं, उसमें हमें टैक्स बेनिफिट भी तो मिलेगा। तो अगर टैक्स होता तो मान लो थर्टी परसेंट टैक्स होता तो इलेवन लाख का सेवेंटी परसेंट हम खर्चा मानते हैं, बट यहाँ पर टैक्स इग्नोर है तो पूरा का पूरा इलेवन लाख लेंगे। हम बोलेंगे नाइन्टी टू पॉइंट फाइव लाख हमारी कमाई नहीं, उसमें से इलेवन लाख हमारे इंटरेस्ट का खर्चा हो जाएगा। टैक्स का डेटा नहीं है तो इग्नोर किया हमने, तो नाइन्टी टू पॉइंट फाइव माइनस eleven यानी एटी वन पॉइंट फाइव लाख का फायदा है हमारा। टोटल प्रॉफिट होगा फ्यूचर में डिवाइड बाय टेन यानी एट पॉइंट वन फाइव हमारा क्या होगा फ्यूचर में, देख लो आप ईपीएस आएगा हमारा। ये देखिए फ्यूचर में ईपीएस एट पॉइंट वन, आपको मैं दिखा देता हूँ एकदम अच्छे से। आफ्टर मर्जर देखो टेन लाख शेयर्स ही रहेगा, उनको कोई असर नहीं मिलेगा। टोटल प्रॉफिट आफ्टर मर्जर क्या होगा, एट्टी लाख हम कमाएंगे, वो लोग ट्वेल्व लाख फिफ्टी थाउजेंड कमाएंगे, बट उसमें ये इलेवन लाख जो है इंटरेस्ट का खर्चा जो है माइनस हो जाएगा। नेट ऑफ टैक्स ही एज्यूम करें क्योंकि टैक्स रेट नहीं दिया हुआ है।
ये देखो इतना प्रॉफिट होगा divide by number of shares, EPS after merger आ गया। इसी ईपीएस आफ्टर मर्जर में आप पी रेशियो लगा दो जो हमने निकाला था 12.5, तो पी रेशियो लगा दिया हमने, तो क्या आ गया हमारा प्राइस आ गया 101.88 आ गया हमारा। तो अब देखिए यहाँ पर अब गेन कैसे निकालेंगे, पहले 100 और 20 था, अब क्या हुआ 101.88 हमारा प्राइस होगा आगे, तो हमारा तो गेन 1.88 का हुआ। अब कितने बच्चे यहाँ पर ऐसा गलती मत कर देना कि सर यहाँ पर भी हम 101.88 का कितना ले, अरे लेना ही नहीं है, यहाँ पर सीधा आप 22 कैश दे रहे हो, तो यहाँ पर सीधा 22 कैश दे रहे हैं, तो सीधा 22 ही लेना है आपको, बात खत्म यहाँ पर। तो हमारा गेन आएगा 1.88 और उनका गेन आएगा 2 रुपीज़, बस बात खत्म। तो ये लास्ट वाला पार्ट थोड़ा सा क्या पता एग्जाम में आप नहीं कर पाओ अगर प्रैक्टिस नहीं करोगे तो एग्जाम के लिए आपको लास्ट वाला पार्ट एकदम सिंपल रखना है। पहले तो पी रेशियो निकाल लो आप, पहले तो पी रेशियो निकाल दोगे, प्राइस और अर्निंग से पी रेशियो निकाल दिया, फिर टोटल प्रॉफिट पता करो। टोटल प्रॉफिट पता किया इतना 80 लाख हमारा है, उनका इतना है, और आप इंटरेस्ट का कितना खर्चा होगा ये माइनस कर देना। फिर total profit divide by number of share से ईपीएस आएगा, पी रेशियो लगा के प्राइस आ जाएगा, फिर आप ये गेन और लॉस निकालो, बस बात खत्म। तो ये क्वेश्चन आप प्रैक्टिस करोगे, ये क्वेश्चन आप प्रैक्टिस करना। एलडीआर के 3 क्वेश्चन बताइए, ये 3 क्वेश्चन जरूर से प्रैक्टिस कर लीजिएगा, अच्छा रहेगा। प्रैक्टिस नहीं करोगे तो दिक्कत आ सकती है, तो जरूर से ये क्वेश्चन आप प्रैक्टिस कर लीजिएगा। बताइए अभी तो हमने क्या क्या पता है, जितने थोड़े बहुत जो भारी क्वेश्चन थे वो क्वेश्चन हमने अच्छे से कर लिए। एक बार मुझे बता दीजिए समझ में आया कि नहीं, और अगर समझ में आया तो लाइक जरूर से लाइक करके मुझे जरूर से बताएगा कि समझ में आया कि नहीं। अगर समझ में आ रहा है तो मैं समझ जाऊंगा लाइक कर रहे हो, लाइक नहीं करो तो मैं समझ जाऊंगा, ठीक है। बोलो समझ में आ गया एकदम अच्छे से। Gain to BCD limited is two point two twenty two point two two as per S M. क्या कहना चाहते हो? नहीं सही है, आपका कुछ गलत बता रहा हूँ। बोलो सब कुछ ठीक है? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन करें मैं। In third part gain to BCD is 22.22 कैसे आया ये? उनकी प्राइस 20, हम उनको 22 दे रहे हैं तो 22.22 कैसे होगा बताओ मुझे आप ही। बोल रहे हो तो एक बार देख लेता हूँ। कौन सा क्वेश्चन था ये?
नाइन नहीं ठीक है, तो टू है और वन पॉइंट एट एट है, कौन सी दुनिया से आए हो? अच्छा ये वाला क्या पॉइंट नंबर टू का बोल रहे हो क्या? पॉइंट नंबर टू में मैंने कितना निकाला है? ये चार इन्होंने फोर से मल्टीप्लाई करके बताया, उस हिसाब से बताया। मतलब इन्होंने क्या किया मैं बता देता हूँ, जो फाइव पॉइंट फाइव फाइव है ना इंटू फोर से मल्टीप्लाई करके बता दिया। चलो देख लेता हूँ एक बार। मतलब इन्होंने चार शेयर होल्डर की बात बताई। अगर आप चार शेयर होल्डर का लोगे, हम क्यों चार का लेंगे, हम तो एक का लेंगे। अगर आप फाइव पॉइंट फाइव फाइव को इंटू फोर कर दोगे तो आपका ट्वेंटी टू पॉइंट टू टू आएगा मेरे, यस ट्वेंटी टू पॉइंट टू आएगा। बट एक शेयर होल्डर की तो हम कंपैरिजन करके बता दें, ये चार का क्यों बता रहे मुझे समझ में नहीं आया। हम तो एक सिंगल शेयर होल्डर की बात बताएंगे, है ना। रुक जाओ, फाइव लाख शेयर होल्डर है, उनको चार के बदले एक मिला है। अच्छा चार के बदले एक मिला है क्या? तब शायद हो सकता है। Price per share before acquisition twenty है। ये जो चार के बदले एक मिला है ना, वो एक का एक्यूमुलेट करके बता रहे हैं, मैं ही सही हूँ, वो चार का बदली एक का करके बता रहे हैं। तो इस हिसाब से आप इसको एट्टी पकड़ोगे और इसको twenty five point five five into four करोगे, एक का ही बताना चाहिए वही। यहाँ पर आप समझ रहे हो मैं, मैं गलत नहीं हूँ, ऐसे ही गलत है, है ना। एक का बता, एक सिंगल शेयर होल्डर का बताएंगे ना, एक सिंगल शेयर होल्डर कितना कमा रहा है, उन्होंने चार करके बताया है, तो वो प्रॉब्लम है। आप चलो ठीक है, आप एग्जाम में चाहो तो चार करके ट्वेंटी टू पॉइंट टू टू बता दीजिएगा अगर आपको बुक का मैच कराना है, ठीक है। चलो तो अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, दैट इज क्या बोलते हो, अंगार है बाकी, अरे ऐसा नहीं, बाकी सब भी अंगार है, आप सभी अंगार हो। चलो ठीक है, क्वेश्चन नंबर थर्टी वन करते हैं। The equity share of X Y Z limited are currently being traded at rupees twenty four per share. ये क्वेश्चन अच्छा एग्जाम में पूछा जा सकता है। ट्वेंटी फोर पर शेयर में करंटली ट्रेड कर रही है। एक्स वाई जेड लिमिटेड का total ten lakh equity shares outstanding है नंबर, और प्रोमोटर फोर्टी परसेंट शेयर होल्ड करके रखें, यानी प्रोमोटर के पास फोर लाख शेयर।
है ना। तो आप देखो total ten lakh shares outstanding है, एक शेयर का दाम ट्वेंटी फोर रुपीज़ है, तो total market capitalisation two forty lakh का हो गया। और पी क्यू आर जो है ना इस एक्स वाई जेड को खरीदना चाहता है, इससे सिनर्जी बेनिफिट मिलेगा और ये प्रेजेंट वैल्यू ऑफ सिनर्जी बता रहे हैं एटी लाख रुपीज़। तो आप सोचो अगर P Q R X Y Z को खरीदेगा तो मैक्सिमम कितना देगा, एक तो टू फोर्टी लाख रुपीज़ दे देगा जो उनकी मार्केट वैल्यू है, twenty four per share into ten lakh करके टू फोर्टी लाख दे देगा एक तो, और दूसरा अगर सिनर्जी बेनिफिट होगा तो मैक्सिमम में ये एट्टी लाख भी ले लेगा, ठीक है, सिनर्जी बेनिफिट होगा ये भी मैक्सिमम दे देंगे। Further P Q R feels that management of X Y Z has been overpaid with better motivation, lower salaries and fewer perks will lead to savings of rupees four lakh. यानी फ्यूचर में हम क्या करेंगे, ये जो पी क्यू आर के जो मैनेजमेंट है ना, सॉरी एक्स वाई जेड के जो मैनेजमेंट है ना, ये क्या कर रहे हैं पता है, घपलाबाजी कर रहे हैं। वो घपलाबाजी के चक्कर में ना कंपनी का प्रॉफिट कम हो रहा है। अगर घपलाबाजी बंद हो जाएगा ना तो फोर लाख रुपीस का सेविंग होगा और जिसके चलते कंपनी का आज का प्रेजेंट वैल्यू थर्टी लाख में और बढ़ेगा। यानी कहने का मतलब कंपनी में घपलाबाजी हो रहा है जिसके चलते कंपनी का प्रॉफिट कम सो हो रहा है और वो प्रॉफिट कम सो होने की वजह से उनकी मार्केट कैपिटलाइजेशन भी आज में कम हो रही है। तो रियल में मार्केट कैपिटलाइजेशन कितनी होगी पता है, एक तो टू फोर्टी लाख अभी है, जब बाद में घपला बंद कर देंगे तो थर्टी लाख से मार्केट कैप और बढ़ जाएगा और हमारे साथ जुड़ने की वजह से एटी लाख का क्या होगा, सिनर्जी बेनिफिट भी मिलेगा। तो टोटल इनकी वैल्यू कितनी हुई पता है, थ्री फिफ्टी लाख टोटल इनकी वैल्यू आगे जाके हो जाएगी। आगे जाके सिनर्जी की वजह से एट्टी लाख बढ़ जाएगा और घपला बंद हो जाएगा तो प्रॉफिट बढ़ेगा, तो उससे प्राइस भी अपने आप बढ़ जाएगा। यानी फ्यूचर में थ्री फिफ्टी लाख टोटल इसकी मार्केट कैपिटलाइजेशन होगी और नंबर ऑफ शेयर्स कितना है, टेन लाख है, यानी एक शेयर का दाम थर्टी फाइव रुपीज़। तो आपसे पूछा गया कि मैक्सिमम प्राइस कितना दिया जाएगा एक्स वाई जेड के लोगों को, हम बोलेंगे थर्टी फाइव रुपीज़ मैक्सिमम दे सकते, इतना देंगे थोड़े ना, ये मैक्स टू मैक्स है जितना दिया जा सकता है थर्टी फाइव रुपीज़, बात खत्म, ठीक है। अब दूसरे वाले में पूछा कि minimum price X Y Z के मैनेजमेंट अपना शेयर, अपना कंट्रोलिंग इंटरेस्ट देने के लिए कितना मांगेंगे। तो जो एक्स वाई जेड के प्रमोटर फोर्टी परसेंट खा के बैठे हैं, अब बताओ वो कितना पैसा मिनिमम मांगेंगे। देखो एक तो वो मांगेंगे फोर लाख शेयर जो वो होल्ड करके रखे हैं इंटू ट्वेंटी फोर, एक तो ये मांगेंगे वो फोर लाख इंटू ट्वेंटी फोर मांगेंगे कि नहीं मांगेंगे, एक तो नाइन्टी सिक्स लाख मांगेंगे वो, और कुछ मांगेंगे मिनिमम में, मतलब उनको सिनर्जी, सिनर्जी मिनिमम में नहीं आएगा, एक्स वाई जेड को तो पता ही नहीं होगा क्या सिनर्जी होगा भी या नहीं, तो वो मिनिमम नाइन्टी सिक्स लाख मांगेंगे। एक और चीज़ मांगेंगे, पता है क्या, जो घपलाबाजी करे उनको तो पता है, वो बोलेंगे यार अगर हम बेच देंगे तो हमारा घपलाबाजी तो बंद हो जाएगा, तो घपलाबाजी बंद हो जाएगा, उसका प्रेजेंट वैल्यू भी वो मांगेंगे। तो थर्टी लाख का क्या फोर्टी परसेंट मांगेंगे, पूरा थर्टी लाख मांगेंगे? आपको पता है पूरा थर्टी लाख मांगेंगे, क्यों पता है? आपने देखो, आपने मार्केट कैप का तो फोर्टी परसेंट ले लिया, चलो ठीक है, पर घपलाबाजी का फोर्टी परसेंट नहीं होगा। एक्स वाई जेड बोले ये तो घपला हम खाते हैं सारा का सारा, ये थोड़े ना हम फ्री फ्लोट में लोगों को देते हैं, ये तो हमारी कमाई है पूरी की पूरी थर्टी लाख, तो ये पूरा थर्टी लाख घपलाबाजी में लेंगे। तो कल अल्टीमेटली कितना लेंगे, वन ट्वेंटी सिक्स लाख इनको हमें देना पड़ेगा इनके फोर लाख शेयर्स के बदले।
इनको देना पड़ेगा हमें 126 लाख डिवाइड बाय फोर, यानी मिनिमम प्राइस वो मांगेंगे थर्टी। तो मतलब हम मैक्सिमम प्राइस सबको थर्टी फाइव देंगे और ये मिनिमम प्राइस मांगेंगे कितना, थर्टी वन पॉइंट फाइव, और बाकी अदर वाले तो मिनिमम प्राइस कितना, ट्वेंटी फोर ही, बस बात खत्म। तो ये देखो ये घपला ध्यान में रखना थर्टी लाख वाला, ठीक है। तो ये सिंपल क्वेश्चन था, फटाफट करवा दिया। अब ये क्वेश्चन ठीक सिंपल क्वेश्चन है, करवा देता हूँ ये फटा। अब तो सिंपल क्वेश्चन है बचे हैं, आगे कुछ कुछ क्वेश्चन आएंगे। क्वेश्चन थर्टी सिक्स है ये पहले करवा देता हूँ, फिर R T P M T P में कुछ क्वेश्चन आएंगे और एक बैंक वाला क्वेश्चन है वो आएगा। तो चलो एक काम करता हूँ, पहले दो अच्छे क्वेश्चन करा देता हूँ, एक तो बैंक वाला क्वेश्चन करा देता हूँ और एक ये फॉर्चून वाला क्वेश्चन करा देता हूँ। पहले कौन सा प्रेफर करोगे, पहले बैंक वाला कर ले क्या, समय नहीं लगेगा फिर मर्जर में कुछ ज़्यादा दम बचेगा नहीं फिर। यस सही जा रहे हैं हम, बहुत सही जा रहे हैं। चलो अभी बैंक वाला क्वेश्चन कराता हूँ मैं आप लोगों को। आ जाइए बैंक are वाला क्वेश्चन। ये बैंक वाला क्वेश्चन कराने से पहले एक बार छोटा सा कंसेप्ट मैं आपको बता देता हूँ। देखिए फटाफट बताऊंगा मैं। मान लो ये बैंक्स की बैलेंस शीट है, इसका paid up share capital reserve, इन्होंने कस्टमर से डेपॉजिट लिया, अदर लाइबिलिटी, और ये बैंक क्या करती है, इन्वेस्टमेंट करती है। गवर्नमेंट सिक्योरिटीज में इन्वेस्टमेंट किया है, शेयर्स में इन्वेस्टमेंट किया है, होम लोन दिया है, कार लोन दिया है, अदर लोन दिया है, ये एसेट्स इनके एसेट्स हो गए, कैश हो गया इनका। अब एक बात बताओ, जो इनकी एसेट्स होते हैं ना उसमें रिस्क रहता है। गवर्नमेंट बॉन्ड्स में हालांकि कोई रिस्क नहीं रहता है, बट जो शेयर्स में इन्वेस्टमेंट किया उसमें रिस्क रहेगा, होम लोन जो दिया उसमें भी रिस्क रहता है, कार लोन में भी रिस्क रहता है क्योंकि पास वाला पार्टी डिफॉल्ट कर सकता है, तो इसमें रिस्क रहता है। तो इसी प्रकार से बैंक को क्या करना होता है पता है, रिस्की वेट एसेट्स कैलकुलेट करना होता है और बाद में finally capital adequacy ratio calculate करना होता है। तो हम ऐसे तो बोलेंगे एसेट्स आपको दिख रहे हैं एटी सेवन लाख के, पर रिस्की वेटेड एसेट्स इतना नहीं होता, उसमें हम वेट लगाते हैं उसके रिस्क के अनुसार। तो देखिए अलग अलग एसेट्स हमने लिख दिया सबकी वैल्यू, फाइव लाख, थर्टी फाइव लाख, टेन लाख, नाइनटीन लाख, ये सबका अलग अलग का वैल्यू हमने लिख दिया, ठीक है। कैश को हम कंसीडर ही नहीं करते क्योंकि कैश में कोई रिस्क नहीं रहता आपका, है ना। और गवर्नमेंट सिक्योरिटीज का भी हमने वैल्यू जीरो रखा है क्योंकि इसमें भी कोई रिस्क नहीं रहता। तो गवर्नमेंट सिक्योरिटीज का रिस्की वेटेड एसेट जीरो रहेगा क्योंकि इसमें जीरो परसेंट रिस्क है, और आपका बाकी कैश में भी जीरो ही आएगा। तो रिस्की वेटेड एसेट कैसे निकालेंगे, इन्वेस्टमेंट इन शेयर्स में मान लो वन फिफ्टी परसेंट का रिस्क है, होम लोन में एट्टी परसेंट का रिस्क है, कार लोन में नाइन्टी परसेंट का रिस्क है, अदर लोन में वन सेवेंटी फाइव परसेंट का रिस्क है। तो इसी एसेट में हम रिस्क का वेट लगा के हम रिस्की वेटेड एसेट्स की वैल्यू निकाल और हमें पता चला इतना रिस्की। आपको ये निकालना नहीं एग्जाम में, मैंने बस फटाफट रिवाइज करके बता दिया, क्वेश्चन में दिया हुआ रहेगा। तो ये देखो रिस्की वेटेड एसेट्स आपका इतना है। तो अब आप कैपिटल एडिक्वेसी रेशियो निकाल, कैसे पता है, आप देखोगे कि जितना आपका रिस्की वेटेड एसेट है उसके कंपैरिजन में आपका कितना कैपिटल है। हम बोलेंगे उसके कंपैरिजन में हमारा फोर्टीन लाख का कैपिटल। तो आप देखिए इतना रिस्की वेटेड एसेट है, उसके कंपैरिजन में हमारा फोर्टीन लाख का Paid up capital, share capital plus reserve मिला के। तो आप देखिए कैपिटल एडिक्वेसी रेशियो हम क्या बोलेंगे, हम बोलेंगे हमारे पास 14 लाख का एडिक्वेट कैपिटल है इन रेस्पॉन्स टू इतने का रिस्की वेटेड एसेट, यानी इतना परसेंटेज हमारा कैपिटल है। तो कैपिटल एडिक्वेसी रेशियो कैसे आता है, capital divided by risky weighted asset into hundred कर देते तो परसेंट में आ जाता है, इंटू हंड्रेड नहीं करेंगे तो पॉइंट में आएगा, अगर हंड्रेड नहीं करता तो पॉइंट वन थ्री फोर एट आता। यानी कैपिटल एडिक्वेसी रेशियो आपको ध्यान में रखना है, कैसे निकालोगे, capital divided by risky weighted, ये आप ध्यान में रखिएगा, ठीक है। इस तरीके से आप निकालोगे। अब ये समझ में अगर आया तो अब मैं आपको ये क्वेश्चन करा सकता हूँ। देखिए क्वेश्चन नंबर 32 एग्जाम के लिए काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ध्यान दीजिएगा। Bank R was established in 2005 and doing banking in India. The bank is facing do or die situation. There are problems of gross NPA at 40%. ये बैंक आर की बुरी हालत है और इनका ग्रॉस एनपीए बता दिया 40% का एनपीए और कैपिटल एडिक्वेसी रेशियो भी 4% इन्होंने बता दिया। इसके अलावा net worth of the bank is not good, shares are not traded regularly और इसकी प्राइस अभी चल रही है एट रुपीज़। तो इन्होंने क्या क्या डेटा दिया, इन्होंने बोला इनका एनपीए 40% है, यानी नॉन परफॉर्मिंग एसेट, जितना लोन दिया है उसमें 40% पैसे डूबत खाते वाले, और कैपिटल एडिक्वेसी रेशियो 4% का है और आपका प्राइस जो चल रहा है वो एट रुपीज़। आरबीआई ने सजेस्ट किया कि या तो इस बैंक को बंद करो या दूसरी अच्छी बैंक के साथ मर्ज हो जाओ। तो बैंक पी जो है वो प्रोफेशनली मैनेज बैंक है जिसका एनपीए देखो कितना है, सिर्फ 5% है और इनका कैपिटल एडिक्वेसी रेशियो भी अच्छा है 16% है, हालांकि इनका कैपिटल एडिक्वेसी रेशियो सिर्फ 14% है और प्राइस भी इनका 128। तो सबसे पहले अभी हमें क्या करना है, देखो इन्होंने बैलेंस शीट के साथ इन्होंने बोला जो स्वैप रेशियो होगा ना, यानी जो बैंक आर यहाँ पर एक्वायर, बैंक पी यहाँ पर एक्वायरर है, सॉरी राइट साइड वाला एक्वायरर है, गलती मत करना, ये एक्वायरर है, ये टारगेट कंपनी। तो यहाँ पर क्वेश्चन ने क्या बोला, जो एक्सचेंज रेशियो होगा उसमें आपको क्या करना है पता है, आर पी को एक्वायर करेगा, जो स्वैप रेशियो होगा वो देखो चार अलग अलग टर्म्स में निकालना है, चारों पे वेट लगाना, एनपीए, सीआर, ये सब के बेसिस में। तो मुझे तो पहले कैपिटल एडिक्वेसी रेशियो जानना है, पता है मुझे 4% है और मेरा क्या इधर कैपिटल एडिक्वेसी रेशियो इधर 16% है, ये मुझे पता है। एनपीए भी मुझे पता है, इधर कितना है 40% है, इधर 5% एनपीए है। मार्केट प्राइस क्या हमें पता है, मार्केट प्राइस दिया हुआ है देखो 8 और 128, और बुक वैल्यू, तो बुक वैल्यू भी हमारा यहाँ से आ जाएगा। देखो बुक वैल्यू कितना है ये हम निकाल लेते हैं, ये देखो इसका बुक वैल्यू है 210, इसका है 6000, तो 210 डिवाइड बाई 14 होगा, 140 लाख का शेयर कैपिटल है, फेस वैल्यू 10 है, मतलब 14 लाख शेयर्स हो गए, और इधर 500 का 10 यानी 50 लाख का इधर शेयर्स हो गया हमारा, तो इससे बुक वैल्यू आ जाएगा। 210 बाई 14 कितना होता है, इधर बुक वैल्यू पर शेयर आया 15, उधर आएगा आपका 50, 120, यस 50 500 आएगा ना, यस 120 आएगा। तो आपका देखिए बुक वैल्यू पर शेयर से भी हम कंपेयर कर लें।
ये हम कंपेयर कर लेंगे। तो हम एक्सचेंज रेशियो तो आराम से निकाल लेंगे। कैसे निकालेंगे, देखो स्वैप रेशियो ही पूछा हमसे सबसे पहले, ये हम आराम से निकालेंगे। देखिए एनपीए हमें पता है दोनों का क्या है, फोर्टी परसेंट और फाइव परसेंट। एनपीए लास्ट में निकालेंगे। देखो पहले अगर मैं प्राइस बेसिस में एक्सचेंज रेशियो बताऊं, उनका हम यहाँ पर कौन है, बैंक आर और बैंक पी, हम एक्वायरर है। हमारा इस बार उल्टा करना कि राइट साइड में एक्वायरर है, लेफ्ट साइड में एक्वायर, ये गलती मत करना। हमारा वन ट्वेंटी एट है, उनका एट है, तो एक्सचेंज रेशियो क्या होगा, एट बाय वन ट्वेंटी एट। और बुक वैल्यू के हिसाब से एक्सचेंज रेशियो क्या होगा, फिफ्टीन बाय वन ट्वेंटी। देखो eight by one twenty eight, fifteen by one twenty. Capital adequacy ratio के हिसाब से क्या होगा, फोर बाय सिक्सटीन। ये भी ठीक है, क्योंकि जितना ज़्यादा कैपिटल एडिक्वेसी उतना अच्छा होता है, प्राइस भी ज़्यादा अच्छा होता है, बुक वैल्यू भी ज़्यादा अच्छा होता है। पर ध्यान से सुनो, एनपीए ज़्यादा हुआ वो अच्छा नहीं होता है। तो यहाँ पर आपको मन करेगा फोर्टी बाय फाइव करूँ, क्योंकि टारगेट डिवाइड बाय एक्वायरर, पर ऐसा करोगे नहीं, क्योंकि एनपीए जितना कम उतना अच्छा होता है। तो यहाँ पर आप फोर्टी बाय फाइव नहीं कर सकते, फाइव बाय फोर्टी करोगे। समझ में आया? क्योंकि जितना कम हो उतना अच्छा होता है। तो यहाँ पर तो फोर बाय सिक्सटीन किया, एट बाय वन ट्वेंटी एट किया, फिफ्टीन बाय वन ट्वेंटी किया, लेकिन एनपीए में ध्यान रखना फाइव बाय फोर्टी करोगे ना कि फोर्टी बाय फाइव। उल्टा करना होता है एनपीए में, क्योंकि एनपीए खराब होता है ज़्यादा होने पर। तो देखिए फाइव बाय फोर्टी करके मैंने सबका स्वैप रेशियो निकाल लिया। अब इसी में जो वेट दिया हुआ ये ये वेट में लगा दूंगा, बात खत्म। मेरा वेट लगाने पर एक्सचेंज रेशियो आ जाएगा। तो एक्सचेंज रेशियो इन्होंने पूछा, स्वैप रेशियो हमने बता दिया। अब ये बोल रहे हैं how many shares are to be issued. तो एक्सचेंज रेशियो अगर हमने निकाला पॉइंट वन टू फाइव और बैंक पी के टोटल शेयर्स कितने हैं, फोर्टीन लाख शेयर्स है, फोर्टीन लाख इंटू क्या करोगे, पॉइंट वन टू फाइव करोगे, यानी one point seven five lakh shares हम उनको देंगे। ये देखिए one point seven five lakh shares हम उनको दे देंगे। अब ये बैलेंस शीट बनाने बोल रहे, एकदम सिंपल है बैलेंस शीट बनाना। तो मैं बताऊं कैसे बैलेंस शीट बनाएंगे। देखो बैंक पी का बैलेंस शीट हूबहू बना दो, five hundred, fifteen hundred, forty thousand, twenty five hundred, five hundred, fifteen hundred, forty thousand, twenty five hundred हूबहू बना दिया। और बैंक पी का भी मैंने क्या किया, एसेट साइड हूबहू लिख दिया, twenty five, two thousand, fifteen thousand, twenty seven thousand, two thousand. ये देखिए मैंने ब्लैक पेन से लिख दिया, ये सारे वही डेटा लिख दिया। अब मैं क्या करूंगा, बैंक पी को एक्वायर करूंगा, तो उसके सारे एसेट्स एंड लाइबिलिटीज को अपने बैलेंस शीट में डाल दूंगा। शेयर कैपिटल रिजर्व से हमें मतलब नहीं उनका, उनको तो हम अपने एसेट्स देंगे, तो हम उनके क्या करेंगे, लाइबिलिटी सारे ले लेंगे, एसेट सारे ले लेंगे। Four hundred, eleven hundred, thirty five hundred, hundred. देखिए four hundred, eleven hundred, thirty five hundred, hundred, ये तो जीरो था उनका, तो ये सारे एसेट ले लिए, लाइबिलिटी भी इधर सारे ले लिए। अब हम देखेंगे उनका नेट एसेट कितना लिया हमने। तो देखो four hundred plus eleven hundred, fifteen hundred, five thousand one hundred minus four eight nine zero, तो five thousand one hundred minus four eight nine zero, हमने नेट एसेट्स टू हंड्रेड टेन का लिया, जो उनकी बुक वैल्यू थी, टू हंड्रेड टेन का नेट एसेट लिया है। उस पर हमने उनको कितना दिया है, one point seven five lakh shares दिए है ऑफ रुपीज़ टेन ईच, यानी हमने पीसी कितना दिया, One point seven five into ten, seventeen point five का शेयर्स दिया हमने, तो ये देखिए सेवनटीन पॉइंट फाइव का पीसी दिया है, तो टू हंड्रेड टेन में से सेवनटीन पॉइंट फाइव हमने पीसी दिया जो कि शेयर में चला गया, बाकी ninety one ninety two point five आपका रिजर्व एंड सब। कुछ नहीं करना बैलेंस शीट बनाने के लिए, अपना बैलेंस शीट पूरा बना लो, उनके एसेट्स एंड लायबिलिटीज डाल दो, जो नेट एसेट है देख लो पीसी कितना दिया है, डिफरेंस क्या होता है, रिजर्व एंड सरप्लस या गुडविल होता है, तो डिफरेंस हमने कैपिटल रिजर्व दिखा दिया, बैलेंस शीट मैच हो गया, बस बात खत्म। पॉइंट नंबर थ्री भी हमारा हो गया। अब ये क्या बोल रहे पता है, पॉइंट नंबर थ्री भी कर लिया। अब ये बोल रहे कैलकुलेट करके बताओ capital adequacy ratio and gross NPA. तो इसके लिए हमें पता है क्या चाहिए होता है, रिस्की वेटेड एसेट जानना पड़ेगा, तभी तो हम कैपिटल एडिक्वेसी रेशियो बता सकते हैं। रिस्की वेटेड एसेट जाना होगा। जैसे हमने ये तो बता दिया कि दोनों का मिला के हमारी मर्ज कंपनी का कैपिटल कितना है, ये दोनों ही तो होगा, दोनों का मिला के कैपिटल ये आफ्टर मर्जर। तो आफ्टर मर्जर हमने देखा था कैपिटल एडिक्वेसी रेशियो निकालने के लिए हमें कैपिटल तो पता चल गया, रिस्की वेटेड एसेट्स भी तो पता करना है। ये हम कैसे पता करेंगे? देखिए अगर आपके पास कैपिटल एडिक्वेसी रेशियो है, ठीक है, और आपको क्या चाहिए, कैपिटल चाहिए, कैपिटल भी अगर आपके पास है तो आपका रिस्की वेटेड एसेट आ जाएगा। जैसे मुझे पता है capital adequacy ratio equal capital divided by risky weighted asset होता है। कैपिटल एडिक्वेसी रेशियो फोर परसेंट है पी आर का और पी का है सिक्सटीन परसेंट, और कैपिटल पी का कितना है, पी का कैपिटल है टू हंड्रेड टेन, आर का सिक्स थाउजेंड है, तो two hundred ten by R W है और इधर six thousand divide by R W है, तो आर डब्ल्यू ए हमारा कितना आएगा फिर two hundred ten by four percent होगा, यानी five two five zero risky weighted asset इधर आ गया। और इधर इसकी बात करूं R W A divide equal six thousand divide by sixteen percent, यानी थर्टी सेवन थाउजेंड फाइव हंड्रेड इसका आ गया। आप देखिए thirty seven thousand five hundred हमारा आर का है रिस्की वेटेड एसेट और फाइव टू फाइव जीरो किसका है, पी का है, तो four two seven five zero risky weighted asset हो गया। तो अब हम कैसे निकालेंगे, ये देखो four two seven five zero risky weighted asset है और दोनों का मिला के कैपिटल आप दोनों का मिला के टोटल कर लीजिए, ये आपका सिक्स टू वन जीरो, तो आपका इससे कैपिटल एडिक्वेसी रेशियो आएगा। यानी कैपिटल एडिक्वेसी रेशियो निकालने के लिए आपको चाहिए कैपिटल और रिस्की वेटेड एसेट। तो हमारे पास कैपिटल और रिस्की वेटेड एसेट्स नहीं था, हमारे पास क्या था, कैपिटल था और कैपिटल एडिक्वेसी रेशियो था। तो कैपिटल और कैपिटल एडिक्वेसी रेशियो की मदद से हमने रिस्की वेटेड एसेट निकाल लिया है ना, capital divide by capital adequacy ratio. तो आप शॉर्टकट के लिए एग्जाम के लिए ऐसे ध्यान में रख सकते हो, रिस्की वेटेड एसेट कैसे निकालोगे, कैपिटल को divide, capital divided by capital adequacy ratio, ये आपका रिस्की वेटेड। ये आप एग्जाम के लिए ध्यान में रखना चाहो तो रख सकते हो। इससे आपका रिस्की वेटेड एसेट आ गया, नीचे दोनों का रिस्की वेटेड एसेट लिख दिया, ऊपर दोनों का मिला के कैपिटल लिख दिया, बैलेंस शीट से मिल जाएगा ये आपका कैपिटल एडिक्वेसी रेशियो आ गया। अब ग्रॉस एनपीए की बात करें तो एनपीए किसमें होता है, एडवांस जो देते हैं उसमें तो एनपीए होता है, तो एडवांस दोनों का मिला के कितना है, ये है दोनों का मिला के, दोनों का मिला के एडवांस है थर्टी थाउजेंड फाइव हंड्रेड, दोनों का मिला के। एनपीए कितना हुआ, बैंक आर का एनपीए फोर्टी परसेंट हो गया, यानी फोर्टीन हंड्रेड का इसका एनपीए हुआ है, और बैंक पी का एनपीए तो फाइव परसेंट ही है, यस, तो ट्वेंटी ये थर्टीन फिफ्टी होगा। तो दोनों का मिला के एनपीए कितना है टू सेवन फाइव जीरो, दोनों का मिला के एनपीए है और दोनों का मिला के एडवांसेस है थर्टी थाउजेंड फाइव हंड्रेड। तो थर्टी थाउजेंड फाइव हंड्रेड में से टू सेवन फाइव जीरो का एनपीए हुआ तो मतलब आपका परसेंटेज कितना हुआ, nine point zero one percent आ रहा है, नाइन पॉइंट जीरो। तो ये बैंक आर वाला क्वेश्चन सिंपल है, ये एकदम सिंपल है। तो आपको करना क्या मैं आपको बता देता हूँ। यहाँ पर देखिए डेटा सारा दिया हुआ है, एक्सचेंज रेशियो निकाल लिया, नंबर ऑफ शेयर्स निकाल लिया, बैलेंस शीट आराम से बना लोगे। उसके बाद capital adequacy ratio, capital divide by R W A करके कैपिटल एडिक्वेसी रेशियो निकाल लिया, और ग्रॉस एनपीए में क्या करना है, एनपीए डिवाइडेड बाय एडवांसेस, बस एनपीए डिवाइड बाय एडवांसेस रख दोगे आप, कितना एनपीए हुआ डिवाइड बाय एडवांस, बस बात खत्म। तो इसी के साथ हमने ये वाला भी क्वेश्चन, बैंक आर वाला क्वेश्चन भी अच्छा सा क्वेश्चन था, ये हमने फटाफट सलटा लिया, खत्म कर लिया। अब मैं आपको एक और क्वेश्चन कराऊंगा, अच्छा क्वेश्चन है ये, बैंक आर वाला R D L D R में ले लो, ये वाला क्वेश्चन एल डी आर में रख लो, बैंक आर वाला। अब हम नेक्स्ट करेंगे क्या पता है, नेक्स्ट मैं आपको कराऊंगा क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स, फटाफट से जो फॉर्चून इंडिया लिमिटेड वाला क्वेश्चन हम फटाफट से करते हैं। चलिए, the following information is relating to Fortune India Limited, जिसके दो डिवीजन है, एक फार्मा डिवीजन है और एक fast moving consumer goods division है, यानी एक ही कंपनी है जिसके दो डिवीजन है। पेड अप शेयर कैपिटल आपका दिया हुआ फॉर्चून इंडिया लिमिटेड का, जो Fortune India Limited company existing company जिसके दो डिवीजन है, उसका बोला three thousand lakh shares of rupees one each, यानी फॉर्चून इंडिया लिमिटेड के कितने शेयर्स हैं, three thousand lakh shares of rupees one each. अब फॉर्चून इंडिया लिमिटेड ने सोचा कि वो क्या करेगा पता है, इसकी जो फार्मा डिवीजन है ना उसको डिमर्ज कर देगा, उसको डिमर्ज करके निकाल देगा और बना देगा नई company Fortune Pharma Limited first April two thousand nine से। यानी अभी एक ही कंपनी है फॉर्चून इंडिया लिमिटेड, बाद में फॉर्चून इंडिया लिमिटेड में से एक डिवीजन निकल के उसे अलग कंपनी बना दिया जाएगा। तो अभी एक कंपनी, बाद में दो कंपनी हो जाएगी, एक फॉर्चून इंडिया एक फॉर्चून फार्मा। तो देखिए फॉर्चून इंडिया लिमिटेड की इन्होंने क्या किया, बैलेंस शीट दिया हुआ थर्टी फर्स्ट मार्च टू थाउजेंड नाइन को, और आपका डीमर्ज कब हो रहा है फर्स्ट अप्रैल टू थाउजेंड नाइन को। तो ये वाली फॉर्चून इंडिया लिमिटेड की जो बैलेंस शीट है ये बिफोर डीमर्जर है, यानी इसके अंदर बोथ दोनों डिवीजन होगा, दोनों डिवीजन का एसेट लाइबिलिटी होगा, क्योंकि थर्टी फर्स्ट मार्च टू थाउजेंड नाइन का ये बता रहा है। लेकिन अब फॉर्चून फार्मा तो कब बनेगा, फर्स्ट अप्रैल टू थाउजेंड नाइन को बनेगा। तो फॉर्चून फार्मा का ये आपका आफ्टर डीमर्जर फॉर्चून फार्मा को क्या एसेट मिला ये बता दिया। तो पहली बात मेरी ये सुनो आप, आपको पहले ये पता करना है कि फॉर्चून इंडिया लिमिटेड का टोटल नेट एसेट कितना था बिफोर डीमर्जर। आप देख लो यहाँ पर सारे एसेट सारे एसेट में से आप लाइबिलिटी माइनस कर दोगे, आपको पता चलेगा कि 45,000 का इनका नेट एसेट था फॉर्चून इंडिया का थर्टी फर्स्ट मार्च को। उसके नेक्स्ट डे इन्होंने क्या किया, इनको एसेट्स एंड लाइबिलिटीज जो दिया इनको 21,000 का नेट एसेट दे दिया। तो आप मुझे बताइए फॉर्चून इंडिया लिमिटेड का थर्टी फर्स्ट मार्च को 45,000 का नेट एसेट था, एसेट माइनस लाइबिलिटी कर दीजिए, और उसमें से इन्होंने क्या किया, नेक्स्ट डे फर्स्ट अप्रैल को फॉर्चून फार्मा को दे दिया 21,000 का एसेट। तो 24,000 का देखा जाए तो नेट एसेट बाद में बचेगा किसका, फॉर्चून इंडिया लिमिटेड। अब क्वेश्चन हमसे क्या बोल रहे हैं, क्वेश्चन हमसे ये बोल रहे हैं कुछ निकालने को डेटा बोल रहा है, चलो ठीक है, हम ये तो हमने पता कर लिया, अब हम आगे देखते हैं, फर्दर क्वेश्चन देखते हैं आगे क्या बोल रहे हैं। Board of directors have decided to issue necessary equity shares of Fortune Pharma Limited of rupees one each without any consideration. और कंसिडरेशन देगा भी क्यों, क्योंकि शेयर होल्डर तो जो फॉर्चून इंडिया लिमिटेड के हैं वही आगे जाके फॉर्चून फार्मा के होंगे, क्योंकि स्प्लिट हो रहा है कंपनी और कुछ नहीं हो रहा, फायदा नहीं हो रहा, बस स्प्लिट हो रहा है। तो अब आगे देखिए बिना किसी कंसिडरेशन के दिया जाएगा। दोनों कंपनी का प्रॉफिट आफ्टर टैक्स बता दिया 2009-10 का, यानी आफ्टर डीमर्जर दोनों कंपनी का प्रॉफिट बता दिया और आफ्टर डीमर्जर दोनों कंपनी का मार्केट प्राइस बता दिया। तो एक कंपनी का बताया, फॉर्चून फार्मा का मार्केट प्राइस बताया, पी रेशियो दोनों कंपनी का बता दिया। अब एक बात सुनो, हमें तो फॉर्चून इंडिया का एक और डेटा पता है, फॉर्चून इंडिया के तो अपने 3000 लाख शेयर से ही हमें पता है। तो आप सुनिए, फॉर्चून इंडिया लिमिटेड का प्रॉफिट दिया हुआ कितना, 11,400 लाख, और फॉर्चून इंडिया के नंबर ऑफ शेयर्स है 3000, तो फॉर्चून इंडिया का ईपीएस आ गया 3.8, और फॉर्चून इंडिया का प्राइस तो नहीं बताया, फॉर्चून इंडिया का पी रेशियो उन्होंने बता दिया। एफएमसीजी सेक्टर ही तो फॉर्चून इंडिया ने लेके रखा हुआ है, फार्मा तो बेच दिया, तो इंटू फोर्टी टू कर दीजिए आप, यानी 159.6 आएगा किसका प्राइस, फॉर्चून इंडिया लिमिटेड। तो वह फॉर्चून इंडिया लिमिटेड का 159.6 आ चुका है। अब यहाँ पर आप देखो फॉर्चून फार्मा को अगर आप देखोगे तो फॉर्चून फार्मा का प्राइस बता दिया और पी रेशियो बता दिया। तो प्राइस और पी रेशियो बता देगा तो उससे हम क्या निकाल सकते हैं, ईपीएस निकाल सकते हैं, price divide by P ratio. Price है 24.5, पी रेशियो है 25, तो 0.98 हमने क्या किया, ईपीएस निकाल लिया। तो ईपीएस आया कितना, 0.98 आया किसका, फॉर्चून फार्मा का। कैसे निकाला, price divide by P ratio. और फॉर्चून फार्मा का प्रॉफिट भी हमारे पास है 1470, तो प्रॉफिट डिवाइडेड बाय ईपीएस कर देंगे, नंबर ऑफ शेयर पता चल जाएगा, 1470 डिवाइडेड बाय 0.98, यानी इससे हमें पता चला फॉर्चून फार्मा ने 1500 शेयर्स इशू। अब आपको ये समझ में आएगा, यहाँ पर देखिए अच्छे से करवाया मैंने, प्रॉफिट दोनों का दिया हुआ है, नंबर ऑफ शेयर्स इसका गिवन था 3000 लाख, तो हमने क्या किया, इससे ईपीएस निकाल लिया और पी रेशियो गिवन था, हमने प्राइस निकाल लिया। इधर इनका ये दोनों डेटा दिया दिया हुआ था, तो ये दोनों डेटा की मदद से हमने ईपीएस निकाला, प्रॉफिट हमारे पास था, ईपीएस हमने निकाला, इन दोनों की मदद से हमने नंबर ऑफ शेयर्स। तो मैंने तो मिसिंग फिगर्स के हिसाब से यहाँ पर डाला है, पर आप ये समझ लो ये आपने डिटरमाइन किया है, ये मैंने लिखा हुआ भी तो रेड में, ये देखो डिटरमाइन किया हमने, ये हमने डिटरमाइन किया, जो रेड पेन से लिखा हुआ है ये हमने डिटरमाइन किया। तो इस प्रकार मैंने ये पता कर लिया कि नंबर ऑफ शेयर्स जो दिया गया है वो कितना दिया गया, फिफ्टीन हंड्रेड लाख शेयर्स दिया गया है। तो अब आप मुझे बताइए, अब क्वेश्चन हमसे क्या पूछा है कि रेशियो बताओ कितना शेयर्स दिया गया फॉर्चून फार्मा को। तो देखो फॉर्चून फार्मा ने शेयर दिया है फिफ्टीन हंड्रेड शेयर्स, किसको, फॉर्चून इंडिया के शेयर होल्डर को, फॉर थ्री थाउजेंड शेयर्स हेल्ड। जो थ्री थाउजेंड शेयर होल्डर थे ना, थ्री थाउजेंड लाख शेयर होल्डर, उनको फिफ्टीन हंड्रेड शेयर्स दिया। तो एक्सचेंज रेशियो क्या होगा, पॉइंट फाइव। हमें ये पता चल गया एक्सचेंज रेशियो पॉइंट फाइव है। एक्सपेक्टेड मार्केट प्राइस पूछा फॉर्चून इंडिया का, हमने निकाला था वन फिफ्टी नाइन पॉइंट सिक्स, और बुक वैल्यू पर शेयर पूछ रहा है दोनों कंपनी का। तो दोनों कंपनी का बुक वैल्यू तो हमने निकाला था, फॉर्चून इंडिया का ट्वेंटी फोर थाउजेंड रहेगा और फॉर्चून फार्मा का ट्वेंटी वन थाउजेंड रहेगा। Divide by number of shares कर दो आप, नंबर ऑफ शेयर्स इंडिया का थ्री थाउजेंड है, फार्मा का कितना है फिफ्टीन हंड्रेड है। इससे आया कितना, एट आया, और इधर आएगा कितना वन पॉइंट फोर आएगा, सॉरी फोर्टीन आएगा। तो अब देखो, अब मैं एक ये निकाला, बस खत्म कहानी आपका। बट मैं एक चीज़ बताना चाहता हूँ कि क्या शेयर होल्डर का इससे कुछ फायदा हुआ, नहीं हुआ। देखो शेयर होल्डर का पहले एक शेयर का क्या वैल्यू था, फोर्टी फाइव थाउजेंड पहले नेट एसेट थे, नंबर ऑफ शेयर्स था थ्री थाउजेंड, तो पहले एक शेयर का भाव था फिफ्टीन रुपीज़। आफ्टर मर्जर जो शेयर होल्डर है उनको फॉर्चून इंडिया का एक शेयर मिलेगा एट रुपीज़ का, फॉर्चून फार्मा का तो आधा शेयर मिलेगा सेवन रुपीज़ का, तो एट और सेवन मिला के फिफ्टीन ही हो रहा है, यानी कोई फ़ायदा घाटा नहीं होने वाला। बस मुझे ये बताना था, मैंने आपको बता दिया। तो थर्ड पार्ट में ये देखो एग्जाम के लिए ये हमने किया और हमने बुक वैल्यू पर शेयर बता दिया सबका। बाद में later on Fortune India limited का बिफोर डीमर्जर देखो book value per share fifteen rupees था, फॉर्चून फार्मा का जो नेट एसेट मिला नंबर ऑफ शेयर्स ये हमने लिख दिया फिफ्टीन, और इंडिया का तो थ्री थाउजेंड ही रहेगा बाद में भी, उससे हमने ये निकाल लिया। तो आगे पहले फिफ्टीन रुपीज़ था शेयर होल्डर का, आगे जाके इनको तो एक शेयर के बदले आधा शेयर मिला ना, तो सेवन रुपीज़ इधर फ़ायदा मिला और इधर एट रुपीज़, तो फिफ्टीन रुपीज़ इधर मिला के दोनों आगे, नो प्रॉफिट नो लॉस ही होने वाला है। तो देखिए एक्सचेंज रेशियो पॉइंट फाइव है, मार्केट प्राइस भी वन फिफ्टी नाइन पॉइंट सिक्स। तो क्वेश्चन एक बार आपने अपना दिमाग थोड़ा खटा लिया ना, तो ये सब क्वेश्चन तो एकदम पानियों की तरह हो जाएगा। क्वेश्चन में कुछ खास दम ही नहीं, पानी के जैसे हो जाएगा ये सब जो मैंने करवा रहा हूँ। अब एक और क्वेश्चन है जो मैं आपको करवाता हूँ, चलिए फटाफट।
आ जाओ, एक और क्वेश्चन जो है, ये क्वेश्चन भी एग्जाम में पूछा जा सकता है, क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव में कराता हूँ, और एक ओरिजिनल शेयर होल्डर वाला भी क्वेश्चन है, वो भी जल्दी जल्दी कराऊंगा। देखिए question number thirty five, T limited and E limited are in the same industry, the former is in negotiation for acquisition of the latter. तो टी और ई जो है ना वो सेम इंडस्ट्री में, पहला वाला दूसरे के साथ नेगोशिएशन करना चाहता है, मतलब सिंपल सी बात है, टी ई को एक्वायर करेगा। टी लिमिटेड और ई लिमिटेड का क्या दिया हुआ है देखो, शेयर आउटस्टैंडिंग दिया हुआ है ट्वेल्व लाख और सिक्स लाख शेयर्स आउटस्टैंडिंग। डेट में बता दिया टेन परसेंट डिबेंचर है और इन दोनों का डेट फंड भी बता दिया। Earning before interest and depreciation and tax बताया इन्होंने, E B I D A T बताया, प्रॉफिट नहीं बताया, E B I D A T बताया, मार्केट प्राइस भी बता दिया। पॉइंट नंबर वन में क्या बोला कि टी लिमिटेड ई लिमिटेड को एक्वायर करेगा और इसे वो कंसीडरेशन क्या देगा पता है, seven times E B I D A T reduce by outstanding debt, यानी इनका जो E B I D A T है one one five point seven one, इसका सेवन टाइम्स देगा और माइनस कर देगा आउटस्टैंडिंग डेट से। ये सेवन टाइम्स हो गया, माइनस करेगा आउटस्टैंडिंग डेट इनका कितना टू फोर्टी, यानी five sixty nine point nine seven देगा, है ना, five sixty nine point nine seven consideration देगा। तो कैसे देगा, अपने शेयर से देगा, अपना एक शेयर का दाम कितना है टू ट्वेंटी टू भी डिस्चार्ज लिखा हुआ है ना बाय ओन शेयर्स, तो ये जो five sixty nine point nine seven lakh shares देगा ये कैसे देगा, टू हंड्रेड ट्वेंटी से डिवाइड करके, यानी two point five nine lakh shares दिया जाएगा। तो हमने ये निकाला नंबर ऑफ शेयर्स कितना दिया जाएगा, इतना कंसीडरेशन देना है, एक शेयर का दाम टू ट्वेंटी है, two point five nine lakh shares दिया जाएगा। तो पहले ये पूछा नेट कंसीडरेशन बताओ, बता दिया, नंबर ऑफ शेयर्स बताओ, बता दिया, ईपीएस आफ्टर मर्जर बताओ, ये भी बता देंगे, दोनों का मिला के प्रॉफिट निकालना पड़ेगा इसके लिए। ये वाला मत ले लेना, इसमें से आपको इंटरेस्ट माइनस करना है, डेप्रिसिएशन तो कुछ है नहीं, टैक्स माइनस करना है, तब जब प्रॉफिट आएगा वो प्रॉफिट को टोटल कंबाइन करोगे, divide by number of shares करोगे। तो अब थर्ड वाले पार्ट में थोड़ा सा आपको मेहनत करना है, E B I D A T में इंटरेस्ट माइनस करोगे, जो इंटरेस्ट है ना रेस्पेक्टिव टेन परसेंट ऑफ five eighty, two forty का ट्वेल्व पॉइंट फाइव परसेंट, ये इंटरेस्ट आप माइनस करोगे, फिर टैक्स माइनस करोगे, फिर जो प्रॉफिट आएगा ये प्रॉफिट आपको लेना है, है ना। तो ये दोनों प्रॉफिट आपको लेना है यहाँ पर। तो टू फोर्टी लाख और सिक्सटी लाख यानी टोटल मिला के प्रॉफिट कितना होगा, थ्री हंड्रेड लाख का प्रॉफिट होगा। और नंबर ऑफ शेयर्स बाद में कितना रहेगा, हमारा शेयर्स तो वही का वही रहेगा ट्वेल्व लाख, उनको हमने शेयर्स दिया टू पॉइंट फाइव नाइन यानी fourteen point five nine lakh shares होगा। इससे हमने ईपीएस आफ्टर एक्विजिशन निकाल लिया, ये भी निकाल लिया ईपीएस आफ्टर मर्जर। अब ये बोल रहे कि प्राइस बताओ, तो प्राइस के लिए तो पी रेशियो चाहिए, तो पी रेशियो कैसे निकालेंगे, तो पी रेशियो क्या हमारा दिया हुआ है यहाँ पर क्वेश्चन है, नहीं दिया हुआ, कोई बात नहीं, लेकिन इन्होंने प्रॉफिट तो दिया हुआ है।
प्रॉफिट दिया हुआ है उससे ईपीएस निकल जाएगा और प्राइस तो दिया हुआ ही, तो प्राइस बाय ईपीएस से हमने पी रेशियो निकाले यहाँ पर, क्योंकि आप देखो प्रॉफिट से ईपीएस निकल जाएगा, profit divide by number of share EPS निकल जाएगा। प्राइस क्वेश्चन हमें दिया हुआ है तो उससे हमने क्या निकाल लिया, पी रेशियो निकाल लिया। तो यही पी रेशियो अगर आप इस ईपीएस में लगा दोगे 20.56 में एक्वायर का 11 पी रेशियो लगा दोगे तो प्राइस भी आ जाएगा। तो पॉइंट नंबर 4 में प्राइस भी आ गया। फिर बोला एडवांटेज बताइए एक्विजिशन का। तो देखिए एक्विजिशन का एडवांटेज क्या होता है, मैंने एक साथ ही दोनों का लिख दिया। एनर्जी बेनिफिट मिलता है, कॉस्ट कम हो जाता है, है ना, क्योंकि दोनों मिला के ऑपरेट करते तो बहुत सारे खर्चे बच जाते हैं, ऑपरेशन करने का एफिशिएंसी बढ़ जाता है, कंपटीशन एलिमिनेट हो जाता है, मार्केट शेयर अच्छा मिल जाता है हमें क्योंकि हम मोनोपोली मार्केट क्रिएट कर सकते हैं। एडवांटेजेस कुछ है जो थ्योरी में लिख दीजिएगा। तो केस 1 तो मैंने खत्म कर दिया, ये पहला केस, दो केस दिया हुआ यहाँ पर। दूसरा केस में एक तो इन्होंने बोला पहला केस में कि टी जो है ईबीआईटी का 7 टाइम्स देगा रिड्यूस बाय आउटस्टैंडिंग डेट। दूसरा में क्या बोल रहा पता है, ई लिमिटेड मांग रहा है टी लिमिटेड से कि उसे 2 शेयर के बदले 1 शेयर दो और टैक्स रेट 30% है। 2 शेयर के बदले 1 शेयर मांग रहा है, तो उनके शेयर्स कितने, 6 लाख, 6 लाख के ब-, दो, दो के बदले 1 देंगे तो 6 लाख के बदले कितना देंगे, 3 लाख शेयर्स हम उनको देंगे। तो जो उनको हम 2.59 लाख शेयर्स देने की बात कर रहे थे वो लालची हो गए, वो 3 लाख शेयर्स मांग रहे। तो अगर उनको 3 लाख शेयर्स देंगे तो कंसिडरेशन कितना होगा, 3 लाख इंटू 220 करके, हमारा एक शेयर का दाम 220 है तो कंसिडरेशन 660 लाख हो जाएगा। नंबर ऑफ शेयर्स हम उनको 3 लाख देंगे। ईपीएस कितना आएगा, दोनों का मिला के जो प्रॉफिट हमने निकाला हुआ है कितना, 300 lakh, profit divide by number of shares कितना होगा, हमारा शेयर्स 12 लाख है, उनको 15 लाख देंगे, यानी 20 रुपीज़ ईपीएस आफ्टर एक्विजिशन होगा। अब प्राइस कैसे निकालेंगे, पी रेशियो तो हमने ऑलरेडी निकाला हुआ है 11, तो प्राइस 220 आ जाएगा, बस बात खत्म। सेकंड वाले पार्ट में आपको माथा पच्ची कम करनी पड़ेगी। तो देखिए 20 आया, फिर प्राइस हमने पी रेशियो पहले से निकाला हुआ था लगा दिया, और ये एडवांटेजेस तो पता ही है। इस प्रकार ये क्वेश्चन भी आप प्रैक्टिस कर लेना, ये मिनी एलडीआर मान सकते हो। नहीं चाहिए एलडीआर में, नहीं क्यों दूँ मैं, नहीं जरूरत है इसको, नहीं देता हूँ, छोड़, मिनी भी नहीं देता हूँ अभी, जस्ट एक बार सॉल्व कर लेना, एलडीआर की जरूरत नहीं। चलो तो ये सारा क्वेश्चन फॉर्चून फार्मा भी करवा दिया, ये सब भी करवा ही दिया मैंने। ये क्वेश्चन नंबर 37 सॉल्व कर लोगे, एकदम कुछ है ही नहीं जान इस क्वेश्चन। बस क्वेश्चन नंबर 37 में ये ध्यान रखना, हम जो जो एसेट से रियलाइज कर रहे हैं वो ले रहे हैं। बच्चों का डाउट आता है सर प्लांट में आपका करा देता हूँ, क्वेश्चन नंबर 37 में एक दो मिनट तो लगे। देखो क्वेश्चन नंबर 37 में क्या बोला, टाइगर लिमिटेड लियोपार्ड को एक्वायर करना चाहता है और लियोपार्ड की ये बैलेंस शीट। तो यहाँ पर बोला शेयर होल्डर ऑफ लियोपार्ड जो है ना उसको हम क्या देंगे, 2 शेयर के बदले 1 शेयर देंगे उनको, हम 2 शेयर के बदले 1 शेयर दे देंगे। और हमारा एक शेयर का मार्केट प्राइस भी तो जानना पड़ेगा हमें, वो दिया हुआ है कि नहीं दिया हुआ है, 15 रुपीज़ दिया हुआ है हमारा एक शेयर का मार्केट। तो उनको 2 शेयर के बदले 1 शेयर यानी 35,000 शेयर देंगे, हमारा एक शेयर का दाम 15 रुपीज़ है। तो ये हमारा पीसी में आएगा एक हमारा, है ना। और उनको डिबेंचर्स भी हम देंगे, डिबेंचर होल्डर को 13% डिबेंचर यानी 3 लाख का हम डिबेंचर भी देंगे।
ये हमने बोला डिबेंचर भी देंगे। फिर आगे क्या बोला हमने कि डेटर्स और इन्वेंट्री से हमारा टू लाख रियलाइज हो जाएगा, इन दोनों को बेच के हमें टू लाख मिलेगा, कैश तो हमें फिफ्टी थाउजेंड का फिफ्टी थाउजेंड मिलेगा। अब प्लांट एंड इक्विपमेंट ये नहीं लेना है, प्लांट एंड इक्विपमेंट के लिए इन्होंने क्या बोला कि हमारा कैश फ्लो जनरेट होगा, आगे जाके ना हम हर साल five lakh rupees cash flow generate करेंगे और लास्ट में प्लांट को बेच के टू लाख मिलेगा हमें। तो प्लांट का वैल्यू इन यूज निकालेंगे, जैसे एफ आर में पढ़ते थे ना, इस प्लांट एंड इक्विपमेंट का वैल्यू इन यूज निकालो, वही हमारा फेयर वैल्यू होगा। तो फ्यूचर में जो हम कमाएंगे उसकी फेयर वैल्यू होगी, उसकी प्रेजेंट वैल्यू देख लो, ये देखो यहाँ पर मैंने निकाला है, हम फ्यूचर में हर साल फाइव लाख कमाएंगे छः साल तक, लास्ट में टू लाख में बेचेंगे तो nineteen lakh twenty four thousand हम मानेंगे हमारा प्लांट से रियलाइज होगा, जो कि प्रेजेंट वैल्यू है। तो ये प्लांट से हमारा nineteen lakh twenty four thousand realise होगा। तो देखिए प्लांट से nineteen lakh twenty four thousand होगा, डेटर्स इन्वेंट्री से टू लाख और कैश से फिफ्टी थाउजेंड, यानी nineteen lakh twenty four thousand plus two lakh fifty thousand इतना हमारा रियलाइज होगा। Twenty one lakh seventy four thousand हमारा रियलाइज होगा। हम देंगे क्या इनको? इनको डिबेंचर वाले को थ्री लाख दे देंगे। क्रेडिटर एंड अदर लाइबिलिटी के लिए इन्होंने कुछ बोला? कुछ नहीं बोला। अच्छा, एक्सटर्नल लाइबिलिटीज को हम सेटल करेंगे फाइव लाख रुपीस में, यानी ये जो एक्सटर्नल लाइबिलिटीज है ना, इनको फाइव लाख रुपीस देके सेटल करेंगे। तो हम क्या करें, थर्टी फाइव थाउजेंड इंटू फिफ्टीन, यानी शेयर होल्डर को हम पैसा दे रहे हैं five lakh twenty five thousand, debenture वाले को डिबेंचर दे देंगे इतने का, तो ये हमारा ऑब्लिगेशन रहेगा फ्यूचर का। और अदर लाइबिलिटीज हम सेटल करेंगे फाइव लाख में, इतना हम पैसा देंगे, इन्हें thirteen lakh twenty five thousand हम पैसा देंगे, टोटल हमारा ऑब्लिगेशन, और हमें मिल रहा है twenty one lakh seventy four thousand. तो twenty one lakh seventy four thousand हमें मिल रहा है और हम देंगे thirteen lakh twenty five thousand, यानी eight lakh forty forty nine thousand हमारा गेन है। हम बोलेंगे प्रोजेक्ट को एक्सेप्ट कर लो। ये देखो नेट बेनिफिट हमारा एट लाख फोर्टी थाउजेंड है। मैंने फटाफट समझाया, मैं एग्री करता हूँ, आप ये देख लेना शेयर से कितना गया, कैश कितना दिया सेटल करने के लिए, लाइबिलिटी, डिबेंचर कितना इशू किया, ये हमने पैसा दिया है और ये हमें मिलेगा। तो प्लांट को देखिए हमने प्रेजेंट वैल्यू जो आया कैश फ्लो का, वही प्लांट का वैल्यू हमने माना, नेट बेनिफिट हमारा एट लाख फोर्टी नाइन थाउजेंड आ गया, बस बात खत्म। ये क्वेश्चन भी हमने कर दिया, अच्छे से कर लिया ये वाला क्वेश्चन। अब मैं देखता हूँ क्या क्वेश्चन, ये क्वेश्चन भी अच्छा क्वेश्चन है। चलो, The CEO of a company thinks that shareholders always look for EPS. Therefore, he considers maximization of EPS as his company's objective. His company's current net profit are 80 lakh and P ratio 10.5 दिया हुआ है। यानी आपका CEO of company EPS के बारे में बहुत फोकस करता है और कंपनी क्या करना चाह रही है, कंपनी का प्रॉफिट बता दिया और ये दूसरी कंपनी को खरीदना चाहती है। ये अपने ईपीएस को बढ़ाने की टैक्टिक्स है। तो आप देखिए हमारी प्रॉफिट 80 लाख है और हमारा पी रेशियो भी हमें दिया हुआ है। तो प्रॉफिट को मैं पी रेशियो से मल्टीप्लाई कर दूंगा तो मेरा क्या आ जाएगा, मार्केट कैप आ जाएगा।
ईपीएस को करते तो पी रेशियो आता है, प्रॉफिट को सीधा पी रेशियो से मल्टीप्लाई करेंगे तो मार्केट कैप आएगा। देखिए प्रॉफिट को पी रेशियो से मल्टीप्लाई करने पर मार्केट कैप आ गया दोनों का। अब आगे क्या लिखा हुआ है, he wants to buy another firm जिसका प्रॉफिट और पी रेशियो दिया हुआ है, जिससे मार्केट कैप इसका भी निकाल लिया। What is the maximum exchange ratio which the CEO should offer so that he could keep EPS at the current level given that current market price 42 और 105 दिया हुआ है। तो अगर करंट मार्केट प्राइस दिया हुआ है, मार्केट कैप हमारे पास है, तो नंबर ऑफ शेयर्स पता कर लेंगे, क्योंकि मार्केट कैप तो हमने निकाली है total profit divide by P ratio से, total profit into P ratio से मार्केट कैप निकाला, प्राइस भी दिया हुआ है तो नंबर ऑफ शेयर्स पता कर लिया। अब ईपीएस भी पता कर लो, नेट प्रॉफिट है, नंबर ऑफ शेयर्स पता चल गया तो ईपीएस भी पता चल गया। अब ये बोलना चाह रहे कि ईपीएस को सेम लेवल में, मतलब ईपीएस के बेसिस में शेयर्स एक्सचेंज हो, तो एक्सचेंज रेशियो क्या होगा, 10.5 डिवाइड बाय 4, यानी ये आपका एक्सचेंज रेशियो होगा। 2.625 शेयर्स देंगे उनको, उनके कितने शेयर्स के बदले, उनके शेयर्स कितने, 1.5 लाख शेयर्स के बदले जो हमने डिटरमाइन किया, 1.5 इंटू 2.625, यानी इतना शेयर्स हम उनको देंगे। तो ये हमसे इन्होंने पूछा क्या है, एक्सचेंज रेशियो पूछा, हमने बता दिया। तो ये पूछा इन्होंने, इन्होंने एक्सचेंज रेशियो पूछा था, बस बात खत्म, हमने बता दिया एक्सचेंज रेशियो, है ना। एक्सचेंज रेशियो क्या है, ये वाला, ये आंसर है। फिर सेकंड पार्ट में क्या बोलना चाह रहे हैं कि अगर मान लो सीईओ जो है फंड बोरो करे 15% में और ये कैश दे के अगर बाई करें, फंड ये कैश दे के बाई करे तो कितना बाई करें ताकि इसका ईपीएस मेंटेन हो। अपना ईपीएस को मेंटेन करना चाहते हैं और कंपनी भी खरीदना चाहते हो और अपना ईपीएस भी मेंटेन करना चाहते हो, तो मेरी बात सुनिए, इसका खुद का ईपीएस तो खुद के प्रॉफिट से मेंटेन हो जाएगा। तो आप यानी कहने का मतलब आप इतना इसका जो प्रॉफिट है इसको आप सेक्रीफाइस कर सकते हो बाद में। तो कहने का मतलब ये हम कितना पैसा उसको दें, हम उतना पैसा उसको देंगे कि जितना बोरो करने पर फ्यूचर में हमारा इतना ही इंटरेस्ट लगे, क्योंकि ये प्रॉफिट तो हमें चाहिए अपना ईपीएस को मेंटेन करने के लिए। ये प्रॉफिट बाद में जो हम कमाएंगे एक्वायरी से, टारगेट कंपनी से इतना पैसा कमाएंगे ना, ये हम इंटरेस्ट दे सकते हैं फ्यूचर में। तो इतना हम इंटरेस्ट दे सकते हैं, है ना, 15.75 लाख, जिससे हमारा ईपीएस मेंटेन हो जाएगा। और हमारा इंटरेस्ट रेट कितना, 15%, यहाँ टैक्स रेट दिया हुआ है तो 15% नहीं मानेंगे, 15% माइनस 0.30, यानी कितना लेंगे, 10.5% मांगेंगे। आपको याद है एक क्वेश्चन मैंने बताया था, वहाँ पर भी ऐसा ही चीज़ किया था हमने A F C B C D वाले में, लेकिन वहाँ पर टैक्स रेट दिया हुआ नहीं था तो सीधा पूरा इंटरेस्ट रेट लिया था हमने, जो इंटरेस्ट रेट था आपका 10% था शायद, पूरा ही लिया था। अगर वहाँ पर भी टैक्स रेट होता तो 7% लेते हम, क्योंकि हम यहाँ पर नेट प्रॉफिट आफ्टर टैक्स वाला ही, हमारा रियल में इंटरेस्ट 15% लगेगा नहीं, इफेक्टिवली 10.5% लगेगा। तो हम क्या बोलेंगे, 15.75 हम दे सकते हैं और ये आपका 10.5% के इक्विवेलेंट में है।
Fifteen point seven five divide by ten point five percent, यानी हम वन फिफ्टी लाख बोरो करके पैसा दे सकते हैं मैक्सिमम। तो मैक्सिमम अमाउंट हम वन फिफ्टी लाख दे सकते हैं। अब फ्यूचर में क्या होगा, देखो फ्यूचर में हम कमाएंगे कितना, ninety five point seven five कमाएंगे, आफ्टर टैक्स ninety five point seven five हम कमाएंगे, लेकिन वन फिफ्टी लाख पे आफ्टर टैक्स हमारा कितना लग जाएगा, टेन पॉइंट फाइव परसेंट हमारा इंटरेस्ट लगेगा आफ्टर टैक्स, यानी इसमें फिफ्टीन पॉइंट सेवन फाइव हमारा इंटरेस्ट लगेगा, हमारे हाथ एट्टी लाख आएगा और हमारा अपना शेयर्स कितना है, ट्वेंटी लाख है, हम अपना ईपीएस मेंटेन कर लेंगे, बात खत्म, है ना। तो आप अपना ईपीएस मेंटेन करना अगर आपको है तो आप उनका प्रॉफिट को डिवाइडेड बाई नेट इंटरेस्ट से कर दो, लोन अमाउंट आ जाएगा, आपको अमाउंट बोल बोलिए ये क्वेश्चन हो जाएगा। एग्जाम में ट्विस्ट डाल सकते हैं चाहे तो, कैसे बोलेंगे कंपनी अपना ईपीएस मेंटेन करने के साथ साथ अपना प्रॉफिट को टेन परसेंट से बढ़ाना चाहती है, तो उनका जो प्रॉफिट है कितना एटी लाख है, अगर वो टेन परसेंट से बढ़ाना चाहती है तो मतलब वो एटी एट लाख प्रॉफिट पहुंचाना चाहती है, यानी एट लाख और एक्स्ट्रा उनको प्रॉफिट चाहिए, तो मैक्सिमम वो कितना दे पाएगी, सेवन पॉइंट सेवन फाइव। फिर आप सेवन पॉइंट सेवन फाइव को डिवाइड करोगे टेन पॉइंट, बात खत्म। तो आपको थोड़ा सा दिमाग अपना लगाना, अपना दिमाग लगाओगे तो एकदम आराम से क्वेश्चन होगा, टेंशन की कोई बात ही नहीं है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी भी मैं फटाफट कराता हूँ आपको। मैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थर्टी नहीं करूँगा, आप खुद से कर लीजिएगा, आराम से हो जाएगा, सिंपल सा क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन कराऊंगा मैं आपको। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन में एक प्रॉब्लम है, वो भी मेरा मुझे आपके साथ डिस्कस करना है। तो चलिए पहले क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी कराता हूँ, फिर फोर्टीन कराऊंगा, उसके बाद मेरे ख्याल से ये तो आगे आ जाएंगे, कॉर्पोरेट वैल्यूएशन के कुछ कुछ क्वेश्चन आ जाएंगे। उसके बाद मैं आपको ब्रेक देके बड़े क्वेश्चन जो R T P M T P के कुछ क्वेश्चन है और एक के एल एम लिमिटेड वाला क्वेश्चन है, वो क्वेश्चन कराऊंगा। तो चलिए पहले अभी मैं आपको कराता हूँ कौन सा क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी कराता हूँ। बहुत जल्दी हो गया हमारा, अभी तक तो कितना ढाई बजे बैठे थे, साढ़े तीन, साढ़े चार, पाँच बजे, ढाई घंटे से पढ़ रहे क्या हम? चलो बहुत बढ़िया, अगर पढ़ रहे तो ज़्यादा टाइम लगेगा नहीं अब हमें। क्वेश्चन भी तो अच्छा खासा कवर हो रहा है। देखिए यस लिमिटेड एक्वायर करना चाहता है नो लिमिटेड को, कैश फ्लोज दिया हुआ है यस और मर्ज एंटिटी का, यानी यस और नो का नहीं दिया हुआ है, यस का इंडिविजुअल कैश फ्लो दिया हुआ है और जब ये एक्वायर कर लेगा नो लिमिटेड उसके बाद मर्ज एंटिटी का कैश फ्लो दिया। बोला अर्निंग्स कितना होगा, फाइव परसेंट ग्रोथ होगा विदाउट मर्जर, लेकिन मर्ज करने के बाद सिक्स परसेंट का ग्रोथ होगा। कॉस्ट ऑफ कैपिटल दिया हुआ है फिफ्टीन परसेंट और आपका फाइव ईयर्स का इकोनॉमी लाइफ आपका फाइव ईयर्स का। अब यहाँ से हम क्या निकाल सकते हैं, यस लिमिटेड का प्रेजेंट वैल्यू निकाल सकते हैं बिजनेस। कैसे, ये one seventy five, two hundred, three twenty three, forty three, fifty को हम खींचेंगे किससे, फिफ्टीन परसेंट से खींचेंगे, बट ये सिर्फ पाँच साल तक नहीं है। आगे यहाँ पर इन्होंने बोला कि कांस्टेंट ग्रोथ होगा, मतलब ये लाइफ टाइम तक चलेगा। समझ में आया, लाइफ टाइम तक ये चलेगा हमारा। तो सिक्स ईयर सेवेंथ ईयर आगे जाके भी धंधा हमारा चलते जाएगा, ऐसा नहीं ग्रोथ के साथ फाइव परसेंट ग्रोथ हमारा कांस्टेंट ग्रोथ होगा। तो हम सिक्स ईयर का कैश फ्लो क्या लेंगे, थ्री फिफ्टी में ये आगे जाके फाइव परसेंट से बढ़ेगा।
Three sixty seven point five होगा। देखिए आप फर्स्ट पाँच साल का कैश फ्लो लिया, सिक्स ईयर का मेरा कैश फ्लो सिक्योरिटी वैल्यूएशन में हमने पढ़ा है कि जहाँ से कांस्टेंट ग्रोथ शुरू हो जाएगा, है ना, जहाँ से हमारा कांस्टेंट ग्रोथ शुरू हो जाएगा। मैंने स्पीड में पढ़ा है तो क्वेश्चन पढ़ाने में थोड़ी दिक्कत हुई थी, मैं आपको बता दे रहा हूँ क्या लिखा हुआ है कि फाइव परसेंट का ग्रोथ होगा विदाउट मर्जर, सिक्स परसेंट का ग्रोथ होगा with merger after five years, पाँच साल के बाद, और पाँच साल का तो डेटा दिया हुआ, फाइव ईयर्स के बाद ये ग्रोथ होगा, चलेगा ज़िंदगी भर, ये स्टेबल ग्रोथ पे आ जाएगा पाँच साल के बाद, क्योंकि पाँच साल का तो डेटा दिया हुआ ही इन्होंने हमें। तो सिक्स ईयर का आपका होगा ये कैश फ्लो। हम इंडिविजुअल वाले को तो फिफ्टीन परसेंट से खींच लेंगे, जो ये सिक्स ईयर एंड सोन है इसे हम कैपिटलाइज कर लेंगे इकट्ठा, T one by R E minus G जैसे करते हैं ना, वैसे cash flow by R E minus G. तो three sixty seven point five divide by fifteen percent जो हमारा कॉस्ट ऑफ कैपिटल है, माइनस ग्रोथ फाइव परसेंट है बिफोर मर्जर वाले में, इससे हमारा इसका प्राइस आ जाएगा फिफ्थ ईयर के एंड में, ये सिक्स ईयर एंड सोन का आ जाएगा। फिर इसको भी खींच लेंगे प्रेजेंट वैल्यू में, ऐसे करते करते खींचते खींचते हमारा कितना आया two seven zero eight point nine one five आ गया। सेम ऐसे आफ्टर मर्जर मर्ज एंटिटी की वैल्यू हम निकालेंगे, वो कैसे निकालेंगे, ये सारे कैश फ्लोज जो है इसको खींचेंगे और सिक्स ईयर वाले में सिक्स परसेंट का ग्रोथ लगाना, और फिर इसको आप इकट्ठा कैपिटलाइज करके प्रेजेंट वैल्यू निकालोगे, प्रेजेंट वैल्यू ये। तो हमने ये बताया कि value of Yes limited before merger तो two seven zero eight one nine point nine one five था और आपका आफ्टर डेट इतना वैल्यू हो गया। तो हमसे पूछा क्या गया इन्होंने, इन्होंने पूछा कि यस लिमिटेड की वैल्यू बताओ बिफोर एंड आफ्टर मर्जर। हम बोलेंगे यस लिमिटेड की वैल्यू बिफोर मर्जर ये है, after merger combined entity Yes की ये वैल्यू है, ये बता दिया मर्ज एंटिटी की। और फिर वैल्यू ऑफ एक्विजिशन क्या है, एक्वायर कर रहा जो हमने वो कितनी की वैल्यू एक्वायर की है। हम बोलेंगे देखो पहले हमारी वैल्यू इतनी, अब वैल्यू इतनी हो गई है, तो एक्वायर करने की वैल्यू कितनी है, दोनों का डिफरेंस कितना वैल्यू बढ़ा है वही एक्वायर करने की वैल्यू है, इतनी एक्वायर करने की वैल्यू है, यानी कितना एक्स्ट्रा वैल्यू एड ऑन हुआ है वो है वैल्यू ऑफ एक्विजिशन, हमने बता दिया। फिर थर्ड वाले में बोल रहा है कि गेन और लॉस बताओ शेयर होल्डर का, और इसके लिए एक लाइन पढ़ना है वो मैं पढ़ा देता हूँ। बोला नंबर ऑफ शेयर आउटस्टैंडिंग मान लो दोनों का सेम है, दोनों का सेम है, और कंपनी ने क्या एग्री किया, यस लिमिटेड ने क्या एग्री किया कि वो नो लिमिटेड के एक शेयर के बदले उसको पॉइंट फाइव देगा। सोचो मेरी बात, अगर यस लिमिटेड के भी टेन लाख शेयर्स हैं और नो के भी टेन लाख शेयर्स हैं, क्योंकि सेम बोला है, बट इनको इनके एक के बदले पॉइंट फाइव देगा तो इनको तो फाइव लाख शेयर्स देगा। तो कहने का मतलब ये कि अगर इसका टेन लाख शेयर्स हैं, इसका टेन की जगह फाइव लाख हो जाएगा, तब आधा हो जाएगा। यानी आगे जाके रेशियो ऑफ होल्डिंग क्या होगा पता है, इसका टू बाई थ्री होगा, इसका वन बाई थ्री होगा। मतलब समझो मेरा भी वन शेयर है, आपका भी वन शेयर है, क्योंकि सेम है हमारा बिफोर मर्जर। मर्जर करने के बाद मैं आपको आपके एक शेयर के बदले आपको पॉइंट फाइव दूंगा, तो मेरा तो वन का वन ही रहेगा, आपका वन का पॉइंट फाइव हो जाएगा। तो दोनों का मिला के कितना हुआ वन पॉइंट फाइव। मेरे पास वन शेयर है, one divide by one point five मेरा क्या होगा टू बाई थ्री, और आपका होगा point five divide by one point five, आपका होगा वन बाई थ्री, यानी मेरा होगा टू बाई थ्री, आपका होगा वन बाई थ्री। तो मैं बोलूंगा कि जो आपकी एक्वायर पूरी वैल्यू है, ये five three zero eight point four three seven जो वैल्यू हमारी आई है, इसका टू बाई थ्री तो मुझे मिलेगा।
इतना, और वन बाय थ्री जो है वो नो लिमिटेड को मिला। तो मेरी पहले वैल्यू इतनी थी बिफोर मर्जर और मुझे इतनी वैल्यू मिली टू बाय थ्री के हिसाब से, मतलब मेरा गेन इतना। तो आपको क्या करना है, जो टोटल वैल्यू है हमारी, ठीक है, इसका इसका टू थर्ड मुझे मिल रहा है देखा जाए तो, और मेरा पहले वैल्यू इतना था तो टू थर्ड इसका जितना हो रहा है five three zero eight point four three seven, इसका टू डिवाइडेड बाय थ्री मुझे मिला, इतना मुझे मिला है, और मेरा पहले था two seven zero eight point nine one five, नहीं मेरा एट थर्टी का गेन आ गया मेरा, बात खत्म। तो ये क्वेश्चन में क्या करना आपको, पहले यस लिमिटेड का बिफोर मर्जर निकालना, ध्यान रहे सिक्स ईयर एंड सोन मत भूलना। प्रेजेंट वैल्यू निकालोगे, मर्ज एंटिटी का प्रेजेंट वैल्यू निकालोगे, जो डिफरेंस है वो वैल्यू ऑफ एक्विजिशन हो गया और दोनों का वैल्यू बता दिया। फिर आप कैसे बताओगे दोनों का एक एक शेयर है पर आपको पॉइंट फाइव मिला तो मेरा टू थर्ड रहेगा, आपका वन थर्ड। तो ये जो मर्ज एंटिटी की वैल्यू इसका टू थर्ड माइनस ये मेरा गेन आ जाए। तो ये क्वेश्चन फटाफट कराया मैंने आपको। अब एक क्वेश्चन ये जो है इसमें एक प्रॉब्लम है ये वाला, ये आप ध्यान दीजिएगा, वैल्यू ऑफ ओरिजिनल, ये अच्छे से करवा देता हूँ, एग्जाम में पूछा गया, आगे भी पूछा जा सकता है, पास्ट पेपर मई ट्वेंटी टू में पूछा भी गया और आगे भी पूछ सकता है। देखिए P limited is considering take over of R limited, समझ में तो आ रहा है ना, एक बार बता दो फटाफट से, समझ में तो आ रहा है ना एकदम अच्छे से। P limited is considering take over of R limited by the exchange of four new shares in P limited for every five shares, यानी पी लिमिटेड are को क्या करेगा, एक्वायर करेगा, उसके फाइव शेयर के बदले उसको फोर शेयर ही देगा, यानी five four by five exchange ratio, यानी point eight share four by five लिखता हूँ, पाँच के बदले चार दिया जाएगा, पाँच के बदले चार यानी एक के बदले पॉइंट एट दिया जाएगा। प्रॉफिट बिफोर टैक्स लिखा हुआ, एग्जाम में आप हड़बड़ी में गलती करोगे, ये प्रॉफिट बिफोर टैक्स है, उसमें टैक्स माइनस करने के बाद पैट आएगा आपका। एग्जाम में आप ध्यान दोगे नहीं, आप सोचोगे पैट है और सीधा पैट ले लोगे, गलती कर दोगे। तो कितने सारे बच्चे गलती करते ही है, पिछली बार मई ट्वेंटी टू में भी गलती किया था बहुत सारे बच्चे। तो ये प्रॉफिट बिफोर टैक्स भूलना मत, ये गलती मत करना यहाँ पर आप। तो प्रॉफिट बिफोर टैक्स से नंबर ऑफ शेयर डिवाइड करेंगे नहीं, पहले इसमें से टैक्स हटाना, फिर नंबर ऑफ शेयर से डिवाइड करोगे तो ईपीएस आएगा, फिर पी रेशियो से मल्टीप्लाई करोगे तो प्राइस आएगा आपका, और फिर प्राइस को नंबर ऑफ शेयर से मल्टीप्लाई कर दोगे तो मार्केट कैप आ जाएगा। और वही पहले पूछा मार्केट वैल्यू पूछता। आप देखिए यहाँ पर पीबीटी से मैंने पैट निकाला, फिर नंबर ऑफ शेयर से डिवाइड करके ईपीएस निकाला, फिर पी रेशियो से मल्टीप्लाई करके प्राइस निकाला, फिर मैंने उसको नंबर ऑफ शेयर से मल्टीप्लाई करके मार्केट कैप निकाल लिया, जो इन्होंने पहला पार्ट में पूछा निकाल लिया। अब ये क्या बोल रहे हैं पता है, market value of original share holder, ये मैं आपको करवाऊंगा लास्ट में ताकि कंफ्यूजन ना हो, पहले मैं पूरा करवा देता हूँ, ये टू को भूल जाओ एक बार आप। पॉइंट नंबर थ्री देखो, price per share after merger पूछ, तो आफ्टर मर्जर हम देखेंगे टोटल प्रॉफिट क्या होगा, दोनों का मिला दो, आफ्टर मर्जर प्रॉफिट होगा नाइनटीन पॉइंट नाइन फाइव करोड़, है ना, और आफ्टर मर्जर आपका नंबर ऑफ शेयर्स कितने रहेंगे हमारे? 25 करोड़ रहेंगे, उनको 15 करोड़ के बदले हम देंगे 12 करोड़, 80% देंगे ना, पॉइंट एट इज टू वन, तो उनको 5 शेयर के बदले 4 शेयर देंगे, तो 15 करोड़ के बदले 12 करोड़ शेयर देंगे, तो आगे जाके 37 करोड़ शेयर्स रहेंगे और आगे जाके प्रॉफिट होगा 19.95, इससे ईपीएस आफ्टर मर्जर आ जाएगा 19.95 डिवाइड बाय 37, ईपीएस आफ्टर मर्जर आ गया, उसमें पी रेशियो लगा दिया। कौन सा पी रेशियो लगाएंगे? 12 पी लिमिटेड का। पी रेशियो लगाने पर price per share after merger आ जाएगा। क्वेश्चन हमसे ये पूछा price per share after merger. फिर अब पूछा कि इफेक्ट ऑन शेयर प्राइस में इफेक्ट बताओ of both the company if directors of P Limited expected their own pre-merger P ratio to be applied to the combined earnings। और ये हमने लगाया था, प्राइस निकालते समय हमने पी रेशियो किसका लगाया था? खुद का लगाया था। तो आप प्राइस में क्या बोलोगे? पहले प्राइस क्या था? पहले प्राइस था कितना? 5.04, 5.67। अब क्या प्राइस है? अब प्राइस है 6.47 हमारा और उनका 6.47 का 0.8, क्योंकि उनको एक के बदले 0.8 मिला। देखिए हमारा पहले का और अभी 6.47, इधर 6. का 0.8, उससे हमने गेन और लॉस निकाला, बात खत्म। लेकिन इन्होंने क्या किया पता है? इन्होंने गेन और लॉस जो निकाला वो परसेंटेज में निकाला icai ने सॉल्यूशन में। तो आपको भी ये क्वेश्चन के लिए पार्टिकुलरली ध्यान रखना, परसेंटेज। गेन इतना हुआ किस में से? 5.04 पहले था, अब इतना का गेन हुआ है, तो 1.43 डिवाइड बाय 5.04 परसेंटेज आ गया। और इधर इनका पहले 5.67 था, अब इनका 5 पॉइंट, अब इनका इतना नुकसान हुआ है, तो 0.49 का नुकसान हुआ कहाँ से? 5.67 से, तो इनका नेगेटिव में इनका लॉस हुआ इतना परसेंट। तो ये हमने निकाल दिया। अब ये निकाल दिया, इसका कोई काम नहीं है, मैं इसको काट ही देता हूँ, ये मैंने क्लास में समझाने के लिए करा था। अब देखो ये क्या बोल रहे हैं पता है? ये बोल रहे हैं value of original share holder. आप इसको एक प्रकार से रट्टाफाई हिसाब से रखो, या फिर आप इस तरीके से ध्यान में रखो कि value of original share holder का मतलब ये है कि आप ये देख लो कि बिना किसी सिनर्जी के, बिना किसी पी रेशो के टोटल मार्केट कैप दोनों का कितना है, टोटल मार्केट वैल्यू ले लो बिना किसी सिनर्जी, बिना किसी नए पी रेशो। तो दोनों का अपना अपना पी रेशो के हिसाब से मार्केट कैप इतना आ रहा है, और इसी को अभी नया शेयर्स में डिवाइड कर दो। हमारा 25 करोड़ शेयर्स है, उनका 12 करोड़ शेयर्स है, तो आप देखो दोनों का मार्केट कैपिटलाइजेशन इतना हो रहा है, है ना। तो ये 211.05 इनके रेस्पेक्टिव शेयर्स में बांट देंगे। रेस्पेक्टिव शेयर्स हमारा 25 पर इनका 15 नहीं लेंगे, 12 लेंगे नया वाला। तो हम अगर ये समझेंगे फ्यूचर में हमारा यही मार्केट कैपिटलाइजेशन होगा, कोई सिनर्जी बेनिफिट नहीं मिलेगा, कोई पी रेशियो का बेनिफिट नहीं मिलेगा। अगर फ्यूचर में हमारा यही मार्केट कैप होगा जो दोनों का मिला के है, उस हिसाब से कितना पी लिमिटेड को और आर लिमिटेड को शेयर मिलेगा। पी लिमिटेड का शेयर है 25 आउट ऑफ 25 प्लस 12 यानी 37 में, और इनका है 12 आउट ऑफ 37। ये वाला आप निकालोगे तो ये आपको थोड़ा सा दिमाग में रखना है, ये एग्जाम के लिए ये वाला पार्ट एलडीआर, ये स्टार दीजिएगा। यहाँ पर आप गलती कर सकते हो, ये आप स्टार दीजिए, ये एलडीआर, बाकी कोई पार्ट में दिक्कत नहीं आएगी। यहाँ पर आप लिख रहा हूँ मैं एलडीआर ओनली फॉर पॉइंट टू।
एग्जाम के लिए, ठीक है। तो इतना आप कर लोगे तो ख़त्म है बात, बस कोई दिक्कत नहीं है। तो मेरे ख्याल से मैंने सब कुछ अभी करवा दिया आपको मर्जर का। अब मुझे मर्जर का बस केएलएम लिमिटेड का एक क्वेश्चन कराना है और एक ये एलरोन लिमिटेड का भी क्वेश्चन है, ये भी मैं अभी करवाता हूँ, उसके बाद ही मैं ब्रेक दूंगा आपको मैं। चलिए एलरोन लिमिटेड का, उसके बाद मुझे क्या कराना है, आरटीपी एमटीपी के दो तीन क्वेश्चन कराने हैं अच्छे वाले, और केएलएम लिमिटेड का क्वेश्चन कराना है। पहले क्वेश्चन नंबर नाइन कर लेते हैं, आ जाइए। Elron limited plans to acquire Doom limited. Elron क्या करेगा, डूम को एक्वायर करेगा। रेलेवेंट फाइनेंशियल डिटेल्स दिया हुआ है दोनों फर्म का प्रायर टू मर्जर, दोनों का फाइनेंशियल डिटेल्स दिया हुआ है, market price, number of shares, तो मार्केट कैप आ जाएगा दोनों का। फिफ्टीन टू ट्वेंटी लाख क्या होगा, हंड्रेड लाख होगा, और इधर आपका twenty five into ten lakh two fifty lakh होगा। तो दोनों का मिला के आपका मार्केट कैप फ्यूचर में कितना होगा, ट्वेल्व फिफ्टी होगा। पर ये क्या बोल रहे हैं कि मार्केट मर्जर से है ना सिनर्जी गेन मिलेगा टू हंड्रेड लाख का। इन्होंने सीधा ईपीएस वगैरह ने सीधा इन्होंने बताया कि सिनर्जी गेन टू हंड्रेड लाख का मिलेगा। तो आप बताइए आफ्टर मर्जर मार्केट कैप कितना होगा, हंड्रेड लाख नहीं thousand. After merger thousand lakh हमारा, टू फिफ्टी लाख उनका, और टू हंड्रेड लाख का सिनर्जी गेन भी होगा, तो फोर्टीन फिफ्टी लाख होगा आफ्टर, है ना, फोर्टीन फिफ्टी लाख होगा आफ्टर मर्जर। अब मेरी बात ध्यान से सुनो, उनके शेयर्स कितने हैं, टेन लाख है, हम उनको उनके एक शेयर के बदले पॉइंट फाइव शेयर्स देंगे, तो उनको हम शेयर्स देंगे कितने, फाइव लाख शेयर्स। तो हमारे तो ट्वेंटी लाख के ट्वेंटी लाख रहेंगे, उनको हम फाइव लाख शेयर्स दे देंगे। तो अब बताओ फ्यूचर में टोटल शेयर्स कितने रहेंगे after merger. After merger market value है फोर्टीन फिफ्टी लाख, और after merger number of shares रहेंगे twenty plus five twenty five lakh. तो आप ऐसे कर सकते हो, after merger fourteen fifty lakh total market cap रहेगा और नंबर ऑफ शेयर्स रहेंगे ट्वेंटी फाइव लाख, यानी कितना आया fourteen fifty divided by twenty fifty eight, यानी पर शेयर फिफ्टी एट रहेगा, पर शेयर फिफ्टी एट रहेगा। या फिर आप एक काम करो, आप सीधा डायरेक्ट निकालना, ऐसे बोलना कि मार्केट कैप तो फोर्टीन फिफ्टी रहेगा, उसमें से देखो हमारे पास कितना रहेगा, ट्वेंटी लाख शेयर रहेगा आउट ऑफ ट्वेंटी फाइव लाख, और डूम लिमिटेड के पास फाइव लाख शेयर रहेगा आउट ऑफ ट्वेंटी। तो हमें इस फोर्टीन फिफ्टी लाख में हमें इलेवन सिक्सटी लाख का हमारा हिस्सेदारी होगा, टू नाइन्टी लाख का उनका हिस्सेदारी होगा। या फिर आप ऐसे भी बोलो ना कि देखो ट्वेंटी लाख हमारा है, फाइव लाख उनका है, मतलब एट्टी परसेंट आगे हमारी हिस्सेदारी रहेगी और ट्वेंटी परसेंट उनकी हिस्सेदारी रहेगी। तो फोर्टीन फिफ्टी का एट्टी परसेंट यही आएगा आपका, और फोर्टीन फिफ्टी का ट्वेंटी परसेंट ये आएगा। अब क्वेश्चन क्या बोल रहा है पता है, ट्रू कॉस्ट ऑफ मर्जर निकालो। ट्रू कॉस्ट ऑफ मर्जर का मतलब क्या होता है मैं आपको बता देता हूँ कि हमारा नेट कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन हम देखते हैं, नेट कॉस्ट हमारा एक्विजिशन का कितना, ये हम कैसे देखते हैं, हम देखते हैं कि उनका, हम डूम लिमिटेड के पॉइंट ऑफ व्यू से सोचते हैं कि डूम लिमिटेड का पहले मार्केट वैल्यू कितना था और अब उन्हें कितना। तो आप देखो 250 लाख उनका मार्केट वैल्यू था पहले, पर हम उन्हें दे रहे हैं, सिनर्जी तो हम जनरेट करेंगे, वो थोड़े ना करेंगे, हम अपने अंडर में करेंगे, है ना। तो उनको 250 लाख की जगह पे देखा जाए तो हम 290 लाख दे रहे हैं, तो हम ये समझ रहे हैं कि हमारा मर्जर का ट्रू कॉस्ट 40 लाख लग रहा है। मतलब जो उनको हम एक्स्ट्रा देख रहे हैं सिनर्जी की वजह से हो, जो भी वजह से हो, हम उनको उनके 250 लाख के बदले हम उनको कितना दे रहे हैं, 290 लाख दे रहे हैं, तो इसलिए 40 लाख आपका एक्स्ट्रा आ रहा है, है ना। तो हमारा कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन तो 290 लाख है, पर उनकी वैल्यू 250 लाख है, मतलब 40 लाख हमारा जो है वो कॉस्ट ऑफ मर्जर होगा। तो ये सारे क्वेश्चन मैंने आपको अभी एकदम अच्छे से मर्जर्स के करा दिए। अब मुझे स्टडी मटेरियल में से आपको एक ही क्वेश्चन कराना बाकी रह गया, that is KLM limited. वो क्वेश्चन मैं आपको कराऊंगा। क्वेश्चन नंबर 30 सिंपल है, आप खुद कर लीजिएगा। बाकी आप देख लीजिए आपके स्टडी मटेरियल के सारे क्वेश्चन। फिर इसके अलावा आरटीपी एमटीपी में 2-3 क्वेश्चन, एक आईसीएल लिमिटेड मुझे याद है वो कराना अच्छा क्वेश्चन, एक मैंने मैक्सिमम मिनिमम एक्सचेंज रेशियो वाला क्वेश्चन मुझे कराना है, वो कराऊंगा। पर मैंने पता लंच ही नहीं किया अभी तक, तो मैं अभी जाऊँगा लंच करूँगा और थोड़ा सा टाइम लूँगा। एक घंटा आपको मैं ब्रेक दे रहा हूँ, ये एक घंटा आप रिवाइज़ कर लो जितना मैंने आपको कराया है, अच्छे से रिवाइज़ कर लो। उसके बाद एक घंटे के बाद हम मिलेंगे। स्ट्रीम में एक बार ऑफ कर दूंगा, मतलब आपको बफर जैसा दिखेगा, स्ट्रीम में ऑफ कर दूंगा ताकि वो अननेसेसरी टाइम में ना आए आगे जाके। वो स्ट्रीम हम ऑफ कर देंगे एक बार के लिए। एक घंटे के बाद हम मिलेंगे, 2-3 क्वेश्चन जो वो हम निपटा देंगे। सर पेज 6.66 पे क्वेश्चन नंबर 13 आपकी बुक का देख लेता हूँ कौन सा बोल रहे हैं। तो बहुत सिंपल सा क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 13। ये तो मैंने क्लास के बच्चों को कराया है, बहुत सिंपल सा क्वेश्चन है, क्या प्रॉब्लम आई? ठीक है, ये वाला क्वेश्चन भी डिस्कस करा दूंगा, 13 वाला भी करा दूंगा, चलो कोई दिक्कत नहीं है। तो चलिए ठीक है, तो अभी हम क्या करते हैं, अभी हम ब्रेक लेते हैं, एक घंटे का ब्रेक लेते हैं, ठीक है। एक घंटे के बाद हम मिलेंगे, एक घंटे के बाद हम आ जाएगा, जुड़ जाएगा फटाफट, आज ही ख़त्म कर लीजिएगा मेरे साथ साथ। ऑलमोस्ट हो गया, दो चार बड़े बड़े क्वेश्चन जो है वो हम एक घंटे के बाद डिस्कस। चलो तो अभी मैं ब्रेक लेता हूँ, और अगर आपको पसंद आया वीडियो तो लाइक ज़रूर से कीजिएगा, लाइक करने से मुझे पता चलेगा आपको कितना समझ में, ज़रूर से लाइक कीजिएगा। यस, एफ आर का आर टी पी का बहुत जल्द करवाएंगे ज्योति जी, अब निश्चिंत रहिए, बहुत जल्द एफ आर का पूरा आर टी पी करवा दूंगा मैं, ठीक है। तो एक घंटे का ब्रेक लेते हैं हम, ठीक है।
एक बार मुझे बताना कनेक्ट होते ही, कि कनेक्ट नहीं हो रहा था, मैं दस मिनट से ट्राई कर रहा हूँ। अभी I think connect हुआ है मेरे ख्याल से, प्लीज़ मुझे बताइए अगर कनेक्ट हो गया तो फटाफट से प्लीज़ मुझे बता दीजिए एक बार। प्लीज़ एक बार चैट बॉक्स में बता दीजिए अगर कनेक्ट हो गया हो तो। हो गया है क्या कनेक्ट? पता ही नहीं चल रहा। अच्छा I think connect हो गया अभी ना। चलो ऑडिबल है, सब कुछ परफेक्ट है। मैं दस मिनट से ट्राई कर रहा हूँ, आप लोगों को पता है टेन मिनट से ट्राई कर रहा हूँ, क्या हो रहा है क्या हो रहा है समझ ही नहीं आ रहा है, मतलब कनेक्ट ही नहीं हो रहा है, दिमाग ख़राब हो गया मेरा। अभी एक बार चेक करता हूँ, ये चैट बॉक्स काम नहीं कर रहा है, एक बार ये देख लेता हूँ, रुक। यस अब I think connect कर रहा है। यस अभी परफेक्ट है, तो ठीक है। चलिए अभी हम स्टार्ट करते हैं वापस से। अभी मैं क्वेश्चन नंबर थर्टी एट आपको कराऊंगा, ये एक बड़ा क्वेश्चन है जो मैं आपको कराऊंगा ये, एंड ये क्वेश्चन अभी हम अच्छे से कर लेंगे। हालांकि ये ओल्ड पीएम में हुआ करता था, मेरे ख्याल से स्टडी मटेरियल में नहीं है, पर हमारे क्वेश्चन बैंक में तो है। क्वेश्चन नंबर थर्टी एट, इसमें आपका गैट बीटा और अनगैट बीटा का भी कंसेप्ट है, जिसको मैं बिना फॉर्मूला के कराता हूँ। हालांकि मैं आपको फॉर्मूला वाला भी दिखा दूँ, अगर किसी बच्चे ने फॉर्मूला के हिसाब से किया वैसे भी कर सकते हैं। मैं बिना फॉर्मूला के गैट बीटा अनगैट बीटा निकालना सिखाऊंगा आपको, और फिर रेंज ऑफ वैल्यूएशन इन्होंने पूछा वो हम बता देंगे। चलिए हम फटाफट से क्वेश्चन करते हैं अभी हम, ठीक है। थोड़ा सा भी दिक्कत हो तो मुझे बता दीजिएगा चैट बॉक्स में, अगर कोई भी दिक्कत आए तो मुझे बता दीजिएगा। क्वेश्चन नंबर थर्टी एट अभी हम करते हैं। ABC large business house is planning to sell its wholly owned subsidiary KLM, यानी एबीसी क्या करना चाहता है, अपनी एक सब्सिडरी है केएलएम को, उसे बेचना चाहता है। अनदर लार्ज बिजनेस एंटिटी यानी एक्सवाईजेड एक बड़ी एंटिटी है जिसने केएलएम को खरीदने की इच्छा जताई है, यानी एबीसी यहाँ पर सेलर है जो केएलएम को बेचना चाहता है और एक्सवाईजेड केएलएम को खरीदना चाहता है। एक्सवाईजेड सोच रहा है कि केएलएम को खरीदने के बाद उसका जो अर्निंग है वो टेन परसेंट से बढ़ेगा, that is synergy benefit मिलेगा, टेन परसेंट से सिनर्जी बेनिफिट मिलेगा इनको। Following information ignoring any potential synergy out of possible acquisition बता दिया, यानी बोला केएलएम का प्रॉफिट जो है वो जस्ट एंडेड हुआ है अभी, वो टेन करोड़ का प्रॉफिट हुआ है, और अगर बाद में सिनर्जी होगा आफ्टर मर्जर कितना प्रॉफिट होगा, देखो फिलहाल इनका अर्निंग टेन करोड़ है, मर्जर होने के बाद इनका प्रॉफिट टेन परसेंट से बढ़ जाएगा, इलेवन करोड़ का प्रॉफिट होगा, यानी बिफोर मर्जर इनका प्रॉफिट टेन करोड़ होगा, मर्जर होने से इनका प्रॉफिट टेन परसेंट से बढ़ जाएगा, इलेवन करोड़ होगा, और जो भी प्रॉफिट होगा बिना मर्जर के प्रॉफिट टेन करोड़ जो है सेवन परसेंट से ग्रो करेगा और आफ्टर मर्जर टेन करोड़ नहीं मानेंगे हम, इलेवन करोड़ मानेंगे। टेन परसेंट से बढ़ने के बाद इलेवन करोड़ जो है वो सेवन परसेंट से आपका ग्रो करेगा, यानी ये हमेशा ऑल टाइम ग्रो करेगा। यानी प्रॉफिट में इंक्रीजिंग ट्रेंड है सेवन परसेंट का, मतलब ये ग्रोथ रेट है। ध्यान रखना ये क्या ग्रोथ रेट है। तो सेवन परसेंट का ग्रोथ आप साइड में लिख दीजिए, अच्छा रहेगा आपके लिए। देखिए अब estimated post tax market return दिया हुआ है और आरएफ दिया हुआ है, आपको आरएम दिया हुआ है, आरएफ दिया हुआ है, आपको क्या चाहिएगा, बीटा चाहिएगा, है ना। ये आरएम ऑफ आरएफ आपका आगे चल के केएलएम का आरएम आरएफ ये चलेगा, ठीक है। केएलएम का डेटा दिया हुआ है। कॉर्पोरेट टैक्स रेट हमें बता दिया थर्टी परसेंट का। अब यहाँ पर इन्होंने क्या दिया है, एक्स वाई जेड का डेटा दिया है, एबीसी का डेटा दिया, इसके अलावा प्रॉक्सी एंटिटी फॉर केएलएम, मतलब केएलएम का डेटा नहीं, केएलएम की जैसी प्रॉक्सी एंटिटी है उसका इन्होंने डेटा दिया हुआ है। तो जो केएलएम की प्रॉक्सी एंटिटी है ना, उसकी मदद से हम क्या कर सकते हैं, केएलएम का रिक्वायर्ड यानी केएलएम का बीटा निकाल सकते हैं। यानी कहने का मतलब ये है कि केएलएम का आरएफ दिया हुआ है, केएलएम का आरएम दिया हुआ है, अगर केएलएम का बीटा मिल जाएगा हमें तो केएलएम का रिक्वायर्ड रेट निकालेंगे। क्वेश्चन ये पूछना चाह रहा है केएलएम का कॉस्ट ऑफ इक्विटी बताओ, यानी रिक्वायर्ड रेट बताओ केएलएम का, और कौन सा डेटा लेके, प्रॉक्सी एंटिटी का डेटा को ध्यान में रखते हुए। देखो based on the data available for the proxy entity, यानी प्रॉक्सी एंटिटी का डेटा को ध्यान में रखते हुए आपको, यानी उसी के बेसिस में, प्रॉक्सी एंटिटी के डेटा के बेसिस में आपको कॉस्ट ऑफ इक्विटी बताना है केएलएम का। यानी कहने का मतलब हमें बीटा निकालना है केएलएम का प्रॉक्सी एंटिटी का बीटा को बेस में लेते हुए। तो देखो प्रॉक्सी एंटिटी का बीटा कितना है, वन पॉइंट वन है, और प्रॉक्सी एंटिटी का डेट इक्विटी रेशियो कितना है, वन पॉइंट फोर है। ये देखिए वन पॉइंट वन है और वन पॉइंट फोर है। अब यहां पर मेरी बात ध्यान से सुनिए, यहां पर क्या हो रहा है, एबीसी जो है ना, एबीसी लार्ज बिजनेस हाउस जो, यहां पर एक चीज मैं देख लेता हूं, यहां पर इन्होंने हमें वो नहीं दिया ना, डेट इक्विटी रेशियो आगे जाके केएलएम का क्या होगा, दिया हुआ है क्या, यस नीचे दिया हुआ देखिए, assume gearing level of KLM to be the same as for ABC and debt beta of zero. Debt का बीटा तो ऐसे भी जीरो होता है, इन्होंने बोला डेट का बीटा जीरो ही है। बोला केएलएम का जो गैरिंग लेवल होगा यानी डेट इक्विटी रेशियो, गैर का मतलब ही जहां पर डेट आता है, जो केएलएम का डेट इक्विटी रेशियो होगा वो एबीसी का सेम होगा, यानी एबीसी का कितना वन इस टू थ्री, यानी केएलएम का डेट इक्विटी रेशियो कितना होगा, वन बाय थ्री होगा। तो आप सोचो वन बाय फोर में बीटा वन पॉइंट वन है, मैं निकालना वन बाय थ्री के डेट इक्विटी क्या बीटा होगा, तो ये हम कैसे निकालेंगे। देखिए मैंने अपने तरीके से जहां पर मैं करता हूं तो मैं पहले क्या करूंगा, ये गैर जो है Debt equity ratio one by four मतलब इसमें डेट फंड भी है। हम क्या करते हैं, तो पूरा इक्विटी फंड बनाते हैं। हम सोचते हैं अगर डेट फंड होगा ही नहीं तब क्या होगा, डेट फंड होगा नहीं, हंड्रेड परसेंट इक्विटी फंड होगा, तो आपका बीटा कितना होगा। तो पहले हम अनगैर्ड बीटा निकालेंगे। अनगैर्ड बीटा का मतलब जहां पर डेट फंड हो ही ना, बिना डेट फंड वाला अनगैर्ड बीटा निकाल लेंगे। फिर उसमें क्या करेंगे, ये गैर लगा देंगे नया वाला, यानी वन इस टू फोर का जो गैर है उसमें से गैर हटा के अनगैर बना दो, फिर वन इस टू थ्री का गैर लगा दो। के एल एम का वन इस टू थ्री का गैर लगा देंगे, क्योंकि के एल एम का तो वन इस टू फोर का गैर होगा नहीं, के एल एम का तो वन इस टू थ्री का डेट इक्विटी रेशियो होगा। तो यही आप देखिए debt equity ratio one is to four है, ठीक है, one is to four debt equity ratio है, बीटा दिया हुआ है प्रॉक्सी एंटिटी का वन पॉइंट वन और टैक्स रेट दिया हुआ है। तो हम क्या करते हैं पता है, debt by equity one by four है, हम इक्विटी को हंड्रेड परसेंट बनाते हैं। तो मैं फोर में क्या मल्टीप्लाई करूँ कि हंड्रेड होगा, ट्वेंटी फाइव, तो मैं डिनोमिनेटर को भी ट्वेंटी फाइव से मल्टीप्लाई करता हूँ, न्यूमरेटर को भी ट्वेंटी फाइव से मल्टीप्लाई किया मैंने, तो ये मेरा आएगा ट्वेंटी फाइव बाई हंड्रेड। अब मेरी बात ध्यान से सुनो, डेट में हमें टैक्स बेनिफिट मिलता है, थर्टी परसेंट टैक्स है, और यहाँ पर तुम बीटा निकाल ही रहे रिक्वायर्ड रेट निकालने के लिए, रिक्वायर्ड रेट मतलब इनकम ही है, रिटर्न है ना। तो आप क्या करोगे, जो डेट है ना उसमें से टैक्स हटा दोगे। इक्विटी में टैक्स बेनिफिट मिलता नहीं तो इसमें से टैक्स हटाते नहीं है, हम डेट में से टैक्स हटा देते हैं। तो ट्वेंटी फाइव में से थर्टी परसेंट माइनस करोगे तो आपको सेवनटीन पॉइंट फाइव मिलेगा। ट्वेंटी फाइव में से आप हटा दोगे, और फॉर्मूला भी बता दूंगा किसी को करना, मतलब ये सिंपल लगता है मुझे, कहीं पर भी अप्लाई हो जाता है। सिंपल सी बात है, डेट इक्विटी वन बाई फोर है, मुझे इक्विटी को हंड्रेड बनाना है। अगर डेट इक्विटी वन बाई फोर है तो इक्विटी हंड्रेड होगा तो डेट ट्वेंटी फाइव होगा, और ट्वेंटी फाइव को मैंने क्या किया, सेवनटीन पॉइंट फाइव बना दिया टैक्स हटा के। तो अब मुझे क्या पता चला, डेट है सेवनटीन पॉइंट फाइव और इक्विटी है हंड्रेड, तो दोनों मिला के पता क्या हो रहा है, हंड्रेड का इक्विटी है, डेट हंड्रेड सेवनटीन पॉइंट फाइव है, दोनों मिला के हंड्रेड सेवनटीन पॉइंट फाइव है, यानी हंड्रेड सेवनटीन पॉइंट फाइव परसेंट है दोनों मिला के, हंड्रेड परसेंट ये, ये सेवनटीन पॉइंट फाइव परसेंट, जिसका बीटा वन पॉइंट वन है। तो अगर हंड्रेड सेवनटीन पॉइंट फाइव परसेंट का बीटा वन पॉइंट वन है तो हंड्रेड परसेंट का, उसमें से मैं सेवनटीन पॉइंट फाइव परसेंट हटा दूंगा। वही हम करते हैं, हम बोलते हैं ये डेट इक्विटी रेशियो में ही तो बीटा वन पॉइंट वन है, यानी डेट सेवनटीन पॉइंट फाइव का और इक्विटी हंड्रेड का। डेट ट्वेंटी फाइव और हंड्रेड मत पकड़ो, डेट सेवनटीन पॉइंट फाइव और इक्विटी हंड्रेड पकड़ो। और इसमें ध्यान रखना, आप इक्विटी को हंड्रेड पहले बनाना और डेट को उसका कॉरस्पॉन्डिंग कितना होगा, इक्विटी हंड्रेड हुआ तो डेट ट्वेंटी फाइव होगा, फिर उसमें से टैक्स एडजस्ट कर देना। तो हंड्रेड सेवनटीन पॉइंट फाइव में वन पॉइंट वन है तो आपका हंड्रेड में कितना होगा, one point one divide by hundred seventeen point five percent कर दीजिए, आपका आ जाएगा पॉइंट नाइन थ्री सिक्स टू। यही हमारा अनगैर्ड बीटा है, ये हमारा क्या है, अनगैर्ड बीटा है। अब इसी अनगैर्ड बीटा में हम गैर लगा देंगे। कैसे गैर लगा देंगे, हमें चाहिए debt equity one by three, one by three. अब इसको इक्विटी को मुझे हंड्रेड बनाना है तो मैं थर्टी थ्री पॉइंट थ्री थ्री से मल्टीप्लाई करूंगा, तो ऊपर वाला भी मैं थर्टी थ्री पॉइंट थ्री थ्री से मल्टीप्लाई करूंगा, नीचे वाला हंड्रेड हो गया, ऊपर वाला थर्टी थ्री पॉइंट थ्री थ्री हो गया। अब ऊपर वाला डेट में से टैक्स एडजस्टमेंट करूंगा तो थर्टी परसेंट टैक्स एडजस्टमेंट करने के बाद मेरा ये फिगर आएगा।
ये वाला फिगर आएगा मेरा 23.33। तो अब देखिए 100 का इक्विटी डेट 23.33 मिला के कितना हो गया, 123.33% हो गया, दोनों मिला के। 100% इक्विटी है तो डेट 33.33% ये टैक्स के बाद 23.33% है। तो हमें पता चला कि 100% इक्विटी में अगर ये बीटा है तो 123.33% में क्या होगा, आप इंटू कर दो, क्योंकि ये तो 100% का है, तो 123.33% का कितना आएगा, आप इसको इससे इतना मल्टीप्लाई कर दो तो आपका बीटा आ जाएगा 1.1546। तो ये हमारा बीटा आ चुका है यहाँ पर। अब हम आर ई निकाल लेंगे, आर एफ है R M minus R F into beta लगा दिया, हमारा आर ई आ गया। अब इसी को ही अगर आप फॉर्मूला वे में इस्तेमाल करना चाहते हो तो देखिए फॉर्मूला मैंने यहाँ पर लिखा हुआ है, beta ungeared equal beta geared divided one plus one minus tax into debt by equity. इन्होंने भी वैसे ही किया, बस इन्होंने फॉर्मूला में डाल दिया। किसी को समझना नहीं है, फॉर्मूला में करना है तो इस फॉर्मूला से आपका ये वैल्यू आ जाएगा। पहले बीटा अनगैर्ड निकालो, फिर उसमें गैर लगा दो, कौन, कौन सा, यानी वन बाई फोर का अनगैर्ड निकालो, फिर वन बाई थ्री का गैर लगा दो, आपका ये आ जाएगा। तो आप चाहो तो ये फॉर्मूला से भी कर सकते हो, अगर आपको ये कम पसंद आया मत कीजिए। और दोनों से मार्क्स मिलेंगे, ऐसा नहीं कि मार्क्स नहीं मिलेंगे, दोनों से मार्क्स मिलेंगे, आपको जैसा करना आप कर सकते हो। अब चलो हमने ऐसे निकाल के हमने आर ई निकाल लिया, तो कॉस्ट ऑफ इक्विटी हमने निकाल लिया, फर्स्ट वाला पार्ट हमारा हो चुका। Cost of equity for K L M कितना आएगा, one point sorry ten point nine three percent, ये आ गया हमारा। अब ये क्या पूछना चाह रहे हैं, a range of values for K L M both before and after any synergistic benefit to X Y Z of the acquisition. यानी बोले एक बार सिनर्जी को मत कंसीडर करो और एक बार सिनर्जी को कंसीडर करो, उसके हिसाब से अब रेंज ऑफ वैल्यू मैं बता दूं कि केएलएम की क्या क्या वैल्यू हो सकती है, क्या प्राइस हो सकता है केएलएम का। वैल्यू मतलब प्राइस पूछना चाह रहा है। तो यहाँ पर स्टैंडर्ड ने, इन्होंने स्टैंडर्ड मतलब icai ने यहाँ पर सॉल्यूशन दो तरीके से किया, क्योंकि वैल्यूएशन करने का बहुत सारा तरीका, हम पी अप्रोच से भी वैल्यूएशन करते हैं, डिविडेंड डिस्काउंट मॉडल से भी वैल्यूएशन करते हैं, और भी कई प्रकार से हम वैल्यूएशन करते हैं। तो यहाँ पर इन्होंने दो बार वैल्यूएशन किया, एक तो पी अप्रोच से, पी रेशियो जो होता है ना, पी अप्रोच से वैल्यूएशन किया, और एक बार डिविडेंड डिस्काउंट मॉडल से वैल्यूएशन। तो दो अलग अलग तरीके से, दो अलग अलग मेथड से हमें वैल्यूएशन करना है, और इन्होंने बोल दिया बिफोर सिनर्जी आफ्टर सिनर्जी आपको वैल्यू बतानी है, यानी एक बार आपको ये टेन परसेंट सिनर्जी नहीं लेना है और एक बार ये लेना है। तो मान लो अगर हम सिनर्जी नहीं लेंगे, प्री सिनर्जी हमारी वैल्यू क्या होगी हम ये बता देते हैं। तो एक काम करते हैं, पहले प्री वाला बताते हैं, प्री सिनर्जी वैल्यू बताते हैं पहले पी अप्रोच से। तो पी अप्रोच से अगर मैं बात करूं, है ना, पी अप्रोच से अगर मैं बात करूं तो प्री सिनर्जी वैल्यू क्या होगी। पी अप्रोच में हम क्या लेते हैं, पी रेशियो लेते हैं, यानी पी अप्रोच से प्राइस कैसे निकालता, तब से तो बता रहा हूँ, ईपीएस इंटू पी रेशियो करेंगे हम यहाँ पर।
EPS into P ratio करेंगे हम यहाँ पर। और ईपीएस हमारा क्या होगा, ईपीएस हमारा क्या होगा, देखो ईपीएस यानी टोटल प्रॉफिट ले लो, टोटल प्रॉफिट टेन करोड़ है तो टेन करोड़ ये रहा, इसमें पी रेशियो मल्टीप्लाई करेंगे। अब मुद्दा ये कि पी रेशियो कौन सा ले हम, ये हमारे लिए मुद्दा है यहाँ पर कि पी रेशियो कौन सा ले। कंपनी देखो कौन सी है, X Y Z company acquire कर रही है। यूजुअली आप बोलोगे सर एक्वायरर का पी रेशियो, एक्वायरर का पी रेशियो ले तो उसका तो पी रेशियो टेन है, लेकिन अब केएलएम की जो प्रॉक्सी एंटिटी उसका पी रेशियो ट्वेल्व है। यहाँ पर इन्होंने क्या किया, एक तो बोला एक्स वाई जेड का पी रेशियो भी हो सकता है, जो एक्वायरर है एक्स वाई जेड एक्वायरर इसका पी रेशियो हो सकता है, या फिर केएलएम की जो प्रॉक्सी एंटिटीज है, जो सिमिलर टाइप की एंटिटीज है उसका पी रेशियो। तो दोनों से निकाला। एक बार हमने देखो हम यहाँ पर क्या कर रहे हैं, प्रॉक्सी एंटिटी का पी रेशियो इस्तेमाल कर रहे हैं, एक बार एक्स वाई, एक बार हम लोग क्या कर रहे हैं एक्वायरर का पी रेशियो का इस्तेमाल कर रहे हैं। तो यहाँ पर हमें पता है प्रॉक्सी का पी रेशियो क्या है, प्रॉक्सी का पी रेशियो ट्वेल्व है और एक्वायरर का टेन है, प्रॉक्सी का ट्वेल्व है सॉरी और एक्वायरर का टेन है। तो देखिए ईपीएस जो टेन है उसमें हमने ये ट्वेल्व का पी रेशियो लगा दिया, वन ट्वेंटी आ गया। इधर ईपीएस जो टेन है उसमें हमने टेन का पी रेशियो लगा दिया, बात खत्म। ईपीएस इंटू पी रेशियो हमने कर दिया। अगर पोस्ट सिनर्जी की बात करोगे आप तो पोस्ट सिनर्जी हमारा ईपीएस क्या होगा, ऐसे तो टोटल अर्निंग टेन है, अगर इसमें हम टेन परसेंट लगा दें सिनर्जी तो हमारा इलेवन हो जाएगा ना। तो यहाँ पर हमें क्या करना है, टेन की जगह में इलेवन लेना है, यानी इलेवन इंटू पी रेशियो ट्वेल्व और इधर इलेवन इंटू टेन हो जाएगा, ये हंड्रेड थर्टी टू हंड्रेड टेन आ जाएगा। आप चाहो तो पता है डायरेक्टली भी कर सकते हो, पर मत करना। देखो वन ट्वेंटी में मैं सीधा टेन परसेंट लगा दूंगा क्योंकि टेन परसेंट सिनर्जी हो रहा है, तो वन ट्वेंटी में टेन परसेंट लगाने से भी सीधा वैल्यू आ रहा है वन थर्टी टू। इधर हंड्रेड में, हंड्रेड में सीधा टेन परसेंट लगाने से भी हंड्रेड टेन आ रहा है। तो मतलब कहने का मतलब ये टेन परसेंट इंक्रीज का इफेक्ट हमें देना है बस। तो हम क्या करेंगे, ईपीएस जो हमारा है टेन उसको हम पकड़ेंगे क्या इलेवन। समझ में आया ये? तो I think ये समझ में ये पी रेशियो है और ये हमारा EPS, EPS into P ratio, यानी ईपीएस टोटल अर्निंग ले लिया हमने, ईपीएस नहीं बोलूंगा मैं, टोटल अर्निंग बोल दूंगा। आप समझिए पी मॉडल से तो हमने आराम से निकाल लिया, हमने एक बार प्रॉक्सी एंटिटी का पी रेशियो का इस्तेमाल किया, एक बार हमने एक्वायरर का पी रेशियो का इस्तेमाल किया, और अर्निंग हमने क्या लगाया, टेन करोड़ का अर्निंग लगा दिया, और पोस्ट एनर्जी में हम इलेवन करोड़ का अर्निंग लगाएंगे, उससे हमारी वैल्यूज आ गई। अब dividend discount model, dividend discount model हमें क्या कहता है, प्राइस इक्वल कैसे निकालते हैं, D one by R E minus G, इसी से तो प्राइस निकालते हैं, है ना। तो D one by R E minus G से हम प्राइस निकालते हैं। तो अब यहाँ पर आप देखिए क्वेश्चन नंबर थर्टी एट मिलेगा आप लोग को। तो यहाँ पर आप देखिए हमें डिविडेंड डिस्काउंट मॉडल से अगर हम प्राइस निकालें तो यहाँ पर भी हम क्या करेंगे, प्रॉक्सी एंटिटी डिविडेंड पेमेंट करता है फिफ्टी परसेंट का, X Y Z dividend payment करता है फोर्टी परसेंट का। तो यहाँ पर देखो प्रॉक्सी एंटिटी का अगर मैं बात करूं, प्रॉक्सी का डिविडेंड पेमेंट रेशियो जो है वो फिफ्टी परसेंट है और एक्स वाई जेड का डिविडेंड पेमेंट रेशियो जो है वो फोर्टी परसेंट है। अब यहाँ पर हम कैसे निकालेंगे, हम यहाँ पर निकालते हैं D one by R E minus. तो डिविडेंड पहले निकालो, आप डिविडेंड पहले निकालेंगे हम। डिविडेंड कितना है देखो, जो अर्निंग है टेन करोड़ का, टेन करोड़ का अर्निंग में अगर फिफ्टी परसेंट डिविडेंड दिया जाएगा तो फाइव आएगा, ये तो डी जीरो होगा क्योंकि अर्निंग तो फिलहाल की बात कर रहा है, ये डी जीरो है, जो अर्निंग है ना ये जस्ट एंडेड अभी का बता रहा है, ये करंट अर्निंग है, ये ई जीरो है समझ लीजिए आप, है ना, ये ई जीरो है। पर ध्यान रहे पी रेशियो निकालते समय ई जो होता है ना उसमें ई जीरो ही आता है हमारा, ये आप ध्यान में रखिएगा। लेकिन जब हम डिविडेंड डिस्काउंट मॉडल में डी वन लेते हैं, वो डी जीरो नहीं डी वन लेते हैं, तो आप देखिए ई जीरो में हम डिविडेंड पेमेंट रेशियो लगा देंगे, अर्निंग टेन करोड़ में डिविडेंड पेमेंट रेशियो फिफ्टी परसेंट लगा देंगे, मतलब डिविडेंड फाइव का दिया जाएगा, बट उसमें तो ग्रोथ भी आएगा क्योंकि डी वन चाहिए और ग्रोथ हमारा दिया हुआ है यहाँ पर, ये देखो सेवन परसेंट का ग्रोथ दिया हुआ हमारा, तो हम क्या करेंगे डिविडेंड में ग्रोथ लगा देंगे तो डी वन आएगा हमारा। और डी वन पे आर ई हमने निकाले था ten point nine three percent, R E minus G कर देंगे, हमारा प्राइस आ जाएगा। इधर भी देखो, इधर फोर्टी परसेंट डिविडेंड है तो टेन में फोर्टी परसेंट लगाएंगे, उसमें फिर ग्रोथ करेंगे तो डी वन आएगा, आर ई माइनस जी से ये वैल्यू आ जाएगा। और पोस्ट सिनर्जी में कुछ करना ही नहीं, इसी में आप अगर टेन परसेंट कर दोगे इंक्रीज तो हमारा आ जाएगा ये वाला वैल्यू। लेकिन अगर आप बोलोगे तो चलो ठीक है, हम टेन को टेन नहीं लेंगे, यहाँ पर हम इलेवन लेंगे, इधर भी हम इलेवन लेंगे, इलेवन का फिफ्टी परसेंट ग्रोथ लगा दिया, इधर इलेवन का फोर्टी परसेंट ग्रोथ लगा दिया, बस बात खत्म। तो आप यहाँ पर ये समझ गए ना, यहाँ पर हम इलेवन लेंगे, मतलब यहाँ पर आपका रहेगा अर्निंग, यहाँ पर हम टेन करोड़ पकड़ेंगे और यहाँ पर अर्निंग हम पकड़ेंगे इलेवन करोड़, समझ में आया। तो यहाँ के लिए आपका डी वन क्या होगा, टेन करोड़ का फिफ्टी परसेंट और टेन करोड़ का फोर्टी परसेंट, यानी फाइव या फिर फोर, है ना। ये डी वन नहीं डी जीरो होगा, ये डी जीरो होगा, उसमें फिर ग्रोथ लगाना पड़ेगा हमें। और इधर हमारा डी जीरो क्या होगा, इलेवन करोड़ का फिफ्टी परसेंट या फिर इलेवन करोड़ का फोर्टी परसेंट, यानी इलेवन फाइव या fifty five, four point five crore, four point, उसमें फिर डी वन आपको निकालना पड़ेगा सेवन परसेंट ग्रोथ के, बस बात खत्म। तो इस तरीके से आप आराम से निकाल लोगे, D one by R E minus G करना, बस कुछ नहीं करना है। तो आपका एक बार प्री सिनर्जी वैल्यू निकाला, एक बार पोस्ट सिनर्जी वैल्यू निकाला, इस प्रकार से आप कर लोगे। अब हमें पूछा रेंज ऑफ वैल्यू बताओ, तो हम प्री सिनर्जी में हम सबसे छोटा सबसे बड़ा बता देंगे। प्री सिनर्जी में देखो वन ट्वेंटी है, हंड्रेड है, हंड्रेड थर्टी सिक्स, हंड्रेड एट, तो सबसे छोटा क्या है, हंड्रेड है और सबसे बड़ा ये है। तो रेंज ऑफ वैल्यूज इन दोनों के बीच में हंड्रेड से लेके hundred thirty six point one three, ये देखिए प्री सिनर्जी और पोस्ट सिनर्जी की बात करोगे 132, 110, 149, 119, सबसे छोटा 110 है, सबसे बड़ा ये है, तो 110 से लेके 149.75। इस तरीके से हम रेंज ऑफ वैल्यूएशन बता देंगे, बस बात खत्म। इस क्वेश्चन में ये था। तो आपको करना क्या है, debt equity ratio proxy entity का डेटा की मदद से आपको जो बीटा दिया हुआ प्रॉक्सी का, उसमें से गैर हटा के अनगैर बीटा निकालना है, फिर उसमें वन बाई थ्री का डेट इक्विटी रेशियो का गैर लगा देना है, इससे आपका बीटा आ जाएगा, फिर फाइनली आर ई आ जाएगा। अब आपको वैल्यूएशन दो प्रकार से करोगे, पी बेसिस से जब पी बाई ई लोगे, पी रेशियो लोगे और अर्निंग लोगे। अर्निंग ध्यान रहे पी बाई ई का अर्निंग हमेशा जीरो ही होता है, यानी E zero into P ratio से प्राइस निकलता है आपका। तो यहाँ पर प्री सिनर्जी अर्निंग एक बार हमने लिया, यहाँ पर हमने पोस्ट सिनर्जी अर्निंग लिया। तो यहाँ पर हम अर्निंग कंसिडर कर रहे हैं टेन करोड़ का और यहाँ पर हम अर्निंग कंसिडर कर रहे हैं इलेवन करोड़ का। उसी में हम क्या कर रहे हैं, पी रेशियो लगा दे रहे हैं, पी रेशियो जो अलग अलग पी रेशियो वो लगा के निकाल दे रहे हैं ये वाला। और डिविडेंड डिस्काउंट मॉडल में हम क्या कर रहे हैं, अर्निंग में डिविडेंड पेमेंट रेशियो लगा के उसको ग्रोथ भी दे रहे हैं क्योंकि डी वन चाहिए, और फिर हम आर ई माइनस जे से वैल्यू निकाल रहे और बता दे रहे कि प्री और पोस्ट सिनर्जी हमारी क्या होगी, रेंज ऑफ वैल्यूएशन क्या होगा, ये हमने बता दिया। तो ये क्वेश्चन आप प्रैक्टिस जरूर से कर लीजिएगा, क्वेश्चन टफ नहीं है, दो बार अगर आप प्रैक्टिस कर लोगे एग्जाम में आराम से हो जाएगा। एल डी आर इसको भी मैं दूंगा, बट इसकी ज़रूरत नहीं पड़ेगी एल डी आर को, अभी आप दो बार अच्छे से कर लोगे। तो इसी के साथ मैंने ये क्वेश्चन भी आपको एकदम अच्छे से करवा दिया है ना, ये क्वेश्चन हमने एकदम अच्छे से कर लिया। अब मैं आपको R T P M T P के एक दो क्वेश्चन करवाना चाहूँगा, दो तीन क्वेश्चन जो है वो मैं करवाना चाहूँगा। सबसे पहले minimum and maximum exchange ratio वाला कराना चाहूँगा। एक बार बता दूँ, इंटरनेट चल तो रहा है ना, मुझे बीच में प्लीज़ बता दिया करो, मुझे पता ही नहीं अभी, क्योंकि मुझे स्क्रीन नहीं दिख रहा, मुझे पता नहीं चल रहा है कि प्रॉपरली काम कर रहा है कि नहीं कर रहा, तो एक बार मुझे आप प्लीज़ बता दीजिए सब कुछ परफेक्ट है ना नहीं है। यस, अब हैवी नहीं होगा, ईजी लगेगा आपको। चलो तो अभी मैं आपको एक अच्छा क्वेश्चन कराता हूँ। क्वेश्चन कहाँ गया हुआ, इसके अंदर ये वाले पार्ट तो मिटा देंगे, मिटा दूंगा। यस, क्वेश्चन नंबर टू, हमारे आरटीपी एमटीपी में क्वेश्चन बैंक में जो क्वेश्चन नंबर टू है वो हम डिस्कस करेंगे अभी। ये क्वेश्चन भी इंपॉर्टेंट, बीच में मुझे प्लीज बताते रहिएगा, ठीक है। Question number two, ABC limited is intending to acquire XYZ limited by way of merger and the following information is available in respect of this companies. यानी एबीसी एक्वायर करना चाहता है एक्सवाईजेड को, टोटल अर्निंग दिया हुआ है दोनों का और नंबर ऑफ शेयर्स बता दिया, पी रेशियो भी बता दिया, तो मार्केट कैपिटलाइजेशन भी आ जाएगा। तो आप मुझे बताओ दोनों का मार्केट कैपिटलाइजेशन क्या आएगा।
Total earning into P ratio, total earning into P ratio करो, मार्केट कैप आ जाएगा। इसका 9600 आ रहा है, 1200 इंटू एट, और इसका 400 इंटू सेवन, ट्वेंटी एट हंड्रेड आ रहा है। और मैंने तो क्या किया, देखो मैंने तो क्या किया, total earning number of share से डिवाइड करके ईपीएस निकाला, फिर पी रेशियो लगा के प्राइस भी निकाल लिया क्योंकि आगे मुझे प्राइस भी चाहिएगा, मैंने प्राइस निकाल लिया दोनों का, आप देख सकते हो, है ना। फिर नंबर ऑफ शेयर से मल्टीप्लाई करके मैंने मार्केट कैप निकाला। ये देखिए, ये जो मार्केट कैप है ना 9600 और 2800, ये मैंने निकाला। अब हम देखते हैं क्वेश्चन क्या पूछना चाहते हैं। क्वेश्चन बोल रहा है determine the maximum exchange ratio acceptable to the share holders of ABC limited, यानी एबीसी लिमिटेड को कितना मैक्सिमम एक्सचेंज रेशियो एक्सेप्टेबल होगा अगर पी रेशियो कंबाइंड फर्म का 8 होगा। तो अगर कंबाइंड फर्म का पी रेशियो 8 होगा तो आप मुझे बताइए कंबाइंड फर्म का मार्केट कैप कितना होगा। कंबाइंड फर्म मिला के दोनों मिला के 1600 कमाएंगे, 1200 प्लस 400 1600 कमाएंगे, और पी रेशियो 8 होगा तो 1600 इंटू 8 कितना होता है, ये देखिए 12800 लाख होते हैं। अब एक बात बताइए, मैक्सिमम टू मैक्सिमम एबीसी जो एक्वायरर है वो कितना देना चाहेगा? वो बोलेगा आगे जाके हमारी वैल्यूएशन इतनी रहेगी, जिसमें से इससे 9600 तो खुद का तो रखेगा ही है, जो इसकी खुद की 9600 मार्केट कैप है उतना तो रखेगा ही, तो ये बांटेगा कितना maximum? 12,800 total market value है, जिसमें से 9600 तो खुद का ये रखेगा ही, बाकी चलो मैक्स टू मैक्स अगर ये देगा तो 3200 लाख ही देगा, यानी मैक्स टू मैक्स कंसिडरेशन जो दिया जाएगा वो 3200 लाख दिया जाएगा। पर वो देगा कैसे? वो तो एक्सचेंज रेशियो की बात कर रहा, मतलब वो शेयर्स देगा अपना, कौन? एबीसी अपना शेयर्स देगा, तो यानी 3200 लाख रुपीस का वो शेयर्स दे सकता है। अब शेयर्स खुद का देगा, खुद का एक शेयर का दाम कितना है 24, तो 3200 लाख डिवाइड बाय 34, 24 करोगे अगर आप, तो इतना शेयर्स हम उनको दे सकते हैं, यानी मैक्सिमम शेयर्स हम उनको इतना इशू कर सकते हैं, इससे ज़्यादा करेंगे तो हमारा खुद का नुकसान हो जाएगा। तो आप देखिए उनका शेयर्स टोटल कितना है, 200 लाख शेयर्स हैं, उनको हम इतना शेयर्स मैक्सिमम दे सकते हैं, तो 133.33 लाख शेयर्स हम उनको दे सकते हैं आउट ऑफ 200 लाख, यानी ये एक्सचेंज रेशियो है हमारा, ये हमने निकाल लिया, बात खत्म, एक्सचेंज रेशियो हमारा आ चुका। तो ये पॉइंट नंबर 1 हो गया। पॉइंट नंबर 2 में क्या बोल रहे हैं, determine the minimum exchange ratio जो एक्स वाई जेड को एक्सेप्टेबल हो, यानी एक्वायरी जो टारगेट कंपनी है उनको मिनिमम से मिनिमम कितना, तो मेरे भाई उनको मिनिमम 2800 चाहिए, क्योंकि एक्स वाई जेड की मार्केट वैल्यू 2800 तो कम से कम तो वो 2800 मांगेंगे, उससे पहले तो शुरुआत ही नहीं करेंगे, वो नेगोशिएशन करेंगे तो कम से कम उनको 2800 चाहिएगा, वो मांगेंगे बहुत ज़्यादा पर कम से कम उनको इतना चाहिएगा। तो ये मिनिमम एक्स वाई जेड को कितना चाहिए जितना उनका ये वैल्यू है, तो 2800 मिनिमम उनको चाहिए। और बोला पी रेशियो इस बार 10 बोल दिया, तो टोटल कंबाइंड अर्निंग होगी 600 लाख इंटू पी रेशियो 10, मतलब 16,000 लाख जो है ये टोटल वैल्यू रहेगी।
अब 16,000 लाख टोटल वैल्यू है, जिसमें से हम उनको 2800 देने से वो खुश हो जाएंगे, तो मिनिमम उनको 2800 देना पड़ेगा, तो बचा हुआ सारा हमारा है। अगर हम उनको 16,000 में से हमें 2800 उनको देना है, मिनिमम की बात कर रहे हैं, तो बचा हुआ हमारा है, तो हमारा बचा हुआ कितना आ रहा है, 13,200 आ रहा हमारा, हमारा इतना लाख का। और इसके लिए हमने शेयर्स तो खुद लेके रखे ऑलरेडी 400 लाख, अब और थोड़े ना हम खुद को शेयर्स इशू करेंगे, तो मानेंगे 13,200 लाख हमारा शेयरिंग होगा और 2,800 लाख उनका शेयरिंग, मिनिमम को देखा जाए, एक्स वाई जेड का मिनिमम को देखा जाए तो, तो हम उनको शेयर्स कितना इशू करें, हम उनको सफिशिएंट कितना शेयर्स इशू करें, हम बोलेंगे कि हम अपने 13,200 हमारी वैल्यूएशन, उस पर हम कितना शेयर्स होल्ड कर रहे हैं, 400 लाख शेयर्स होल्ड कर रहे हैं, तो डिवाइड बाय 400 कर दो, यानी 33 रुपीज़ के हिसाब से आप उनको दे दीजिए। उससे क्या होगा, आप देखो नीचे मैं बता दूंगा, 33 रुपीज़ के हिसाब से आप दे दीजिए, एक बार देख लो, 2800 डिवाइड बाय 33, यानी हम उसको 84.8484। अब आगे मैं नीचे बता देता हूँ अच्छे से, देखो यहाँ पर अब देखिए 16,000 टोटल मार्केट कैप है, जिसमें से मिनिमम एक्स वाई जेड को इतना देना होगा, बचा हुआ हमारा है, तो बचा हुआ जो हमारा है उस पर हमने इतना शेयर्स होल्ड करके रखा, अब खुद को थोड़े ना मोर शेयर्स देंगे, तो हमने इतना शेयर्स होल्ड करके रखा हुआ, मतलब उस हिसाब से उस नाते से प्राइस इतना आएगा, मतलब प्राइस 33 हो जाना चाहिए, तब क्या होगा हमारा 400 लाख शेयर्स का वैल्यू हमारा इतना होगा। तो प्राइस अगर इतना होगा तो उनको 20 लाख शेयर्स जो हम देंगे वो 33 के हिसाब से दे देंगे, 33 के हिसाब से देंगे तो इतना शेयर्स देंगे, 200 लाख शेयर होल्डर को हम इतना शेयर्स देंगे, यानी पर शेयर हम 0.4242 शेयर, तो एक्सचेंज रेशियो 0.4242 आएगा। और आगे का आप देख भी लीजिए, आगे का अगर आप क्रॉस चेक करोगे टोटल मार्केट कैप 16,000 होगा, हमारे पास 400 लाख शेयर्स है, उनको हम 8484 देंगे तो 484.84 लाख से डिवाइड कर दो, आपका देखना 33 आएगा। 16,000 डिवाइडेड बाई 484.84, देख लो 33.0 33 आएगा, वो तो आना ही था। तो यहाँ पर सिंपल है, एक बार हम क्या कर रहे हैं, एक बार हम 3200 डिवाइड बाई 24 कर दे रहे हैं, इस बार हम डिवाइड बाई 33 इसलिए कर रहे हैं क्योंकि देखो 9600 जो हम पहले लेना चाहते थे, पहले तो जितना था उतना ही हम लेना चाहते थे, तो प्राइस भी उतना का उतना ही रहा 24, पर अभी 9600 की जगह हम 13,200 कंसिडर कर रहे हैं, तो कितना एक्सेस कंसिडर कर रहे हैं, माइनस 9600, यानी 3600 एक्सेस हम कंसिडर कर रहे हैं 400 शेयर पे, तो हमारी शेयर प्राइस 9 से बढ़ेगी, 24 प्लस 9 33। ये वाला आप एक बार गो थ्रू कर लीजिएगा, मैंने अपने पार्ट से अच्छे से मैक्सिमम एक्सचेंज रेशियो जो है वो मैंने एकदम अच्छे से समझा दिया। अब यहाँ पर अब नेक्स्ट क्वेश्चन मैं आपको कौन सा करवाऊंगा ये देखता हूँ। नेक्स्ट क्वेश्चन मैं आपको कराऊंगा अच्छा सा आईसीएल लिमिटेड वाला क्वेश्चन। ये पांच पेपर नवंबर 20 में पूछा जा चुका है। ये क्वेश्चन अभी हम फटाफट से डिस्कस करते हैं। चलिए एक बार मुझे फिर से बता दीजिए कि सब कुछ परफेक्ट है ना, कोई दिक्कत तो नहीं, एक बार मुझे फटाफट से बता दीजिए कि आपका स्क्रीन वगैरह सब कुछ सही चल रहा है, इंटरनेट में कोई प्रॉब्लम तो नहीं है, ऐसा तो नहीं मैं खुद को पढ़ा रहा हूँ फिर मैं, ऐसा नहीं हो जाना। एक बार मुझे बता दीजिए।
एक बार जल्दी से बता दीजिए सब कुछ परफेक्टली चल रहा है ना स्क्रीन वगैरह, और जिसने लाइक नहीं किया वो जरूर से लाइक कीजिए। बताओ जल्दी से, जल्दी से बताओ। अरे यस सर, अभी आपको ही कॉल किया था मैंने, जो मेरा मेरा एक्चुअली काम नहीं कर रहा था ना इंटरनेट, तो मैंने यस सर को कॉल किया था। फिर आपका जैसे कॉल बैक आया मेरा ठीक हो गया, मैं पढ़ाना शुरू कर दिया। यस सर मैं कॉल करता हूँ आपको, मैं जैसी क्लास खत्म होती है उसके बाद मैं आपको कॉल करता हूँ। और उल्टा बोल रहे यस सर मेरा कॉल नहीं उठाते, बोल रहे कि मैं नहीं उठाता। चलो क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व अभी हम करते हैं, मुझे फटाफट बता दो सब कुछ परफेक्ट एकदम अच्छे से। चलो क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व डिस्कस करते हैं फटाफट। ICL is proposing to take over SVL with an objective to diversify. ICL का देखिए प्रॉफिट आफ्टर टैक्स कितना दिया हुआ, बोला कि आईसीएल का प्रॉफिट आफ्टर टैक्स ग्रो करेगा 18% से और वही एसवीएल का पैट ग्रो करेगा 15% से। यानी दो कंपनी दी हुई, आईसीएल एक्वायरर है, एसवीएल टारगेट कंपनी है। तो एक्वायरर का प्रॉफिट 18% से ग्रो करेगा और वही एसवीएल का प्रॉफिट 15% से ग्रो करेगा। Both the companies pay dividend regularly. Summarise profit and loss, summarise profit and loss बता दिए इन्होंने दोनों का। देखो दोनों का पैट दिया हुआ है, मैं 790 पैट है आईसीएल का और एसवीएल का पैट है 250 का, और डिविडेंड भी बता दिया कितना कितना डिविडेंड देंगे ये भी बता दिया। इसके अलावा यहाँ पर चलो ये डेटा दिया हुआ कुछ कुछ अलग अलग, नीचे मार्केट प्राइस भी दिया हुआ फिफ्टी टू सेवेंटी फाइव का। अब आगे आप देखते हैं हम क्या होगा। यहाँ पर क्या लिखा, आईसीएल की जो लैंड एंड बिल्डिंग है ना वो करंट प्राइस में, तो आईसीएल की लैंड एंड बिल्डिंग की वैल्यूएशन परफेक्ट है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है करंट प्राइस में। लेकिन एसवीएल की लैंड एंड बिल्डिंग की वैल्यू जो है ना वो थ्री इयर्स पहले रिवैल्यू हुई थी, थ्री इयर्स पहले रिवैल्यू किया था, उसके बाद अपडेट ही नहीं किया हमने, यानी सड़ा हुआ है फिगर, अभी तक अपडेट ही नहीं हुआ है। और बोला कि इसमें थर्टी परसेंट पर ईयर इंक्रीज होना चाहिए, यानी लैंड एंड बिल्डिंग की वैल्यू ये वन नाइन्टी गलत है, ये तीन साल पुरानी वैल्यू है, इसमें हर साल थर्टी परसेंट इंक्रीमेंट होगा, तो थ्री टाइम्स आप one ninety into one point three zero to the power three कर दो, थ्री टाइम्स थर्टी परसेंट प्लस कर दो आप, आपकी वैल्यू इतनी आएगी और उसका मतलब आपकी वैल्यू इंक्रीज इतने से होगी, यानी वन नाइन्टी आपका बढ़ के हो जाएगा four hundred seventeen point four three, यानी इतना से वैल्यू बढ़ेगा। तो अगर एसेट इतना से बढ़ेगा तो शेयर होल्डर फंड भी तो इतना से बढ़ेगा, यानी नेटवर्थ भी तो हमारे इतना से बढ़ेगा। यस एग्रीड है ना। तो ये हमारा, तो आप देखिए अभी फिलहाल हमारा नेटवर्थ कितना है, share capital reserve and surplus मिला के सेवन एटी फाइव है। ये सेवन एटी फाइव जो है ना ये आपका बढ़ जाएगा two twenty seven point four three, इतना से आपका बढ़ जाएगा, हमें पता चला due to increase value of land and building. अब एसवीएल बोला कि ये ग्रो करेगा एटीन परसेंट से ईच ईयर आफ्टर मर्जर। आगे देखो क्या लिखा हुआ है, ICL management wants to determine the premium on the shares over the current market price which can be paid on the acquisition of SVL.
You are required to determine the premium using net worth adjusted for the current value of land plus the estimated average profit for the next five years. मतलब आपको बताना है, देखो बोला कि प्रीमियम हम देंगे जितना उनकी मार्केट प्राइस होगी ना उसके ऊपर प्रीमियम देंगे हम उनको। उनकी मार्केट प्राइस कितनी है देखो, उनका नंबर ऑफ शेयर्स कितना है एसवीएल का, एसवीएल का नंबर ऑफ शेयर्स कितना है 125 लाख की वैल्यू है, 125 करोड़ है, सॉरी 125 करोड़ की वैल्यू है, रुपीज 10 पर कर, पर शेयर करके है, तो आपका नंबर ऑफ शेयर्स आएगा 12.5 करोड़ और एक शेयर का दाम है 75। तो मार्केट वैल्यू तो मैंने निकाल लिया 12.5 करोड़ इंटू 75, इतनी मार्केट वैल्यू है, पर हम इतना नहीं देंगे, इससे भी ज़्यादा ऊपर देंगे, इससे भी ज़्यादा एक्स्ट्रा प्रीमियम देंगे। तो वही प्रीमियम कैसे निकालें? इन्होंने बोला आप एक काम करो, नेटवर्थ ले लो, नेटवर्थ तो है ही 785, उसमें आप current value of land and building को भी एडजस्ट कर दो, मैंने तो कर रखा ऑलरेडी, ये देखिए। तो 785 आपका शेयर कैपिटल है, शेयर होल्डर फंड है, उसमें मैंने लैंड एंड बिल्डिंग की वैल्यू एडजस्ट कर दी, तो ये हमारा नेटवर्थ होगा। लेकिन बोला प्लस आपको एक और चीज़ करना है इसमें, इसमें आपको जो एवरेज प्रॉफिट लेना है नेक्स्ट फाइव ईयर्स का, नेक्स्ट फाइव ईयर्स का एस्टिमेटेड एवरेज प्रॉफिट आपको लेना है, एवरेज लेना है नेक्स्ट फाइव ईयर्स का प्रॉफिट का। तो आप ये देखिए प्रॉफिट हमें बताया अभी फिलहाल कितना है हमारा प्रॉफिट, 790 है क्या, सॉरी ये नहीं, ये वाला लेंगे, एसवीएल की बात हो रही है, तो एसवीएल का प्रॉफिट 250 है, इसको हम क्या करेंगे, 5 साल का प्रॉफिट का एवरेज लेंगे। तो ये तो प्रॉफिट कब का है, अभी का है, ये आगे जाके प्रॉफिट 15% से ग्रो करेगा एसवीएल का पैट, एसवीएल का पैट तो 15% से ग्रो करेगा, तो यहाँ पर आप 15% के ग्रोथ से एवरेज 5 साल का प्रॉफिट पता करोगे। 250 में 15% 15% लगाते जाएंगे, हमने किया, तो ये 5 साल का जो प्रॉफिट आएगा उसको डिवाइड बाय 5 करके एवरेज निकालोगे, ये एवरेज वाला प्रॉफिट आपको ऐड करना है। अब मुद्दा ये है कि देखो मेरा मुद्दा ये यहाँ पर आगे जाके आपको पता चलेगा, ऐसे हालांकि हम उनको देंगे कुछ भी वैल्यूएशन देंगे तो उनका ग्रोथ स्ट्रक्चर को ध्यान में रखते हुए देंगे, उनका 15% से ग्रो हो रहा है, हमारे अंडर जब आ जाएगा ना एसवीएल तब तो वो 18% से ग्रो करेगा। पर मेरा सोचना भी यही है कि हम ये 18% क्यों कंसिडर करें, ये तो हमारे अंडर आएगा तब हम बात करेंगे। फिलहाल जब उनको हम वैल्यूएशन करके देंगे तो उनको बोलेंगे कि देखो आपका नेटवर्थ इतने का है, आपका लैंड एंड बिल्डिंग का वैल्यू इतने का है, आप 15% से ग्रो करोगे उस हिसाब से आपका एवरेज प्रॉफिट हम 15% से ही निकालेंगे। यानी किसी किसी बच्चे का सवाल आएगा कि 250 जो है पैट उसमें 18% से क्यों नहीं किया, मेरा मानना है वो 15% से ही होना चाहिए, मेरा मानना है 15% से ही होना चाहिए, और वही इन्होंने भी 15% से किया हुआ है, आगे पता चलेगा इन्होंने भी आईसीए ने भी 15% से किया हुआ। तो आप बोलो सर कुछ रॉन्ग है कि नहीं? फिलहाल तक कुछ रॉन्ग नहीं है, ये भी परफेक्टली निकाला गया है। तो एवरेज पैट परफेक्टली निकाला गया है। और आपको बता दूं ये आपको एग्जाम में मेहनत नहीं करना है, एग्जाम में सीधा 15% का ये आपको एन्युटी फैक्टर दिया हुआ है पाँच सालों का, तो आप 250 में सीधा ये फैक्टर लगा के भी डिवाइड बाय फाइव करके एवरेज प्रॉफिट निकाल। तो हम क्या करेंगे, हम इतना मेहनत करके पाँच साल का प्रॉफिट निकालेंगे फिफ्टीन परसेंट जोड़ जोड़ के, फिर प्लस करके डिवाइड बाय फाइव करके निकालेंगे। इससे अच्छा सीधा टू फिफ्टी में ये पाँच साल का जोड़ दो फिफ्टीन परसेंट वाला, इससे मल्टीप्लाई कर दो, डिवाइड बाय फाइव कर दो, तो आपका ये आ जाएगा। तो यानी नेटवर्थ हमारा ये है, उसमें हमने लैंड एंड बिल्डिंग का अप्रिसिएशन जोड़ दिया और एस्टिमेटेड एवरेज प्रॉफिट पाँच साल का एवरेज प्रॉफिट जोड़ दिया। ये हम इतना पैसा हम देंगे उनको, तो हम देंगे उनका इतना पैसा और उनकी मार्केट प्राइस इतनी है, तो प्रीमियम कितना दे रहे हैं, डिफरेंस, तो जो डिफरेंस है वो उनको प्रीमियम दे रहे हैं। तो पहला वाला पार्ट तो बहुत ही सिंपल, एकदम टफ नहीं, पहला वाला पार्ट एकदम सिंपल, कुछ नहीं करना, मार्केट प्राइस निकल के आ जाएगा, नेटवर्थ में लैंड एंड बिल्डिंग की वैल्यू ऐड करना, पाँच साल का एवरेज प्रॉफिट को ऐड करना, दोनों का डिफरेंस है वो डिफरेंस आप प्रीमियम दो, बात खत्म। पहला वाला पार्ट बिल्कुल सिंपल है, ये आपका एग्जाम में वर्किंग नोट जरूरत भी नहीं है, आप तो सीधा इसको उससे भी ले सकते हो, जो गिवन है उससे भी ले सकते हो आप चाहो तो, पर चलो मैं नहीं काटता हूँ, ये वाला पार्ट में कोई दिक्कत नहीं। इसमें थोड़ी सी प्रॉब्लम है, डिविडेंड ग्रोथ फॉर्मूला में थोड़ी सी प्रॉब्लम है। देखो सेकंड वाले पार्ट में इन्होंने क्या बोला, डिविडेंड ग्रोथ फॉर्मूला। तो डिविडेंड ग्रोथ फॉर्मूला में इन्होंने क्या क्या पता है, इन्होंने पहले डिविडेंड ग्रोथ फॉर्मूला में आर ई निकाला। कैसे आर ई निकाला, इन्होंने बोला कि देखो एस वी एल की प्राइस सेवेंटी फाइव है, एस वी एल की ग्रोथ दी हुई है फिफ्टीन परसेंट एस वी एल की ग्रोथ दी हुई है और एस वी एल का डिविडेंड भी दिया हुआ है, ये एस वी एल का वन ट्वेंटी फाइव का डिविडेंड भी दिया हुआ है। तो डिविडेंड में इन्होंने क्या करा, ग्रोथ लगा के इन्होंने पहले आर ई निकाल लिया। ये देखो डिविडेंड डी जीरो पहले निकाला, कैसे निकालेंगे, डिविडेंड कितना दे रहे हैं वन ट्वेंटी फाइव और नंबर ऑफ शेयर्स है ट्वेल्व पॉइंट फाइव करोड़, तो डिविडेंड पर शेयर आ जाएगा, डिविडेंड पर शेयर डी जीरो आ जाएगा टेन का। अब इसमें ग्रोथ लगाया फिफ्टीन परसेंट का, चलो ठीक है, डी वन निकाला इतना, फिर प्राइस दिया हुआ है ही, उसे इन्होंने क्या किया, पहले आर ई निकाल लिया थर्टी पॉइंट थ्री थ्री परसेंट। फिर इन्होंने क्या किया पता है, इस थर्टी पॉइंट थ्री थ्री की मदद से, थर्टी पॉइंट थ्री थ्री परसेंट की मदद से इन्होंने प्राइस निकाला अंडर आईसीएल मैनेजमेंट, और प्राइस निकालते समय एटीन परसेंट का ग्रोथ लिया। तो पहली बात तो मेरा डाउट ये है कि जब फर्स्ट केस में हम फिफ्टीन परसेंट की ग्रोथ को ध्यान में रखते हुए वैल्यूएशन कर रहे थे, अभी सेकंड केस में आई से एटीन परसेंट ग्रोथ को ध्यान में रखते हुए वैल्यूएशन करके क्यों प्रीमियम दे रही, मुझे समझ में नहीं। अगर यहाँ पर आप एटीन परसेंट को कंसिडर करो तो पहले वाले पार्ट में भी एटीन परसेंट कंसिडर करना था, तो फर्स्ट पार्ट में तो एटीन परसेंट को कुछ कंसिडर नहीं किया गया और मुझे सही भी लगा। सेकेंड पार्ट में हम चाहते तो सीधा का सीधा जो है प्राइसिंग सेवेंटी फाइव के हिसाब से दे देते, क्योंकि हम मानते कि प्राइसिंग सेवेंटी फाइव जो है परफेक्ट है। या फिर क्वेश्चन ने एक गड़बड़ किया, क्वेश्चन एक मिस किया है, क्वेश्चन को आपको एक रिक्वायर्ड देना था, क्वेश्चन रिक्वायर्ड देता हमें, हम D one by R E minus G फिफ्टीन परसेंट की रेट से हम प्राइस निकाल लेते हैं, सीधी सी बात है डिविडेंड ग्रोथ फॉर्मूला में। तो मतलब मुझे लगता है कि क्वेश्चन में एक ही प्रॉब्लम है कि यहाँ पर रिक्वायर रेट देना चाहिए था इनको, यानी डिस्काउंट रेट इनको देना चाहिए था और उसकी मदद से डिविडेंड ग्रोथ फॉर्मूला से सीधा प्राइस आ जाता। ये जो इन्होंने किया ये मुझे कम हजम हो रहा है, लेकिन आपको एग्जाम पर्पस के लिए याद करना होगा ताकि आपका सजेस्टेड से आंसर मैच हो जाए। तो आप क्या करोगे, ध्यान से सुनो, आप देखोगे यहाँ पर रिक्वायर रेट मिसिंग, डी वन निकला जा सकता है, फिफ्टीन परसेंट का ग्रोथ निकाल के डी वन निकाला, प्राइस निकाला, प्राइस रहेगा, डी वन भी रहेगा आपका, आप ग्रोथ फिफ्टीन परसेंट है ही, आप आर ई निकाल लो। फिर ये आर ई का इस्तेमाल करके और ग्रोथ एटीन परसेंट का इस्तेमाल करके आप प्राइस निकालोगे नाइन्टी फाइव, और जबकि प्राइस मार्केट प्राइस कितना है, सेवेंटी फाइव है, हम उनको देंगे मानेंगे नाइन्टी फाइव पॉइंट सेवन जीरो, मतलब हम ट्वेंटी पॉइंट सेवन जीरो का प्रीमियम देंगे। तो ट्वेंटी पॉइंट सेवन जीरो का प्रीमियम किसके ऊपर दे रहे हैं, सेवेंटी फाइव के ऊपर दे रहे हैं, तो परसेंटेज निकाल देंगे। अब आईसीए ने परसेंटेज निकाल के बताया तो आप भी परसेंटेज निकालें, यहाँ पर भी देखो हमने परसेंटेज निकाला है, तो आपको परसेंटेज में सोल्यूशन देना है यहाँ पर। तो यहाँ पर भी आप परसेंटेज में सोल्यूशन दोगे, आप बोलोगे देखो देना nine thirty seven point five crore के ऊपर कितना दे रहे, इतना दे रहे, तो four sixty two point six one five crore दे रहे नाइन थर्टी सेवन पॉइंट फाइव करोड़ के ऊपर, यानी इतना परसेंट हम प्रीमियम यहाँ दे रहे हैं और यहाँ पर सेवेंटी फाइव के ऊपर इतना दे रहे हैं। यहाँ पर पर शेयर बेसिस में हमने प्रीमियम परसेंट निकाल लिया, वहाँ पर ओवरऑल निकाल लिया। तो इस प्रकार से दोनों केस में आपका आ जाएगा। अब पूछा गया कि कौन सा बेहतर है, तो प्रीमियम देखो हम डिविडेंड ग्रोथ मॉडल में हम प्रीमियम कम दे रहे हैं, यहाँ प्रीमियम परसेंटेज ज़्यादा है, यहाँ पर प्रीमियम परसेंटेज कम है, तो हम बोलेंगे आईसीएल जो है ना वो डिविडेंड ग्रोथ मॉडल को ज़्यादा पुश करेगा, है ना, नेगोशिएशन करते वक्त। तो बताइए ये क्वेश्चन होगा या नहीं होगा, एक बार मुझे बता दो, एक बार मुझे बता दो आप कि ये अब हो पाएगा कि नहीं हो पाएगा आप लोगों से, फटाफट से मुझे बता दीजिए। कर लोगे ना अब ये वाला क्वेश्चन एकदम अच्छे से, कोई दिक्कत नहीं है? बताओ तो फटाफट से, समझ में आया? बोलो फटाफट बोलो, समझ में आया कि नहीं आया, समझ में आया कि नहीं आया? बाकी ये सब क्वेश्चन तो मुझे नहीं लगता, मैंने ऐसे तो क्लास में करवाया, अभी मुझे नहीं लगता कराने की ज़रूरत है। ये सब सॉल्यूशन यहाँ पर मैंने दिया हुआ है, सॉल्यूशन को रेफर करके भी आपको समझ में आ जाएगा। ये क्वेश्चन भी सॉल्यूशन को रेफर करके आपको मेरा समझ में आ जाएगा। तो ये सब मैं करवाऊंगा नहीं आरटीपी एमटीपी वाला। अब और एक और क्वेश्चन ये मुझे थोड़ा सा अच्छा लगता है, तो ये क्वेश्चन मैं आपको जरूर गो थ्रू कराऊंगा, that is question number four. वो समझ में आ गया एकदम अच्छे से। चलो क्वेश्चन नंबर फोर में आरटीपी एमटीपी का जरूर आपको गो थ्रू कराऊंगा। देखिए एक्स लिमिटेड एक्वायर करना चाहता है वाई लिमिटेड को, डेटा में क्या दिया हुआ है, मार्केट कैपिटलाइजेशन दिया हुआ है, ग्रॉस प्रॉफिट दिया हुआ है, इन्वेंट्री टर्नओवर रेशियो दिया हुआ है, आपको डेटा टर्नओवर रेशियो दिया हुआ है। तो आपको यहाँ पर क्या करना है, पहली बात तो इन्होंने सॉल्यूशन में डेटा टर्नओवर रेशियो का कोई इस्तेमाल ही नहीं किया, हालांकि इसका इस्तेमाल हो सकता था पर नहीं किया, तो हम भी इसको कंसिडर नहीं करेंगे, हम भी इसको इग्नोर ही करेंगे। फिर एग्जाम ओरिएंटेड ही मैं करा रहा हूँ, मैं इसे इग्नोर कर, अननेसेसरी डिस्कशन करके टाइम वेस्ट नहीं करना। तो यहाँ पर आप देखो इन्वेंट्री टर्नओवर रेशियो क्या होता है, जैसे एसेट टर्नओवर रेशियो कैसे निकलता है, turnover by asset. Asset turnover ratio को हम एसेट बाय टर्नओवर नहीं बोलते, टर्नओवर बाय एसेट बोलते हैं। वैसे इन्वेंट्री टर्नओवर रेशियो को आप क्या बोलोगे, क्या बोलोगे? इन्वेंट्री टर्नओवर रेशियो को टर्नओवर बाय इन्वेंट्री बोलोगे, बट टर्नओवर यहाँ पर सेल्स नहीं है, टर्नओवर यहाँ पर सीओजीएस होगा, क्योंकि इन्वेंट्री का रिलेशन रेवेन्यू से नहीं होता, इन्वेंट्री का रिलेशन सीओजीएस से होता है। तो ध्यान रहे इन्वेंट्री टर्नओवर रेशियो कैसे बोलोगे? Asset turnover ratio turnover by asset होता है, वैसे inventory turnover ratio turnover by inventory होगा, पर टर्नओवर यहाँ पर सीओजीएस होगा, यानी सीओजीएस भी सीओजीएस बाय इन्वेंट्री होगा, ध्यान रखना। क्या होगा? सीओजीएस बाय इन्वेंट्री। तो देखो यहाँ पर इन्होंने सीओजीएस बाय इन्वेंट्री दिया हुआ है फाइव और फोर, और इन्वेंट्री नीचे क्लोजिंग स्टॉक भी दिया हुआ है, तो इससे आप सीओजीएस निकाल लोगे। तो देखिए सीओजीएस बाय इन्वेंट्री फाइव है और इन्वेंट्री क्लोजिंग स्टॉक दिया हुआ है, तो मैंने सीओजीएस निकाल लिया। वाई लिमिटेड में भी मैंने सीओजीएस निकाल लिया। सीओजीएस निकालने के बाद अब इन्होंने में जीपी रेशियो दिया हुआ है ट्वेंटी परसेंट और टेन ट्वेंटी परसेंट। तो आप देखिए सेल्स माइनस सीओजीएस से तो ग्रॉस मार्जिन आता आ जाता है, तो आपका जीपी रेशियो ट्वेंटी परसेंट है, मतलब सीओजीएस हम एज्यूम करेंगे एट्टी परसेंट है, क्योंकि ग्रॉस प्रॉफिट में बाकी खर्चे माइनस नहीं होते, cost of goods sold he usually minus होते हैं, तब ग्रॉस प्रॉफिट आता है, और डायरेक्ट एक्सपेंस, बाकी इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस तो बाद में माइनस। तो यहाँ पर हम ये मानेंगे कि जीपी रेशियो ट्वेंटी परसेंट है, तो हम एज्यूम करेंगे एट्टी परसेंट आपका सीओजीएस है। तो ये जो सीओजीएस हमने निकाला है ये हम क्या मान रहे हैं, एट्टी परसेंट ऑफ सेल्स। तो आप सोचिए अगर सीओजीएस एट्टी परसेंट है, ये कैसे पता चला? जीपी रेशियो से। जीपी रेशियो ट्वेंटी परसेंट है, सेल्स का मार्जिन ट्वेंटी परसेंट है, तो सेल्स में आपका सीओजीएस एट्टी परसेंट होगा। आप ये सोचो सेवेंटी फाइव लाख अगर एट्टी परसेंट है तो सेल्स कितना, seventy five lakh divide by eighty percent करके आप सेल्स निकाल लोगे वैल्यू दोनों का। इधर भी twenty lakh divide by eighty percent करके अपनी ट्वेंटी परसेंट मत कर देना, एट्टी परसेंट कर, ये सीओजीएस से डिवाइड कर रहे हैं, ये भी सीओजीएस है और ये भी सीओजीएस का परसेंट सेल्स निकाल। अब क्या करेंगे सेल्स में, हम क्या करेंगे, वही cost of goods sold, other operating expense वगैरह माइनस करेंगे। तो क्वेश्चन हमें ऑपरेटिंग एक्सपेंस दिया हुआ है, देखिए ऑपरेटिंग एक्सपेंस के अंदर क्या क्या आता है, सारे ऑपरेटिंग खर्चे आ जाते हैं, जैसे सीओजीएस भी आ जाएगा, अदर एक्सपेंस भी आ जाएगा, सब कुछ आ जाएगा। मैंने क्लास में जब कॉर्पोरेट वैल्यूएशन पढ़ाया था तो मैंने लिखा था sales minus COGS minus operating expense लिखा था, मैं एग्री करता हूँ, पर ये समझ लीजिएगा मैं जो लिख रहा हूँ ऑपरेटिंग एक्सपेंस वहां पर वो अदर ऑपरेटिंग एक्सपेंस, यानी सीओजीएस के अलावा जो ऑपरेटिंग एक्सपेंस है उसे हम अलग से दिखा देते कई बार। तो आप ये समझिए ये ऑपरेटिंग एक्सपेंस टोटल है इंक्लूडिंग सीओजीएस, क्योंकि ऑपरेटिंग एक्सपेंस में सारे खर्चे आ जाते हैं जो ऑपरेशन से रिलेटेड, सीओजीएस भी उसमें आ जाता है। तो ये जो है ये ऑपरेटिंग एक्सपेंस ध्यान रहिए इंक्लूसिव ऑफ सीओजीएस होगा। सीओजीएस और बाकी खर्चा मिला के हमारा ऑपरेटिंग एक्सपेंस इतना है, परसेंटेज है, और इसमें फाइनेंस एक्सपेंस नहीं होता, ध्यान रहे ऑपरेटिंग एक्सपेंस होता है, यानी इससे सीधा ईबीआईटी हम निकाल सकते हैं, प्रॉफिट ईबीटी निकल, निकलता है, ईबीआईटी निकलता है। तो सेल्स में अगर मैं इतना ऑपरेटिंग एक्सपेंस माइनस कर दूं तो सीधा ईबीआईटी आ जाएगा। तो देखिए सेल्स जो मैंने वैल्यू निकाली थी उसमें मैं ऑपरेटिंग एक्सपेंस माइनस करूंगा, मेरा ईबीआईटी आ जाएगा, फिर इंटरेस्ट माइनस करूंगा ईबीटी आ जाएगा, फिर टैक्स माइनस करूंगा तो पैट आ जाएगा, और नंबर ऑफ शेयर से डिवाइड करेंगे तो ईपीएस आएगा। और इन्होंने प्राइस पर शेयर दिया हुआ है क्वेश्चन है, तो मैंने उससे पी रेशियो भी निकाल लिया।
तो आराम से अब आप आराम से निकालोगे। देखो यहाँ पर प्राइस वगैरह, प्राइस नहीं दिया भाई क्या, कोई दिक्कत नहीं, मार्केट कैप दिया हुआ है ना, market cap divide by number of share करोगे प्राइस आ जाएगा आपका। ये देखो seventy five lakh one lakh seventy five होगा, इधर फिफ्टीन होगा, फाइव और वन फिफ्टी होगा, ये देखिए तो ये आ जाएगा market cap by number of shares. P ratio निकाली हमने। अब ये क्या बोल रहे हैं क्वेश्चन, स्वैप रेशियो बताओ ईपीएस और एमपीएस के बेसिस में फोर्टी परसेंट सिक्सटी परसेंट का वेट लगा दो। तो ईपीएस के बेसिस में क्या एक्सचेंज रेशियो होगा, ईपीएस ये देखो, ये दो four point seven four divide by eight point three, और प्राइस के बेसिस में एक्सचेंज रेशियो होगा one fifty by seventy five. इससे मैंने ये एक्सचेंज रेशियो निकाला और उसमें वेट लगा दिया जो क्वेश्चन ने बोला है, तो आप रेशियो मेरा आ गया वन पॉइंट। और अब मैं क्या करूँगा, उनके शेयर्स टोटल कितने हैं, उनके शेयर्स टोटल है सिक्सटी थाउजेंड और उनको एक शेयर के बदले one point four two seven shares दूंगा, तो sixty thousand into one point four two seven इतना शेयर्स मैं उनको दूँ। तो पोस्ट मर्जर ईपीएस निकालेंगे हम, टोटल प्रॉफिट दोनों का मिला देंगे divided by one lakh shares plus ये, तो मेरा पोस्ट मर्जर ईपीएस आ गया। प्राइस में क्या करूंगा मैं, पी रेशियो लगा दूंगा अपना वाला एट पॉइंट नाइन नाइन, तो मेरा प्राइस आफ्टर मर्जर आ जाएगा। और फिर इन्होंने पूछा है, देखिए गेन और लॉस से कंफ्यूज मत होना, इन्होंने पोस्ट मर्जर गेन या लॉस पूछा है ईपीएस के टर्म्स में, तो ईपीएस एक्रीशन डाइल्यूशन बताना। तो ईपीएस बिफोर मर्जर आपका दोनों का है ही हमारे पास, ये देखो eight point three four, four point seven four. EPS after merger क्या होगा, हमने निकाला ही था, ये रहा सिक्स पॉइंट जीरो थ्री, और उनका क्या होगा सिक्स पॉइंट जीरो थ्री इंटू आपका जितना उनको शेयर दिया गया one point four two seven करके। तो यहाँ पर ये मिस्टेक मत करना, उनको एक शेयर के बदले हमने one point four two seven दिया तो उनका ईपीएस आएगा ये, और इससे हमने गेन या लॉस बता दिया। मैं आपको बता दूं क्वेश्चन बैंक में गलत है, क्वेश्चन बैंक में इन्होंने सॉल्व करते समय सिक्स पॉइंट नाइन नाइन गलती से ले लिया, जो कि गलत, ये आंसर सही है, क्वेश्चन बैंक का आंसर गलत है। तो आप क्वेश्चन बैंक से कंफ्यूज मत होना, ये क्वेश्चन भी मैंने फटाफट आपको रिवाइज करवा दिया। बाकी ये सब क्वेश्चन तो आप गो थ्रू करोगे तो अपने आप ही हो जाएगा। तो मेरे ख्याल से और कोई क्वेश्चन मुझे नहीं दिख रहा कराने लायक, मैं देख लेता हूँ कोई क्वेश्चन है क्या और। ये बस यहाँ पर ये ध्यान रखिएगा, फ्लोटिंग स्टॉक का वैल्यू बोल रहे हैं, मतलब फ्री फ्लोटिंग, फ्री फ्लोट का मार्केट कैप बता रहा है आपको। इससे टोटल मार्केट कैप निकाल के फिर हम इसका वैल्यू कर लेंगे। बहुत सिंपल क्वेश्चन है, आप ये सॉल्यूशन मेरा देख लीजिएगा, पीडीएफ तो Telegram में मिलेगा, आराम से हो जाएगा। बस ये वाला चीज़ को आपको ध्यान में रखना है, मतलब एट्टी परसेंट होल्डिंग था उसे सेवेंटी फाइव परसेंट में आना पड़ेगा रेस्ट्रिक्शन। तो हम क्या करेंगे, कुछ बोनस दे देंगे फ्री फ्लोट वाले को, ताकि हमारा रेशियो एट्टी परसेंट से सेवेंटी फाइव परसेंट हो जाए और उनका एट्टी परसेंट हो जाए। जैसे हमारा फिलहाल अभी वन पॉइंट टू करोड़ और उनका पॉइंट थ्री करोड़ है, तो हम हमारा फिलहाल वन पॉइंट टू करोड़ एट्टी परसेंट है, तो हम कितना दें, हम इसे सेवेंटी फाइव परसेंट बनाना चाहते हैं। वन पॉइंट टू करोड़ को अगर हम सेवेंटी फाइव परसेंट बनाए तो टोटल कितना होगा, one point two divide by seventy five percent कर दो, टोटल वन पॉइंट सिक्स होगा। तो हमें उनको तो 1.5 से 1.6 यानी 0.1 करोड़ हमें ज़्यादा देना है। तो 0.1 करोड़ शेयर्स हम उनको इशू कर देंगे, जो कि 0.3 करोड़ शेयर इस होल्ड कर रहे हैं, यानी one share for every three share. ये मैं सॉल्व नहीं करा रहा अभी मैं, बस जो मुद्दे की बात थी वो मैंने बता दी, आप खुद से कर लीजिए। क्वेश्चन नंबर थर्टीन एक बच्चे ने पूछा था, वो मैं बता देता हूँ, और क्वेश्चन नंबर इलेवन भी अगर आपको करना है तो मैं बता दूँगा। क्वेश्चन नंबर इलेवन भी पाँच पेपर में पूछा गया, तो ये दोनों क्वेश्चन भी मैं आपको फटाफट से करा देता हूँ, तब तक आप मुझे बता दो। Question number five R T P M T P का कौन सा क्वेश्चन बोल रहे हो? मैं समझ गया, वो मैंने पोर्टफोलियो में कराया है। यस, ये मैंने काट दिए, मैंने पोर्टफोलियो में क्लास में कराया है ना। इसकी वीडियो में ना आप लोग को जे डी ऐप में फिर भी प्रोवाइड कर दूंगा या अपलोड कर दूंगा अगर आपको चाहिए तो। तो पेन चार्ज नहीं है क्या? यस, पेन चार्ज करना। ये क्वेश्चन नंबर फाइव मैं जे डी ऐप में प्रोवाइड कर दूंगा, ये यूट्यूब में अपलोड कर दूंगा। सिंपल सा क्वेश्चन है, मैंने पोर्टफोलियो में कराया है ये, तो अभी मर्जर्स में कराने नहीं, मर्जर्स में मैंने कटवा भी दिया था। आप जगाती डिजिटल एजुकेशन ऐप में चले जाना, F R S F M revision folder में, वहाँ पर मैं डाल दूंगा, ठीक है, वहाँ चले जाना, पोर्टफोलियो के अंदर मिल जाएगा। मतलब अलग से डालना पड़ेगा, डाला नहीं मैंने, डाल दूंगा मैं। पेन जब तक चार्ज हो जाता है तब तक आप भी ब्रेक ले लीजिए, मतलब अभी बैठे बैठे ब्रेक ले लीजिए, फटाफट करवा दो। ये क्वेश्चन तो एकदम सिंपल है, क्वेश्चन नंबर थर्टीन किसी ने पूछा था। ये सलोनी जी, पोर्टफोलियो का मैं टॉपिक मर्जर में कैसे घुसा सकता हूँ? वो गलत हो जाएगा, नहीं कराऊंगा मैं। इतना कुछ करा दे रहा हूँ उसके बाद भी मतलब मन नहीं भरता ना आप लोगों का। हाँ दोनों जी, मन नहीं भरता आप लोगों का, है ना। एक बच्चा मुझे Telegram में मैसेज करते हैं, sir please please Ind AS twenty three का क्वेश्चन का रिवीजन रेडी है, मतलब कोई इंड एस ट्वेंटी थ्री का कंसेप्ट रिवीजन फटाफट कराया हुआ, बोलता नहीं नहीं सिर्फ क्वेश्चन का। मैं बोला यार है फिर भी अब मेहनत कराओगे भी, मतलब क्या सेंस बनते हैं। आप पढ़ाते हो तो मन कैसे भरे। चलो अच्छी बात है ये। Thank you so much Vanshika ji कह रहे सर आप बहुत बहुत अच्छे, thank you so much Vanshika sir. अगर क्वेश्चन हो जाए अच्छे से तो सर एग्जाम में हो जाएगा ना। हाँ जी दीपक जी, तभी तो क्वेश्चन में फोकस कर रहा हूँ, तो मैं क्यों करता, क्योंकि F R and S F M, F R and A F M जो ये ऐसा सब्जेक्ट है, इसमें सिर्फ अगर मैं कंसेप्ट आपको गो थ्रू कर रहा हूँ, टोटल वेस्टेज ऑफ टाइम है।
कोई मतलब नहीं है। इसलिए मैं क्वेश्चन कराता हूँ यहाँ पर, क्योंकि मुझे पता है आपको कंसेप्ट कितना ही बता दूँ कोई फ़ायदा है नहीं, जब तक आप उस कंसेप्ट को अप्लाई नहीं करोगे क्वेश्चन में तब तक कोई फ़ायदा है नहीं। इसी वजह से मैं क्वेश्चंस कराता हूँ, आप देखिए, है ना। तो मैं क्वेश्चंस, मुझे पता है क्वेश्चन करेंगे तो ही होगा। ये कोई ऑडिट या लॉ का पेपर नहीं कि सिर्फ कंसेप्ट गो थ्रू करोगे तो होगा, कंसेप्ट करोगे तो होगा ही नहीं, गारंटीड है। कंसेप्ट सिर्फ कर लोगे कभी नहीं होगा, क्वेश्चन सिर्फ कर लोगे तब भी पॉसिबल है। हाँ, कंसेप्ट प्लस क्वेश्चन करो, पर क्वेश्चन तो मैंडेटरी है, एफ आर ओ या एस एफ एम दोनों में क्वेश्चन तो आपको करना ही पड़ेगा। और इसीलिए आप देखिएगा मैंने हमेशा से मैंने आ, ये बनाया कि मैं क्वेश्चन कराऊँ। इवन मुझे याद है जब मैंने नया नया यूट्यूब चैनल शुरू किया था ना, तब मैंने देखा बहुत सारे वीडियोस आते थे, मैंने देखा कोई भी क्वेश्चन की वीडियो नहीं कराता, तो मैं भी सोचता था क्वेश्चन की वीडियो नहीं करा कराना नहीं चाहिए क्या। फिर मैंने सुना भी था कि क्वेश्चन की वीडियो, मतलब बोलते भी थे कोई कोई कि क्वेश्चन की वीडियो डाल दोगे तो फिर कोई क्लास क्यों ले, क्वेश्चन ही डाल देंगे। मैंने भी सच बताऊँ, झूठ नहीं बोलूँगा, होनेस्टी के साथ मैंने भी सोचा हाँ बात तो सही, अगर क्वेश्चन की वीडियो डाल दूंगा तब तो फिर क्लास कोई लेगा नहीं, मेरा घर ही नहीं चलेगा, फिर मैं क्या करूँगा। फिर मैंने जब एक दो वीडियो डाले तो बच्चे लोगों ने इतना प्यार दिया, ऐसा हुआ, मैंने बोला छोड़ो भाड़ में जाए, ज़्यादा दिक्कत होगी बाद में रिमूव कर दूंगा मैं, ज़्यादा दिक्कत हुई तो फिलहाल तो डाल देता हूँ, फिलहाल तो जो एग्ज़ाम है उसमें डाल देता हूँ। पर भगवान की दया से कभी कोई दिक्कत हुई भी नहीं और आप लोगों से बहुत कुछ मिला है हमेशा से। तो अब मैं उसको, मैंने कभी आज तक रिमूव भी नहीं किया, एक वीडियो भी मैंने रिमूव नहीं किया जो मैंने यूट्यूब में डाला है। हाँ, कोई बेकार वीडियो, पुराना वीडियो हो गया तो अलग बात है, अदरवाइज मेरा आज तक मेरा प्रिंसिपल रहा है, मैंने कोई भी वीडियो डाले हैं मैंने उसको रिमूव नहीं, चाहे वो क्वेश्चन की रिवीजन वीडियो हो, डिटेल्ड वीडियो हो, जैसा भी वीडियो। और तब सीरियसली दिखता ही नहीं था, क्वेश्चन वीडियो तो दिखता ही नहीं था। अब खैर अच्छी बात है, बहुत सारे टीचर्स अब आने लग गए, वो भी क्वेश्चन रिवीजन वीडियो प्रोवाइड करते हैं, अच्छी बात है, मतलब बहुत अच्छी बात है, आप लोगों को ज़्यादा सपोर्ट मिलेगा, उससे बढ़िया चीज़। यस, न्यू क्वेश्चन क्यों नहीं होंगे, दिमाग लगाओगे तो न्यू क्वेश्चन भी आराम से हैंडल होंगे, ज़रूर होंगे हैंडल, उसमें कोई दिक्कत की बात ही नहीं है। कॉर्पोरेट वैल्यूएशन की वीडियो तो है, फिर भी मैं कोशिश करूंगा, मैंने बताया था अगर टाइम मिलेगा तो मैं सिक्योरिटी वैल्यूएशन, कॉर्पोरेट वैल्यूएशन भी करा दूंगा। बाकी बाकी तो मत बोलना, पोर्टफोलियो इतना अच्छा लेक्चर है, दो लेक्चर है, एक तो सात घंटे का है पूरा डिटेल्ड है, और एक दो घंटे में भी क्वेश्चन रिवीजन कराया था। पोर्टफोलियो के लिए तो बोलिए मत, म्यूचुअल फंड भी एकदम परफेक्ट है, मत बोलिए। फॉरेक्स के लिए भी मत बोलिए, इतना अच्छा वीडियो पाँच से छः घंटे में पूरा लाइव लेके करवाया था last time, last to last time, है ना, परफेक्ट है। डेरिवेटिव्स एंड आईआरआरएम भी लास्ट टाइम करवाया था, पाँच घंटे में पूरा करवाया, इतने अच्छे से करवाया, कितने सारे व्यूज़। तो वो सब क्यों वापस से मेहनत करवाना है। कितने बच्चे बोलते हैं सर नया वीडियो दे दो, अरे वो भी नया ही है, आपकी सोच बस थोड़ी वो हो गई कि वो पुराना है, नहीं है, सब वही चीज़ें हैं। वापस से बनाने का क्या सेंस बनता है, वापस से एफर्ट देने का क्या सेंस बनता है, कोई सेंस नहीं बनता है। वो चीज़ जब ऑलरेडी है तो उसको वापस से रिपीट करने का कोई भी सेंस नहीं बनता।
आपका आवाज़ बीच में फेड आउट हो रहा है, सच सच में हो रहा है कि मेरी आवाज़ में कोई प्रॉब्लम आ रही है क्या? माइक में कोई दिक्कत आ रही है क्या? Sir you are the best teacher of S F M and F R, thanks sir ji, thank you so much Deepak ji. बाकी up to mark almost every derivatives वाला यूट्यूब का वीडियो इनफ है क्या सर? मोर देन इनफ है डेरिवेटिव्स वाला, अच्छा खासा कवरेज किया I R M और डेरिवेटिव्स दोनों में अच्छा खासा कवरेज है। सिक्योरिटी वैल्यूएशन पहले वाला वीडियो भी परफेक्ट है, आप देख सकते हो आराम से, पर फिर भी मैं नया वीडियो की कोशिश करूँगा। बाकी के लिए तो नहीं बोलूँगा, बाकी सब है वहाँ पर, बाकी कोई प्रोवाइड नहीं होगा, बस सिक्योरिटी वैल्यूएशन कॉर्पोरेट वैल्यूएशन में भी प्रोवाइड हो सकता है, बाकी तो सारे के सारे नए ही हैं वो प्रोवाइड करने। सर अभी भी आवाज़ में हो प्रॉब्लम, क्या प्रॉब्लम हो रही है? देखता हूँ, रुको एक सेकंड रुकिए, मैं चेक करता हूँ। हाँ एक बार रुको, मैं वॉइस चेक कर लेता हूँ। अभी मुझे बताना अभी परफेक्ट है क्या? अभी एक बार बता देना परफेक्ट है क्या, तो मैं स्टार्ट करता हूँ फिर। चलिए question number thirteen, Long Limited is planning to acquire Tall Limited. अभी परफेक्ट है तो बता देना फटाफट मुझे, परफेक्ट है ना अभी? ओके है, कोई दिक्कत नहीं है? चलो, Long Limited planning to acquire Tall Limited with the following data. As per an estimate, Tall Limited is expected to have a steady growth of earnings and dividend to the tune of 6%. However, under the new management growth होगा 8% का। फिलहाल ग्रोथ 6% का है, नया मैनेजमेंट में ग्रोथ होगा 8% का बिना किसी एडिशनल इन्वेस्टमेंट में। You are required to calculate net cost of acquisition by Long Limited if rupees 60 is paid for each share. यानी एक शेयर के लिए हम 60 रुपीज देंगे, उनका टोटल 18 लाख शेयर्स है, तो 18 लाख इंटू 60 हम कितना देंगे? तो देखो मेरी बात सिंपल सी बात है, 50 रुपीज़ करंट प्राइस है और हम अगर उनको 60 रुपीज़ देंगे तो उनको एक्स्ट्रा कितना दे रहे हैं? एक्स्ट्रा उनको कितना दे रहे हैं? 10 रुपीज़ दे रहे हैं ना। याद है एलरोन लिमिटेड वाला क्वेश्चन मैंने आपको कराया था रिवाइज, वहां पर मैंने बोला था जून जितना उनकी मार्केट वैल्यू है उसके ऊपर हम जो भी देंगे वो ट्रू कॉस्ट ऑफ मर्जर है। वैसे नेट कॉस्ट और ट्रू कॉस्ट एक ही बात हो गई। यहाँ पर हम एक्स्ट्रा कितना दे रहे हैं, दस रुपये दे रहे हैं, तो ये दस रुपये हमारा ट्रू कॉस्ट है, ये दस रुपये हमारा नेट कॉस्ट है। तो टेन रुपीज इंटू एटीन लाख कितना आएगा, वन एट्टी लाख हमारा नेट कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन। इन एटीन लाख में सिक्सटी रुपीज़ करके हम दे रहे हैं, जबकि उनकी मार्केट वैल्यू एक की फिफ्टी रुपीज़ है, तो एक्स्ट्रा जो हम दे रहे हैं वही नेट कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन है। ये ट्रू कॉस्ट ऑफ मर्जर बोल दो या नेट कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन बोल दो। पॉइंट नंबर टू में बोला if the agreed exchange ratio is one share of Long Limited for every three shares of Tall Limited, यानी टॉल लिमिटेड के थ्री शेयर्स के बदले हम उनको वन शेयर देंगे, तो उनके थ्री शेयर्स के बदले वन, यानी उनको सिक्स लाख शेयर्स देंगे हम। Eighteen lakh divide by three, six lakh shares देंगे, और हम अपना शेयर देंगे ना, हमारा एक शेयर का दाम वन एट्टी है, तो सिक्स लाख शेयर्स हम उनको देंगे अपना, और हमारा एक शेयर का दाम वन एट्टी है, तो यहाँ पर भी कंसिडरेशन वही आ रहा है, हम थाउजेंड एट्टी लाख उनको देंगे, जबकि उनका मार्केट वैल्यू एटीन लाख इंटू फिफ्टी नाइन्टी लाख, और यहाँ पर भी नेट कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन वही आएगा। दोनों जगह हम सेम दे रहे हैं, बस एक जगह कैश दे रहे हैं और एक जगह हम शेयर्स दे रहे हैं। यहाँ पर सिक्सटी रुपीज़ कैश दे रहे हैं और यहाँ पर वन थर्ड शेयर्स दे रहे हैं, तो वन एट्टी का वन थर्ड सिक्सटी रुपीज़ ही होते हैं, तो दोनों जगह सेम ही आंसर आएगा आपका। फिर हमें क्या पूछा गया, गेन फ्रॉम एक्विजिशन यहाँ पर पूछा गया। तो आप देखो गेन फ्रॉम एक्विजिशन हम कैसे निकाल सकते हैं। सबसे पहले आपको ये पता करना है दोनों का मिला के, यानी टोटल अर्निंग निकाल लो। टोटल अर्निंग को पी रेशियो से आपको निकालना पड़ेगा यहाँ पर। तो यहाँ पर आप पहले बताओ ईपीएस कितना होगा, ईपीएस दिया हुआ है ट्वेल्व और फाइव, मार्केट प्राइस भी दिया हुआ है, इससे पी रेशियो आ जाएगा। तो पी रेशियो आपका लॉन्ग लिमिटेड का फिफ्टीन आएगा, वन एट्टी डिवाइड बाई ट्वेल्व। इसका पी रेशियो से मैं मतलब नहीं, इसका पी रेशियो से मतलब है एक्वायरर का। तो लॉन्ग लिमिटेड की टोटल कमाई कितनी होगी, थर्टी लाख इंटू ट्वेल्व कितना होता है, फोर ट्वेंटी लाख होगा क्या, सॉरी थ्री सिक्सटी लाख होगा, थ्री सिक्सटी लाख होगा, और उधर कमाई है नाइन्टी लाख की, तो दोनों का मिला के कमाई है फोर फिफ्टी लाख और पी रेशियो फिफ्टीन है, तो इससे मार्केट कैप आ जाएगा। ये देखो फोर फिफ्टी लाख दोनों की मिला के कमाई है, पी रेशियो फिफ्टीन है, तो इससे मार्केट कैपिटलाइजेशन आ जाएगा सिक्सटी सेवन लाख फिफ्टी, इतना मार्केट कैपिटलाइजेशन आ जाएगा। तो हमें पूछा गया कि गेन बताओ एक्विजिशन से कितना गेन हुआ, हमें ये बताओ। तो हम बोलेंगे कि पहले कितना मार्केट कैपिटलाइजेशन था, पहले दोनों का मिला के कितना मार्केट कैप था, एटीन थ्री जो फिफ्टी फोर हंड्रेड इधर था market cap, number of shares into current market price, और इधर आपका था नाइन हंड्रेड लाख। तो पहले दोनों का मिला के मार्केट कैप था सिक्सटी थ्री हंड्रेड लाख का, ठीक है, और अब मार्केट कैप हो रहा है सिक्सटी सेवन फिफ्टी लाख का, तो आपका डिफरेंस कितना आ रहा है, फोर फिफ्टी लाख का गेन फ्रॉम एक्विजिशन है। ये नहीं पूछा गया कि गेन और लॉस टू शेयर होल्डर बताओ बोथ, ये नहीं पूछा गया, बोला एक्विजिशन से कितना गेन हुआ है, एक्विजिशन से जो हमारा सिनर्जी गेन हुआ है मार्केट वैल्यू का, वो बस हमें बताना पड़ा, और कुछ भी नहीं है यहाँ पर, बस वही हम बता रहे हैं। तो यहाँ पर तो ये ऐसे भी निकल जाता, इधर का पी रेशियो कितना आ रहा है, इधर पी रेशियो टेन है, देखो इधर आपका फिफ्टी बाई प्राइस बाय अर्निंग, यस, इधर टेन है पी रेशियो आपका, तो उधर फिफ्टीन है, इधर पी रेशियो टेन है, तो फाइव का एक्स्ट्रा पी रेशियो उनके प्रॉफिट में लग जाएगा। उनका प्रॉफिट कितना है, नाइन्टी लाख, नाइन्टी लाख का फाइव, नाइन्टी फाइव या फोर फिफ्टी, फोर फिफ्टी वही आ रहा है आपका। यानी जो नाइन्टी लाख की कमाई है इन लोगों की, टारगेट कंपनी की नाइन्टी लाख की जो कमाई है, उनमें पहले टेन का पी रेशियो लग रहा था, अब फिफ्टीन का पी रेशियो लगेगा आगे जाके, तो फाइव एक्स्ट्रा जो लग रहा है नाइन्टी फाइव या फोर फिफ्टी, ये डायरेक्टली भी आ जाएगा, मेरे नज़र में तो डायरेक्टली भी आ जाएगा। बट आप ऐसे कर लेना, टोटल अर्निंग पी रेशियो से मार्केट कैप और एग्जिस्टिंग मार्केट कैप से माइनस करके गेन फ्रॉम एक्विजिशन बता देना, बस बात खत्म। तो ये क्वेश्चन तो एकदम सिंपल था, मैंने करा दिया। अब क्वेश्चन नंबर इलेवन करने की इच्छा है तो बताओ, कराऊंगा, लेकिन यहाँ पर एक छोटी सी प्रॉब्लम है, एक दो जगह पे प्रॉब्लम है, वो एक दो जगह पे प्रॉब्लम है, उसके साथ ही चलो कोई बात नहीं, मैं आपको फटाफट ये क्वेश्चन भी करा देता हूँ। देखिए question number eleven, A B industries का इक्विटी कैपिटल ट्वेल्व लाख का है और डेट एट लाख का है, यानी डेट बाय इक्विटी कितना हुआ, एट बाय ट्वेल्व यानी टू बाय थ्री हुआ। Debt by equity two by three हुआ हमारा, डेट बाय इक्विटी जो है वो टू बाय थ्री हुआ। सर सेकंड का सॉल्यूशन अलग है, मतलब क्या अलग है? अरे बुक में दो सॉल्यूशन दिया हुआ, वो भी दिया हुआ है, ये मतलब डिस्टर्ब करते हो, देखते नहीं हो क्या ध्यान से, दोनों दिया हुआ है आंसर, मैंने देखा हुआ है। ये देखो ऑल्टरनेटिवली दिया हुआ है ना, ऑल्टरनेटिवली में देखो ना, बिना देखे बोलते हो और डिस्टर्ब करते हो, अच्छी बात है, बताओ शर्म नहीं आती है ऐसे डिस्टर्ब करते हो। कौन था ये? जयेश जी, है ना, गलत बात जयेश जी। चलो तो आप देखिए डेट इक्विटी रेशियो two by three है और एनुअल सेल्स दिया हुआ है कितने का, थर्टी लाख रुपीस का एनुअल सेल्स दिया हुआ है। अब यहाँ पर इन्होंने प्रपोजल दो अलग अलग प्रपोजल रखा है, proposal number one, proposal number two. Proposal number one में बोला target asset to sales ratio point six five है, तो आप देखो asset by sales point six five है और सेल्स हमें पता है तो एसेट मिल जाएगा हमारा, टारगेट एसेट कितना होना चाहिए, मतलब बोले टारगेट एसेट ये कितना पहुंचाएंगे। देखो सेल्स थर्टी का है और target asset to sales ratio point six five होना चाहिए, यानी टारगेट एसेट बाय सेल्स अगर पॉइंट सिक्स फाइव होना चाहिए, टारगेट एसेट्स कितना होना चाहिए, point six five into thirty lakh यानी नाइनटीन लाख फिफ्टी थाउजेंड का टारगेट एसेट होना चाहिए। अब इन्होंने बोला डेट इक्विटी रेशियो जो है ना वो two is to three maintain होना चाहिए, तो अगर आपका एसेट ही इतने का होगा तो इसका two two by five, two is to three मतलब two fifth debt three fifth equity, यानी forty percent debt sixty percent equity, two is to three का मतलब ही यही होता है। तो अब इससे मैंने क्या निकाल दिया, डेट फंड कितना होगा और इक्विटी फंड कितना होगा, ये मैंने निकाला। हालांकि मेरे हिसाब से सॉल्यूशन थोड़ा कुछ अलग होता, इन्होंने कुछ अलग कर रखा हुआ है।
पर चलो मैं मजबूर हूँ, मैं इनके हिसाब से करा रहा हूँ, बट अदरवाइज मेरे हिसाब से सॉल्यूशन कुछ अलग होता। देखिए अब यहाँ पर इन्होंने और क्या दिया हुआ है, इन्होंने नेट प्रॉफिट मार्जिन दिया हुआ है फोर परसेंट का, तो सेल्स का फोर परसेंट प्रॉफिट होता है, तो थर्टी लाख का फोर परसेंट कितना होगा, one lakh twenty thousand profit होता है। तो मेरी नज़र में पता है रिटर्न ऑन इक्विटी क्या होता है, ग्रोथ पूछा है, तो हम क्या करते हैं ग्रोथ के लिए हम क्या करते हैं, हम निकालते हैं रिटर्न कितना है, रिटर्न ऑन इक्विटी में रिटेंशन रेशियो निकाल देते हैं, बात खत्म। रिटर्न ऑन इक्विटी में रिटेंशन रेशियो लगा दो, ग्रोथ आ जाएगा आपका। तो मैं रिटर्न ऑन इक्विटी कैसे निकालूं, मैं बोलूंगा कि देखिए प्रॉफिट आपका थर्टी का फोर परसेंट नेट प्रॉफिट मार्जिन है। अब बताओ नेट प्रॉफिट मार्जिन में इंटरेस्ट माइनस नहीं होता, यस हुआ हुआ रहता है, इसमें तो इंटरेस्ट का खर्चा माइनस ही है, तो ये नेट प्रॉफिट में मानूंगा इक्विटी शेयर होल्डर का ही है। तो इक्विटी वालों ने थर्टी लाख पे फोर परसेंट प्रॉफिट कमाया, यानी one lakh twenty thousand profit कमाया, और इक्विटी वालों का फंड कितना होगा इलेवन लाख सेवेंटी थाउजेंड। तो मेरी नज़र में तो रिटर्न ऑन इक्विटी होगा one lakh twenty thousand into hundred divided by eleven lakh seventy thousand. मैंने ऐसे निकाला था, मैंने कहा था ten point two six percent return on equity होगा और रिटेंशन रेशियो सेवेंटी फाइव परसेंट है, तो इसका पॉइंट सेवन फाइव मेरा, इसका point seven five, seven point six nine percent मेरे नज़र में ग्रोथ रेट है, ये मेरी नज़र में। पर इन्होंने सॉल्यूशन की धज्जियां उड़ा दी। इन्होंने क्या किया पता है, इन्होंने नेट प्रॉफिट को मान लिया profit for both, for both debt and equity दोनों का प्रॉफिट मान लिया। और इन्होंने क्या किया, वन लाख ट्वेंटी थाउजेंड को डिवाइडेड बाई नाइनटीन लाख फिफ्टी थाउजेंड किया इंटू हंड्रेड, और फिर उसमें सिक्सटी परसेंट लगा दिया इक्विटी रेशियो, जो कि मुझे कम समझ में आया, मेरे हिसाब से मुझे सही नहीं लगा, है ना। अब अलग अलग वैल्यूएशन मॉडल होगा किसी का तो मुझे पता नहीं, पर जहां तक जितना मुझे नॉलेज है, क्योंकि आप ऐसे कैसे मान सकते हो कि जो प्रॉफिट वन लाख ट्वेंटी थाउजेंड है इसमें इक्विवेलेंट फोर्टी परसेंट डेट वालों का प्रॉफिट होगा, सिक्सटी परसेंट इक्विटी वालों का प्रॉफिट होगा, आप ऐसे कैसे बोल सकते हो? क्योंकि थोड़े ना जितना रेशियो ऑफ डेट इक्विटी होता है थोड़े ना उतना ही रेशियो ऑफ प्रॉफिट होता है। और दूसरी बात तो ये नेट प्रॉफिट है, ये थोड़े ना पीबीआईटी है, ये ईबीआईटी नहीं है। तो आपको एग्जाम के लिए रट्टा लगाना पड़ेगा। एग्जाम के लिए रट्टा कैसे लगाओगे? पहली बात तो आप ये लिखो ही मत तो चलेगा, ये लिखना ही नहीं है आपको। आप क्या करो, सीधा ना टारगेट एसेट निकाला। ये टारगेट एसेट मतलब क्या होता है, इसमें डेट और इक्विटी दोनों होता है, ये कैपिटल होता है मतलब। तो आप बोलोगे प्रॉफिट इतना one lakh twenty thousand divide by पूरा कैपिटल ले लोगे इंटू हंड्रेड और इस पर सिक्सटी परसेंट इक्विटी का लगा दिया इन्होंने और रिटर्न ऑन इक्विटी निकाला, जो कि मुझे समझ में कम आया। और फिर उस रिटर्न ऑन इक्विटी में इन्होंने रिटेंशन रेशियो लगा के ग्रोथ निकाल लिया। तो ये एक मेरे हिसाब से, ठीक है, मेरे हिसाब से ही थोड़ा सा लॉजिकली जस्टिफाइबल नहीं है। अब देखो प्रपोजल नंबर टू की अगर हम बात करें तो प्रपोजल नंबर टू में भी एक प्रॉब्लम है। यहाँ पर इन्होंने इस एनुअल सेल्स को कंसिडर नहीं किया। हालांकि ऊपर अगर एनुअल सेल्स दिया हुआ रहेगा तो हम एज्यूम करेंगे वो प्रपोजल नंबर वन के लिए भी है, प्रपोजल नंबर टू के लिए, दोनों के लिए अगर हम माने तो। पर यहाँ पर इन्होंने बोला सेल्स ये सिर्फ प्रपोजल वन के लिए कंसिडर किया गया, प्रपोजल टू के लिए कंसिडर नहीं किया। इन्होंने क्या किया प्रपोजल टू में पहले एसेट की वैल्यू निकाली। कैसे निकाली? बोला इक्विटी तो पहले से ट्वेल्व लाख है, ये डेट एट लाख है, ये दो वैल्यू लिया है पर ये वाला नहीं लिया प्रपोजल नंबर टू के लिए।
और प्रपोजल नंबर वन के लिए ये वाला लिया और ये दोनों नहीं लिया है। सोचो आप कितना मज़ेदार बात है इन लोगों की, है ना, मतलब धन्य हो, एकदम धन्य हो। तो यहाँ पर आप देखो इक्विटी ट्वेल्व लाख का है और नया इक्विटी रेज किया गया वन का, इक्विटी कितने का होगा, थर्टीन लाख का इक्विटी होगा। Debt equity ratio four is to one का मतलब क्या, डेट एट्टी परसेंट होगा, इक्विटी ट्वेंटी परसेंट होगा, फोर बाई फाइव और वन बाई फाइव, तो ट्वेंटी परसेंट इक्विटी होगा और उसके लिए इक्विटी है ट्वेल्व लाख और आपने एक और वन लाख रेज किया मेंटेन करने के लिए, तो मतलब ट्वेंटी परसेंट के लिए थर्टीन लाख इक्विटी रखा है, तो एट्टी परसेंट के लिए कितना होगा, फिफ्टी टू लाख होगा, है ना। तो फिफ्टी टू लाख आपका एट्टी परसेंट के लिए होगा हमारा। तो आप देखिए इक्विटी के लिए थर्टीन है, डेट के लिए फिफ्टी टू है, तो टोटल आपका डेट इक्विटी मिला के सिक्सटी फाइव हो जाएगा। ये एसेट है क्योंकि टोटल एसेट क्या होता है, इक्विटी प्लस डेट, तो ये एसेट मान लिया, यानी इस बार एसेट निकाला, फिर एसेट में हमने क्या किया पता है, ये रेशियो लगा के सेल्स निकाला। Target asset by sales point six two है, asset by sales point six two, इससे हमने सेल्स निकाला और सेल्स में फिर नेट प्रॉफिट लगा के ये प्रॉफिट निकाल लिया। तो ये प्रॉफिट है हमारा और टोटल एसेट सिक्सटी फाइव है, तो फाइव पॉइंट टू फोर हमारा प्रॉफिट हो गया। अब इसमें हम क्या करेंगे, डिविडेंड कुछ है तो माइनस कर देंगे, रिटर्न अमाउंट जो है, चलो वो भी बाद में माइनस करेंगे, नहीं करते हम। रिटर्न ऑन इक्विटी पहले सीधा निकाले तो हम कैसे निकालेंगे, हम बोलेंगे फाइव पॉइंट टू फोर हमारा टोटल प्रॉफिट है, divide by total capital into hundred कर देंगे और इंटू इक्विटी का रेशियो लगा देंगे। जैसे यहाँ पर भी इक्विटी का रेशियो लगाया था ना सिक्सटी परसेंट, यहाँ पर ट्वेंटी परसेंट इक्विटी का रेशियो निकाल के रिटर्न ऑन इक्विटी निकाला और फिर उससे ग्रोथ निकालेंगे। तो ग्रोथ निकालने के लिए रिटर्न रेशियो पता करना है, तो वो भी यहाँ पर इन्होंने दिया। इन्होंने बोला डिविडेंड यहाँ पर वैल्यू में दिया है, पॉइंट थ्री जीरो हमने डिविडेंड पे किया है, तो फाइव पॉइंट टू फोर में अगर हम पॉइंट थ्री जीरो पेमेंट करें तो रिटेन कितना कर रहे हैं, फाइव पॉइंट टू फोर में अगर हम सिर्फ पॉइंट थ्री जीरो पेमेंट कर रहे हैं तो फोर पॉइंट नाइन फोर रिटेन हो रहा है out of five point two four into hundred, यानी ninety four point two seven percent retention ratio है। तो हम वही लगाएंगे ninety four point two seven retention ratio. आपका ये जो है रिटर्न ऑन इक्विटी में हमने रिटेंशन रेशियो लगा के निकाल लिया। आपको कुछ कुछ जगह में रट्टा लगाना पड़ेगा, तो रिटर्न ऑन इक्विटी ध्यान रखना है, यहाँ पर भी रिटर्न ऑन इक्विटी में रट्टा लगाना है। और एक चीज़ आपको रट्टा ये लगाना है कि यहाँ पर एसेट की मदद से सेल्स निकालोगे, यहाँ पर सेल्स की मदद, सॉरी यहाँ पर सेल्स की मदद से एसेट निकाला, यहाँ पर एसेट की मदद से सेल्स निकाला। तो ये क्वेश्चन थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड है, जो सोचिए पास्ट पेपर एग्जाम में आया हुआ है और क्या पता रिपीट कर दे, तो आप एक बार इसको प्रैक्टिस कर लीजिए। बताओ सब कुछ ठीक है? माई सेल्फ सेल्स कह रहे हैं कि सिक्सटी परसेंट कैसे आया। देखो यहाँ पर two by three debt equity ratio है ना, two by three debt equity ratio का मतलब ही क्या है, फोर्टी परसेंट डेट सिक्सटी परसेंट इक्विटी। और हमें ना जो रिटर्न ऑन इक्विटी निकालते हैं वो इक्विटी का निकालते हैं। तो इन्होंने बोला वो जो रिटर्न इन्होंने सोचा कि रिटर्न पूरा का पूरा कैपिटल का निकाला इनके हिसाब से, और उसमें सिक्सटी परसेंट मल्टीप्लाई करके बोल रहे कि इक्विटी का है। इस हिसाब से इन्होंने क्या बोला कि प्रॉफिट भी टोटल है और आपका जो प्रॉफिट भी टोटल माना इन्होंने विदाउट इंटरेस्ट पेमेंट, और इन्होंने कैपिटल भी टोटल लिया तो टोटल निकाल लिया और फिर उसमें सिक्सटी परसेंट इक्विटी का लगा के बोल रहे ये रिटर्न ऑन इक्विटी, जो कि मेरे नेचर में सही नहीं। तो यहाँ पर सिक्सटी परसेंट इक्विटी, यहाँ पर ट्वेंटी परसेंट इक्विटी, इसलिए एक बार सिक्सटी परसेंट से मल्टीप्लाई किया, एक बार ट्वेंटी परसेंट से मल्टीप्लाई किया। तो अब I think clear है, बोलो बोलो परफेक्टली हो चुका। तो अगर समझ में आया तो प्लीज़ लाइक तो बनता है यार, लाइक करना जरूर से, हाँ जिसको भी समझ में आया लाइक करना। तो सिक्सटी सिक्स क्या बक रहे हो यार, my self कुछ भी बोल रहे हो, कहाँ से आएगा sixty six point six six percent, बेकार की बातें कर रहे हो। टू बाई थ्री मतलब इतने गधे हो क्या आप? टू बाई थ्री का मतलब क्या होता है, आप टू बाई थ्री कर रहे हो? अरे two by three debt equity ratio है, मतलब डेट रेशियो टू बाई फाइव होगा, इक्विटी रेशियो थ्री बाई फाइव होगा, इक्विटी रेशियो टू बाई थ्री नहीं होगा। क्या करते हो आप यार? My self आपकी हालत बहुत बुरी है फिर तो, आप तो अभी इलेवन ट्वेल्व के डाउट में हो अभी। Debt equity ratio two by three में आप बता रहे हो कि इक्विटी टू बाई थ्री होगा क्या? हद करते हो, आपने कैलकुलेटर में सीधा टू बाई थ्री किया होगा, वो कैसे होगा यार? डेट इज टू इक्विटी है two is to three. Basics बहुत हिला हुआ है आपका, ये तो बहुत ज़्यादा ही हिला हुआ है। Two by five debt ratio है, three by five equity ratio है, उस हिसाब से इक्विटी सिक्सटी परसेंट होगा। थोड़ा सा बेसिक्स ठीक कीजिए। My self सल्ज नाम अच्छा रखा है, चलो कोई ना, अच्छे से पढ़ाई करो my self, और है ना थोड़ा सा बेसिक ठीक करो। मैं आपको डीमोटिवेट नहीं कर रहा, पर ये सब चीज़ें ज़रूरी है। अभी ये सब चीज़ें आप ठीक नहीं करोगे तो एग्जाम में बहुत मिस्टेक्स करके आओगे। अभी भी कुछ नहीं बिगड़ा, समय है, थोड़ा सा मेहनत करो, थोड़ा रिवीजन वीडियोस वगैरह मेरा देखो और मेहनत करके अच्छा कर सकते हो। अभी भी आप कुछ दिन अच्छे से मेहनत करो, हो जाएगा, ठीक है। डीमोटिवेट मत होना। मैं अगर आपको कुछ बोल रहा हूँ इसका मतलब ये नहीं मैं डीमोटिवेट करना चाहता हूँ, बस मेहनत करो, हो जाएगा आराम, ठीक है। करो कुछ दिन अच्छे से मेहनत करो, जहाँ जहाँ मिस्टेक्स हो सकते हैं वहाँ पर आप देखो। सर सिक्योरिटी वैल्यूएशन रिवीजन का पहले से बता देना, so that we can schedule accordingly. बताऊंगा, थोड़ा सा रुक जाओ, बताऊंगा। यस अनूप जी, यूट्यूब पे रहेगा, आज तक कभी हटाया है क्या यूट्यूब से? चलो तो I think मैंने सब करवा दिया आप लोगों को, अब इससे ज़्यादा और क्या लोगे बच्चे की जान। ये भी लास्ट टाइम एक क्वेश्चन आया था, ये मैंने क्लास में करवाया था, अभी तो नहीं कराऊंगा। अभी आप सोल्यूशन देख लोगे तो भी समझ में आ जाएगा। अभी इसमें भी पता है जो लास्ट टाइम क्वेश्चन पूछा गया था, इसमें icai का सोल्यूशन और क्वेश्चन मैच ही नहीं कर रहे। ये जो प्रीमियम वर्ड लिखा था, सोचो एग्जाम में आया हुआ क्वेश्चन है, ये प्रीमियम शब्द की वजह से सॉल्यूशन गलत हो गया बच्चों, और प्रीमियम शब्द है ही नहीं, ये अमाउंट ऑफ लोन होना था इस जगह में, amount of loan is to be paid, यहाँ पर प्रीमियम लिख दिया।
मतलब amount of buyback, sorry amount of loan नहीं, अमाउंट ऑफ बाईबैक होता है यहाँ पर। सोचो icai इतनी बड़ी गलती कैसे कर सकते हैं। अमाउंट ऑफ बाईबैक लिखना तो उस हिसाब से आंसर प्रेजेंट हुआ है, पर इन्होंने प्रीमियम वर्ड लेके सॉल्यूशन को ही बदल डाला और सजेस्टेड में सॉल्यूशन, मतलब क्वेश्चन के हिसाब से जो सॉल्यूशन होना चाहिए वो सजेस्टेड में नहीं। तो जी ऐसी हालत होती है। और फिर आप बोलोगे, कोई बोलेंगे पेपर इजी, तो हम कैसे बोलेंगे? एग्जाम में छोटा छोटा कन्फ्यूज़न जो रहता है ना, एक छोटी छोटी कन्फ्यूज़न, वो पूरा पेपर को खा जाता है। वो पता है सिर्फ उस क्वेश्चन को नहीं खाता, उस कन्फ्यूज़न के चक्कर में हम कितना समय वेस्ट करते हैं उस क्वेश्चन में, और वो क्वेश्चन तो हमारे हाथ से जाता है because of icai की मिस्टेक की वजह से, और उसके अलावा हमारा कीमती समय भी चला जाता है, जिसकी वजह से हमें दूसरे क्वेश्चन में भी हमें भुगतना पड़ता है। ये icai की प्रॉब्लम है और इसी चीज़ के खिलाफ मैं बोलता हूँ, मैं कभी भी किसी दूसरे के खिलाफ कभी नहीं बोलता मैं, है ना। मैं अपना पढ़ाता हूँ और मैं बस icai के खिलाफ बोलता हूँ जहाँ पर वो गलत होता है। ये सब जगह में सोचो कितनी बड़ी बड़ी गलती वो कर जाते हैं। ये एक वर्ड की वजह से सॉल्यूशन बदल रहा है, है ना, पर वो icai कभी ये सब चीज़ों को एक्सेप्ट नहीं। क्या करें, हम मजबूर हैं, वो ढीठ हैं, हम कुछ कर सकते नहीं। दीपक जी कह रहे सर वो डांट वाली वीडियो तो हटा दी थी ना आपने। हाँ हाँ हाँ, क्या करूँ, मतलब अब कुछ बच्चे बोलते हैं कि सर आपने डीमोटिवेट कर दिया, दुख लग गया मुझे भी। लगा यार मैं तो कोशिश कर रहा था कि आप लोग को छोड़ो, मैं बोला छोड़ा हट, मैं जल्दी से दिल पे ले लेता हूँ, बहुत जल्दी नहीं लेना चाहिए, पर लग जाता मुझे। मुझे लगा छोड़ो शायद क्या पता सच में डीमोटिवेट हुए होंगे, पर ऐसा नहीं है। Telegram में बाद में कई बच्चों ने मैसेज किया, उन्होंने कहा कि नहीं ऐसी कोई बात नहीं है, हम बिल्कुल भी, बहुत जनों ने सपोर्ट किया, बट खैर छोड़। सर परचेज कंसिडरेशन कैलकुलेट करते समय नंबर ऑफ शेयर्स के साथ मार्केट प्राइस मल्टीप्लाई करना है, परचेज कंसिडरेशन मार्केट प्राइस ही होगा। Sir market cap equal profit into P करना लॉजिक बता दो एक बार। जैसे देखो प्राइस में हम क्या करते हैं, ईपीएस इंटू पीई करते हैं। वैसे टोटल मार्केट कैप में आप देखो टोटल मार्केट कैप कैसे निकालोगे, ईपीएस में पी रेशियो लगाओगे प्राइस आएगा, टू नंबर ऑफ शेयर करोगे मार्केट कैप। आप डायरेक्ट भी तो मार्केट कैप निकाल सकते हो, EPS into P ratio into number of share करोगे, इसके जगह पे EPS into number of share करोगे तो टोटल प्रॉफिट आएगा, उसमें पी रेशियो लगा दो, आ देखिए आपका, यानी प्रॉफिट में पी रेशियो लगाओगे मार्केट कैप आएगा, ईपीएस में पी रेशियो लगाओगे प्राइस आएगा, बस वो नंबर ऑफ शेयर का डिफरेंस है। ठीक है, बोलो जी परफेक्ट। तो इसी के साथ हमारा ये चैप्टर मर्जर्स मेरे कई दिनों से मेरे दिमाग में था, मुझे रिवाइज कराना है, कराना है, कराना है, कराना है, और फाइनली मैंने रिवाइज करवा दिया आज, और मैं बड़ा खुश हूँ। ऑलमोस्ट सभी क्वेश्चन को यहाँ पर कवर किया है और मुझे बड़ी खुशी है। I hope आप लोगों को सब कुछ अच्छे से समझ में आया, तो मुझे फटाफट से बता दीजिए, फिर मैं विदाई लेता हूँ। आज के क्लास को हम यहीं ख़त्म करते हैं। और जिस, जिसको भी वीडियो पसंद आए वो ज़रूर से लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा हमारे चैनल को, और क्या करोगे शेयर भी कर दीजिएगा अपने फ्रेंड्स के साथ में।
चलो I think chat box काम नहीं कर रहा है क्या, या फिर आप लोग सब गायब हो गए क्या? ठीक है, चलो सेशन को यहीं समाप्त करते हैं हम। ठीक है, Kavya ji thank you so much, Vanshika ji चलो sir you are gem of CA community, Jayesh ji, Tanvi ji thank you so much, Deepak ji thank you so much, Amit ji, Heena ji, Sakshi ji, Sneha ji, Sagar ji, आप सभी को थैंक यू। ठीक है, चलो bye bye everyone. Sir IC के मॉड्यूल में टीवाई के क्वेश्चन ट्वेंटी फेस वैल्यू के कैपिटल पड़ेगा फिर। सर आज जब खुद से करते हैं तो दिक्कत आता है, बट जब सोल्यूशन ये तो हाउ टू इम्प्रूव, प्रैक्टिस करिए सुस्मित जी, प्रैक्टिस करिए, प्रैक्टिस की कमी इसलिए ऐसा हो रहा है आपके साथ। सर जी फॉर्च्यूनर कब आ रहा है बता दो, अभी टाइम है, अभी उतने पैसे इकट्ठे नहीं हुए। RTP MTP question also link provide. Azeem ji RTP MTP question तो अभी करा है बहुत सारा, बाकी आप F R S F M revision folder J D F में मिल जाएगा आप लोग। Harsha ji, Amit ji, Saloni ji thank you so much. Corporate valuation सोच करवाने का, ठीक है। चलो तो अब अभी अच्छे से पढ़ाई कीजिए और फाइनली हमने मर्जर्स भी कंप्लीट कर लिया। सर एफ आर का मैराथन ले लो फाइव इंडियाज या तो था अभी फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट्स का लिया था, वन वन सिक्स का लिया था, वन वन फाइव है, one zero three, one one zero है, बाकी इंडियाज़ के भी है ही। बाकी मैं स्मॉल इंडियाज़ का मैराथन लेने वाला हूँ, स्मॉल इंडियाज़ का नहीं है इतना ज़्यादा, स्मॉल इंडियाज़ का। सर डाउट्स हो तो आपसे क्या, हाँ जी जितना हो सके कॉन्टेक्ट मत, बहुत ज़्यादा शेड्यूल तो समय नहीं निकाल पा रहा हूँ ज़्यादा, फिर भी आप टेलीग्राम कर सकते हो टाइम मिला। चलो सुस्मित जी अमेजिंग क्लास कह रहे हैं, चलो thank you so much everyone, aspirant ji, Sunil ji and आप सभी को थैंक यू सो मच। चलो बाय बाय, फिर मुलाकात होगी बहुत जल्द लाइव, ठीक है। चलो बाय बाय, स्मॉल इंडियाज बहुत जल्द मिले। चलो Hina ji thank you so much, चलिए बाय बाय एवरीवन। यस बस ऐसे ही कह रहे सर आप मस्त हो, थैंक यू सो मच, आप भी मस्त हो, मैं भी मस्त, सब मस्त। चलिए बाय बाय, ठीक है। ब्लैक सोल्स वाला फिफ्टीन मिनट वाला वीडियो मस्त था सर, इजीली सॉल्व हो गया। हाँ वो बाय बाय ब्लैक सोल्स वाला लास्ट टाइम करवाया था मैंने एग्जाम से एक दो दिन पहले, वो भी रात के बारह बजे, पंद्रह मिनट में ख़त्म किया, बहुत अच्छे से करवाया था। खून में डालने की बात की थी, याद है उस वीडियो में मैंने कहा था खून में चला जाना चाहिए, उस तरीके से समझाया था। तो आप किसने कहा था ये? असीम जी, खून में गया कि नहीं गया वो याद है ना, वो लाइन मैंने वहाँ पर यूज़ की थी, ब्लड में चला गया होगा। बसीत जी कह रहे हैं love from Kashmir, thank you so much Basit ji, आपको भी लव फ्रॉम आसाम।
Thank you sir for everything. एक नवंबर को मेरी शादी है। क्या बात, एक नवंबर को आपकी शादी है और दो नंबर को बच्चे हो जाएंगे, तीन नवंबर को बच्चे की शादी कर देना आप, है ना, चार नवंबर को फिर उसकी शादी कर देना। एग्जाम टाइम में ये चला ना, आप एग्जाम नहीं दोगे क्या? एक नवंबर की शादी है बोलते हो, वही दिन मिला था आपको शादी करने का। Sir we get leave for preparation, how to do in. अब ट्वेंटी फाइव डेज में जितना हो सकता है कवर कीजिए, यही कहूँगा मैं आपको, जितना हो सकता है। F R S F M में ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन कर लीजिए, कंसेप्ट को एक बार हटा दीजिए, रिवीजन वीडियोस देखिए हमारे, उससे आप ज़्यादा से पहले बड़े बड़े चैप्टर्स अप्रोच कीजिए, फिर मिड साइज वाले अप्रोच करके, जैसे एफ आई वगैरह ये सब एक एक दिन में ख़त्म हो जाएगा आपका। करिए जितना जल्दी जल्दी हो सकता है ख़त्म। चलो बाय बाय एवरीवन, ठीक है।